जल पृत्वी अगनी वायू मेरी दादी मा मुझे पुराने जमाने की कहानिया सुनाया करती थी जब शान्ती थी जब अवतार संतुलन बनाया रखता था चल कपेला, भूमी राज, अगनी देश और वायू समाज में ये सब बदल गया जब अगनी देश ने युद छेड़ दी केवल अफतार, चारों तत्वों का ग्याता, केवल वही अगनी देश के स्पागलपन को रोग सकता था पर जब दुनिया को उसकी जरूरत थी, तभी वे वे गॉम हो गया सौ साल बीच चुके हैं और अगनी देश अभ्यूत में जीत के कगार पर है दो साल पहले मेरे पता और हमारे कबीले के बाकी पुरुष उनी राज्य में गए अगनी देश का मुकाबला करने और मेरे भाई और मुझ पर कबीले की पूरी जिम्मदारी आ गए कुछ लोग मानते हैं कि अवतार वायू समाज में जन्मा ही नहीं वो चक्रे तूट चका है लेकिन मैंने आस नहीं छोड़ी मुझे विश्वास है कि अवतार दुनिया को बचाने जरूर आएगा इस बार ये मुझसे बचकर नहीं जा सकती देखो और सीखो कटारा ऐसे पकड़ी जाती है मचली सोका सरा देखो तो शोर मत करो कटारा तुम इसे भगा दोगी मुझे तो अभी से इसके पकने की खुश्वू आ रही है पर सोका मैंने भी एक पकड़ी क्या करे हो ऐसा क्यूं होता है कि जब भी तुम पानी से जादू करती हो तो मैं ही भीग जाता हूँ ये जादू नहीं है ये जल को सिद करना है और इसे हाहा हमारी संस्क्रिती की एक प्राचीन कला वगड़ा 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 उगड़ा सबाई जाओ, बाई जाओ तुम इसे बाई कहते हो तुम्हें मेरा चलाना पसंद नहीं है तो तुम वाटर बेंडिंग से हमें बर्फ से निकाल लेती तो ये मेरी गलती है मुझे तुम्हें साथ लाना ही नहीं चाहिए था लड़कियां कभी कोई काम ठीक से नहीं करती तुम बिल्कुल जाहिल, बचकाने और अक्डू हो मुझे तो तुम्हारी बेहन होने पर भी शर्म आती है मां की गुजर जाने के बाद से सारा काम मैं करती हूँ और तुम सिपाही सिपाही खेलते रहे हो कचारा मैं ही सारी कपड़े धोती हूँ तुमने कभी अपने मोजों को सूंकर देखा है पता है वो कितनी ज्यादा बदबुदार है कचारा, बुसा मत हो नहीं, अब बस हुआ, बहुत करली मैंने तुम्हारी मदर अब से तुम अके लिए अपने आप को सभा लो जानती हो, तुम संकी तो थी, अब पागल भी हो गई हो, कचारा तुम्हारी कहने का मतलब मैंने यह किया हाँ, मुबारक हो तुम्हे लगता है वो जंदा है, हमें उसकी मदद करने चाहिए कचारा, वापस आजाओ, हमें पता नहीं वो क्या है कचारा प्रूप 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 जपाओ आखिरकार चाचा, क्या आप समझते हैं इसका मतलब? हाँ, ये खेल भी अधूरा रहेगा इसका मतलब है कि मेरी खोज अब पूरी होने वाली है वो रोश्णी एक बहुत ही शक्तिशाली जरिये से आ रही थी ये वो ही हो सकता है हो सकता है, आस्मानी रोश्णी हो हम पहले भी ऐसा देख चुके हैं राजकुमार्जू को मैं नहीं चाहता है कि तुम खाम खाम उत्तेजित हो जरा बैठ जाओ, आराम से बैठ कर थोड़ी जास्मीन चाय पी कर शान्त हो जाओ मुझे चाय पी कर शान्त नहीं हो ना, मुझे बस अफ्तार को ढून निकलना है नाविको, उस रोश्णी की तरफ चलो अब बस भी करो मुझे आपसे कुछ पूछना है वो क्या पहले मेरे करीब आई है कुछ खास बात है क्या हम दोनों पेंग्विन के साथ खेलने चले क्यों नहीं मेरे ख्याल से क्या हो रहा है पहले तो हमें बता कि तुम बर्फ के अंदर कैसे गए और उसके अंदर तुम जमें भी नहीं मुझे पता नहीं है आपा तुम ठीक तो हो ना अब उट भी जाओ आखिर ये क्या चीज है ये आपा है मेरा उड़ने वाला दोस्त सही का और ये है कटारा मेरी उड़ने वाली बहन घबराव मात ये साफ हो जाएगा तो आप लोग यही के रहने वाले हो इससे कुछ मत बता ना तुमने देखा वो तेज रफतार वाली रोश्नी शायद वो फायर नेवी को इशारा कर रहा था ओ हां ये ज़रूर फायर नेवी का जासूस होगा और ऐसा तुम्हें उसकी मेरा भाई दिमाग थोड़ा कम है पर तुमने अपना नाम नहीं बताया मैं हाँ हाँ तुमने सिर्फ चींका था और दस फुट की उजाएं तक पहुच गया तुम तो एक एर बेंडर हो वो तो हो तेज रफतार वाली रोश्नी हो उड़ने वाला दोस्त एर बेंडर्स पता नहीं सुबक किसकी शकल देखकर उठा था मैं घर जा रहा हूं जहां आम इंसान रहता अगर आप लोग चाहें तो आप और मैं आपके मदद कर सकते हम जरूर आएंगे शुक्रिया रुक जाओ मैं इस भेडिय जैसे दिखने वाल और तुम्हारी मदद करें वो भी यहां बर्फ में अकड़कर मरने से पहले ठीक है पहली बार उड़ने वालों तयार आपा यिप यिप चलो आपा यिप यिप फैरत अंगेज यह तो काफी मज़ेदार सफर है अपा ठक गया है थोड़े आराम के बाद यह आसमान चुने लगेगा तुम देखना इस तरह मुझे देखर मुस्कुरा क्यों रहे हो मैं मुस्कुरा रहा था मैं तो जा रहा हूँ सोने आत्मी को आराम भी चाहिए राजकुमार जुको तुम भी सो जाओ अगर तुम ठीक भी हो और अवतार जिन्दा भी है तो भी तुम्हें नहीं मिलने वाला तुम्हारे पिता दादा और तुम्हारे परदादा भी ऐसी कोशिश करके हार चुके हैं क्यूंकि अवतार का मिलना उनके लिए सम्मान का प्रश्ण नहीं था पर वो मेरे लिए है वो कायर पिछले सौ साल से चुपा हुआ है अंग तुम क्या सोच रही हो मैं सोच रही थी कि तुम्हें एक एरभेंड़र हो तो क्या तुम्हें पता है कि अवतार का क्या हुआ होगा नहीं मुझे नहीं मालूम मतलब कुछ लोगों को मालूम था उसके बारे में पर अफसोस मुझे नहीं मालूम ठीक है मैंने बस यूहीं पूछा मैं सोने जा रही हूँ ठीक है सो जाओ हाँ अब ठीक है हम गाओं में पहुंचके हैं चलो अब तुम तयार हो जाओ सब तुम से मिलना चाहते हैं एंग तेखो ये है हमारा गाओं गाओं वालो ये है एंग ये सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं क्या आपा ने मुझ पर नाक साफ की है सौ सालों में तो किसी ने एर बेंडर को नहीं देखा हमें लगा कि उनकी नसल खतम हो गई मगर मेरे पोते पोती ने तुमें ढूंड लिया नसल खतम एंग ये मेरी दादी मा है तुम मुझे दादी मा कह सकते हो ये क्या है हथियार तुमें इसे किसी को मारने नहीं दिया जाएगा ये मारने के लिए नहीं एर बेंडिंग के लिए है जादू जादू पेश करूना जादू नहीं एर बेंडिंग इसे मैं हवा का अरुख अपने मताबिक मोड़ कर उपर उड़ सकता हूँ जहां तक मुझे पता है इंसान उड़ नहीं सकते तो ये देखो ये तो कमाल का था वाह तुम एक एर बेंडर हो कटारा वाटर बेंडर है तुम दोनों दिन भर इस सब में अपना वक्त बरबाद कर सकते हो तुम वाटर बेंडर हो हाँ थोड़ा बहुत अभी तो फीक है अब खेल बन चलो कटारा बहुत से काम निप्टाने हैं मैंने कहा था ना दादी मा उसके पास सिध्धी है अब मुझे कोई सिखाने वाला तो मिला कटारा इस लड़की से जादा उमीद मत रखो लेकिन वो खास है मुझे पता है उसके पास वाखे ही असली ग्यान है दादी मा देखा अब मेरे जी में जरी स पर देखा नहीं अगनी सिध्धी की शक्ती शरीर से नहीं सास से मिलती है सास शरीर की शक्ती बन जाती है और ये शक्ती भुजाओं से घुसरते हुए हाथ बन जाती है इस बार बिल्कुल ठीक करना बहुत हुआ मैं दिन भर बस इसी का अभ्यास करता रहता हूं मुझे आगे सिखाओ मैं और नहीं रुख सकता नहीं तुम्हें सबर नहीं है तुम्हें पहले बुन्याद मजबूत करनी है फिर से अभ्यास करो सादू संत कहते हैं कि अवतार आखरी एर पेंडर है अब तक तो वो सौ साल का हो चुका होगा उसके पास एक सदी थी चारों तत्मों को सिध्ध करने के लिए और मेरे पास सिर्फ फार बेंडिंगे शुरुवाती होना रहें तुम मुझे इसकी गुड़ विद्या पहले मैं अपना खाना तो पूरा खालूँ जाबाजो ये ज़रूरी है कि अगर तुमारा सामना किसी फार बेंडर से हो तो तो तुम डरो नहीं हम जल कबीले के लोग हैं आखरी दम तक हार नहीं मानते और हिम्मत के बिना हम अपने आपको जाबाज कैसे कहेंगे मुझे सुसू आया है सुनो तुम सब के पिता युद में गय हुए हैं उन्हें भरोसा दिलाना है कि तुम सब इस कबीले के जाबास बनोगे इसका मतलब सीखते समय सुसू अगरा नहीं बस सच में आया है ठीक है क्या और किसी को जाना है तुमने एंग को देखा क्या दादी मा कह रही थी वो एक घंटी से गायब है वहाँ इसमें तो सब कुछ जम जाता है कटारा उसे यहां से बाहर भगाओ ये समख सिर्फ सैनिकों के लिए है रोको रोको इसे अभी तुमको समझ नहीं आता क्या क्या हम हसी मजाग करते रहें जब कि यूद चल रहा है कैसा यूद तुम क्या कह रहे हो तुम मजाग कर रहे हो है ना वो मजाग कर रहा है है ना है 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 इधर आओ चलो साथ में फिछ ले मुझे अच्छे लगते हैं अगर तुम मुझे वाटर बेंडिंग सिखाओ तो मैं पेंगुइंग पकड़ने में तुम्हारी मादब करूंगी यह मेरा वादा रहा बस एक विकत है कि मैं ए बेंड़ा हूँ वाटर बेंड नहीं क्या तुम्हारे कबीले में कोई तुम्हें नहीं सिखा सकता नहीं पूरे दक्षणी धुरूफ पर अगर कोई वाटर बेंड है तो वो तुम्हारे सामने खड़ी है नहीं वाटर बेंड को पानी को वश्मे करना आना चाहिए और उत्तरी धुरूफ पर वहाँ पर कोई जल कभिला रहता होगा है ना हो सकता है उनमेंस कोई वाटर-बेंड तुमें सिखा सके हो सब्सक्राइं लेकिन हमारा उनसे बहुत सालों से कोई संपर्थ नहीं है तंधो जानते हो उत्तरी धुरूफ कोई पास तो है नहीं दुनिया की दूसरे सिरेपर है लेकिन तुम बूल लेकिन इस बीच क्या तुम मुझे पेंगुईन पकड़ना सिखा दोगी है ठीक है त्यान से सुनो मेरे नन्ही शिश्य पेंगुईन पकड़ना एक प्राचीन और पवित्रकला है अब गौर से देखो जो चोटी बच्ची थी तब ऐसा करती थी तुम आप भी छोटी बच्ची आप वो क्या है फायर नेवी का जहाज जिससे हम लोगों की बुरी यादे जुड़ी है एंग रुको हमें इसके पास जाने की इजासत नहीं तुम किसी जाल में फच सकते हो अगर सिधी लेनी है तो डर को छोड़ना होगा झाल हो डिहको हम लियन है वगाब फो तो पुम किसी लो और किसी हमा थादे लियननक दादी माँ छोटी थी तब से ये जाहाज हमारे लिए बदकिस्मिती बना हुआ है इसका इस्तमाल अगनी देश ने अपने पहले हमले में किया था बाते मत बनाओ जानती हूँ मेरे दोस्त सारी दुनिया में है यहां तक के अगनी देश में भी मैंने कभी कोई युद नहीं देखा एंग तुम कबसे उस बर्फ की शिला में कैद थे कुछ पता नहीं शायद कुछ दिनों से मेरे ख्याल से सौ साल से भी ज्यादा हो चुके है क्या हो ही नहीं सकता क्या मैं तुम्हें 112 साल का बुढ़ा लगता हूँ सरा सोचो यूद खतम हुए एक सदी बीद गई तुम्हें इसका कुछ पता नहीं क्यूंकि तुम किसी तरह से उस बर्फ में कैद हो गए थे यही तो वज़ा हो सकती है एक सो साल विश्वास नहीं होता मुझे माफ करना एंग हो सकता है इसके बीछे भी कोई अच्छा ही चिपी हो हाँ इस कारण तुम से मिल पाया चलो यहां से बाहर निकलते हैं एंग चलो वापस चलो यह जगा काफी दराब नहीं है हाँ वो तुमने जाल के बारे में क्या बात कहीं थी कसकार पकड़ो सबसे आखरी एर पेंधा अपनी उम्र के हिसाब से काफी नहीं है चुटा है चाचा को जगाओ उनसे का हो मैंने अवतार को धुन्द लिया है और उसकी चिपने की चगाबी झाल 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 जल भूमी अगनी वायो बहुत साल पहले चारो राश्टर आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया चब अगनी देश ने युच छेल भी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वो कुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला आइंग नाम का एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायो सिध्या अध्वुत थे फिर भी उसे जाना था कि उसे कितनी बड़ी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुनिया को बचा सकता है आइंग हापस आ गया मुझे पता था तुमने फाय नेवी को रोश्णी से इशारा किया तुम उने सीधे हमारी तरफ ला रहे हो है ना आइंग ने ऐसा कुछ नहीं किया वो तो बस अचानक हो गया हाँ हम लोग जहाज पर थे और उसमें जाल लगा हुआ था और हम उस जाल में फ़स गए कटारा तुम्हें जहाज पर नहीं जाना चाहिए था अब हम सब के लिए खद्रा हो सकता है कटारा को दोश मत दो मैं से वहाँ लेकर गया दोश मेरा था अहाँ देश के दुश्मन ने कुबूल किया सैनानियों दुश्मन से दूर हटो इस विदेशी को हम अपने गाउं की सीमा से बाहर करते हैं सौका तुम बड़ी गल्ती कर रहे हो नहीं मैं पिताजी को दिया हुआ वचन निभाराओं की तुम्हें आफ़तों से बचाऊंगा जैसे कि ये एंग हमारा दुश्मन नहीं है तुमने देखा नहीं एंग ने हमारी जिंदगी में वो चीज़ भरी है जो नहीं थी जिंदा दिली जिंदा दिली हम फाइबेंडर्स के साथ जिंदा दिली से नहीं लड़ सकते इसे अपना कर तो देखो निकल जाओ हमारी गाउं से इसी वक्त मेरी बात सुनो दादी मा सौका को ऐसा मत करने दो कटारा तुम्हें पता था कि उस जहास पर जाना मना है सौका ठीक कहता है मेरे खयाल से एरबेंडर का जाना ही ठीक होगा ठीक है तो मैं भी इस गाउं से जाओंगी चलो आइंग चलो यहां से पर आखिर जाओगी कहां तुम एक वाटर बेंडर को ढूंडने आइंग मुझे उत्तरी धुरूब पर ले जाएगा क्या मैं बेशक गचारा तुम उसके साथ जाओगी अपने कबीले को छोड़कर और अ तुम दक्षणी धुरूफ से जा रहे हो वो भी हमीशा के लिए मेरे सब फिसलने के लिए शुक्रिया तुम कहां जाओगे मैं अपने कबीले में जाकर रह बेंडर को खोजूँगा वाव मैंने अपना कमरा सौ सालों से साफने किया है अब शायद मुझे करना चाहिए अब सबसे मिलकर अच्छा लगा अब अपने भैसे को लेकर ओड़ते बनो पवंदूत चलो आपा तुम उट सकते हो यप यप देखा मुझे पता था मच्चा मुझे तुम्हारी याद आएगी मुझे भी तुम्हारी याद आएगी चलो आपा कटारा कुछ तेर बाद सब ठीक हो जाएगा अब तो खुश हो मैं आपकी वज़े से अब कभी एक वाटर बेंडर नहीं बन पाऊंगी चलो सब्रक्षा के लिए तयार हो जाओ अग्मी देश की सेनाए हम पर हमला कर सकती है पर मुझे सूसू के लिए कोई छुट्टी नहीं हाँ मुझेबी वो पसंदे हाँ वो गाव आप यही रुपना हाँ प्रुटी वो लाग प्रुटी प्रुटी तोज़ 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 है बने एक है कर दmiyorum को अ को लो बैस झाल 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 प्रह झाल जाल झाल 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 से घ्योंट जाल कि अकान भुछ अारता सताहता घॉ tiden से तुो और Спसी अ captures कि अन्या है यो यूर! कि बताओ कहां है वो वो लगभग इस उम्र कहोगा सब विद्याव का ज्याता पताओ उसे कहां चुपा रखा है वेगल मदाना एह, खूह, खूह! हुआहँशशश रख Krieg हुआहँश पत्यखर हे कटारा हे सौका हाई एंग अच्छा हुआ तुम आ गए मुझे डून रहे हो तुम हो वो एर बेंडर तुम ही हो वो आवतार एंग ऐसा नहीं हो सकता मैंने फर्षों से इस लड़ाई की तैयारी की है अभ्यास किया ध्यान लगाया मगर तुम तो एक बच्चे निकले तो तुम भी तो एक लड़के से ही हो अगर मैं तुम्हारे साथ चलू तो क्या तुम इन सब को छोड़ दोगे नहीं एंग तो मैंसा मत करो तुम चिंता मत करो कटारा सब ठीक होगा मेरे लोटने तक आपा का खयाल रखना सीधे अगनी देश की तरफ चलो मैं खर लोट रहा हूं हमें उस जहाज के पीछे जाना चाहिए सौका एंग ने हमारे कबीले को बचाया अब हमारी बारी है कचारा एक बात का तो क्यों नहीं समझते कि वह हमारी तरफ है अगर हम उसकी मदद नहीं करेंगे तो कौन करेंगा मुझे पता है तुम्हें आइंग पसंद नहीं पर उसका एसा नहीं अपर कचारा अब तुम सिर्फ बाते ही करती रहोगी या मेरे साथ चलोगी सौका चलो हम तुम्हारे आशिक को बचाएंगे नहीं वो मेरा जो भी हो तुम दोनों को पता है तुम क्या कर रहे हो तुम्हें इनकी जरूरत है तुम्हारी मन्जिल बहुत बहुत दूर है मैं तो बहुत पहले उम्मीद छोड़ बैठी थी पर तुमने फिर से इसमें प्रांड फूग दिये मेरी नन्नी वाटर बेंड़ा और तुम मेरे वीर सेनानी अपनी बेहन का खयाल रखना हाँ ठीक है दादी माँ एंग अवतार है दुनिया की आखरी उम्मीद वो तुम्हें मिला इसकी कोई वज़े है अब तुमारी किस्मत उसकी साथ ही बंधी है इस छोटी नाव से हम उस लड़ा को जहास तक कैसे पहुँच पाएंगे आपा तुम्हें हमेशा मुझे परेशान करना ही अच्छा लगता है क्यों है न ये छड़ी मेरे पिता के लिए एक बेशकिम्ति उपहार होगी पिता क्या होता है तुम जानते ही नहीं होगे तुम्हें तो साध्यों ने पाला है न अविटार को जेल में कैद कर दो और इसे मेरे कक्ष में ले चलो हेई तुम इसे जूको के कक्ष तक पहुँचा दोगे तो शायद तुम्हारा कभी किसी एरबेंडे से सामना नहीं हुआ है मैं अपने हाथ पीछे बंदे होने के बाद भी तुम दोनों पर भारी पड़ूँगा खामोश अवतार भाग निकला चलो उड़ो उपर अब सुनो आपा हमें तुम्हारी मदद चाहिए आंग को तुम्हारी मदद चाहिए उपर उड़ो हवा में सौका को विश्वास नहीं कि तुम उड़ सकते हो पर मुझे है आपा बोलो क्या तुम आंग को बचाना नहीं चाहते वो इसे कैसे चलाता था यी हाँ हप हप वाहू येप येप तुमने कर दिखाया सोका ये उड़ रहा है ये उड़ रहा है कटारा ये मेरा मतलब ऐसा हो ना कोई बड़ी बात नहीं है क्या तुमने मेरी छड़ी देखिया बताओ फिर मिलेंगे माव करना मेरे छड़ी लगता है मैं तुम्हाई ताकत को ठीक से वह जान नहीं पाया फिर मिलेंगे नहीं तुम्हाई नहीं है प्राइब मेरृ मेर कि उड़ी प्राइब एल विर ए उड़ी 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 है कि उड़ी थे रहा है है यह तुम्हाईák हुई हुई प्राग्ट हुई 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 कर से लिप हुआ हुआ! आखिर वो क्या है आपपा आखिर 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 तुमने दीखा अभी अभी उसने जो किया वो तो पानी को वश में करके इस्तमाल कर रहा था एंग तुम ठीक तो हो ना हे कटारा हे सौका आने के लिए शुक्रिया हां मैं नहीं चादा था कि तुम सारी वावाई लुटलो मेरी जड़ी गिर गई ये रही ये जल कभीले का एक तोफा था कटारा मैं तो अपने बूमरेंग से लड़ता हूं मैंने तो ये सब जादू और उड़ने वगेरा के बारे में नहीं सूचा था येप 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 उन्हें मार गिराओं अपना चोटा सा बच्चा जरा ध्यान से देखिए उस बच्चे नहीं ये सब कर डाला चाचा मैं फिर कभी उसे कम नहीं समझोंगा जहास को बाहर निकालो और उनका पीछा करो जैसे ही तुम ये काम खत्म कर लो तुमने वो कैसे किया पानी को वश में करके मैंने इस तरह का करिश्वा पहले कभी नहीं देखा पता नहीं बस अपने आप ही हो गया। तुमने हमें क्यों नहीं बताया कि तुम अफ़तार हो। क्योंकि मैं अफ़तार बढ़नाने चाहता था। लेकिन आंग दुन्या इंतजार कर रही है कि एक दिन अफ़तार आये और इस यूद को हमेशा के लिए खतम कर दें। मैं ये कैसे कर सकता हूँ पुराणों में लिखा है कि पहले तुम्हें जल की सिद्धी करनी होगी फिर भूमी और अगनी की है ना साधों ने भी यही कहा था तो अगर हम उत्तरीद रूपर जाएं तो तुम जल सिद्धी सीख सकते हो हम दोना साथ सीख सकते हैं और सौका तु यहां क्या है यहां मुचलते लामाओं के सवारी करेंगे और फिर यहां विशाल कोई मचली पर सवार होंगे और यहां पर बंदरों की सवारी की जाएगी उन्हें लोगों को सवारी करना पसंद नहीं लेकिन तब ही मज़ा आएगा करत दोओ कि लेकित बंदरों की स问त क्थशावा बंदरी कारे मोहां है जल, भूमी, अगनी, वायू बहुत साल पहले चारों राश्ट्र आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल क्या जब अगनी देश ने युच छेर दी केवल अफ़तार चारों तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वगूम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढूर निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायू सिधिया अधभूत थी फिर भी उसे जाना था कि उस पर कितनी बड़ी जुम्नदारी है पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुनिया को बचा सकता है देखोगी तो विश्वास होगा कटारा वायू मंदिद दुनिया की सबसे सुन्दर जगयों में से एक है एंग मैं तुम्हारा उत्सा कम नहीं कर रही पर सोचो तुम सौ साल बाद घर जा रहे हो इसलिए तुम्हें बेचैन हो रहा हूं लेकिन इस बीच काफी कुछ बदल भी तो गया होगा हाँ पर वो मैं खुद देखकर जाना चाहता हूं अब उठो सौका वायू मंदिर हम पहुँच रहे हैं अभी नींद मंदर बाद में सौका जल्दी उठो तुम्हारे बिस्तर में एक साफ है हटाओ इसे चलो जागे तो सही चलो अब चलते चाचा मैं चाहता हूं कि मरमा जल्द से जल्द की जाए अगर हम यहां आदके रहे तो वो फिर से हाथ से निकल जाएगा तुम्हारा मतलब वो अफतार यहां पर ये शब बोलना भी नहीं अगर सब जान गए कि वो जिन्दा है तो हर फाइरमेंडर उसके तलास में निकल जाएगा और मैं नहीं चाहता कि कोई बीच में आए कौन किसके बीच में आ रहा है राजकुमार जूकुम। कैप्टन जाओ अब मैं कमांडर हूँ और जन्रल आयरो हमारे देश के महान नायक। रिटायर जन्रल अगनी राज के भाई और पुत्र पस अब पहुँचते ही होंगे आपका यहां आना कैसे हुआ हमारे जहाज की मरम्मत हो रही है इसको तो काफी नुकसान पहुचा है हां आपको विश्वास भी नहीं होगा कि क्या हुआ चाचा कमांडर साओ को बताओ यह कैसे हुआ हां मैं बताता हूँ वो वाकई हायरत अंगेश था हां किसी से टकरा गे थे ना हां सीधी टकर अर्थ किंग्निम के जहाज से अच्छा मुझे बताओ यह पूरी रोमांच घटना और एक जाम हो जाए अफसोस पर आब हमें निकलना होगा राजकुमार सुको कमांडर साओ के सम्मान में हम कुछ देर रुखेंगे हमें आपका न्योता स्विकार है क्या आपके अंशिला जी चाहे मिलेगी मेरी तो वही पसंद है मेरा पेट गुड़ गुड़ बंद करो हम लोगों के लिए मैं खाने का अंजज़ाम करता हूँ हेई मेरा सारा खाना किस ने खा लिया ओ क्या वो खाना था मैंने उसे लकड़ी समझकर कैमफ़ार में जला दिया माफ करना तुमने क्या तो इसलिए आग से इतनी अच्छी खुश्बू आ रहे थी यह पटोला परवतमाला है हम बस बहुच ही गए एंग वायू मंदर में जाने से पहले मैं तुमसे एबेंडर के बारे में बात करना चाती हूँ कैसे बात मैं.. मैं तर असल किसी भी हमले के लिए तैयार रहना चाती हूँ अगनीदेश के लोग बहुत बे रहम हैं उन्होंने मेरी माँ को माठ डाला वो तम्हारे साथ भी ऐसा कर सकते हैं किसीने एबेंडर को नहीं देखा, इसका मतलब यह नहीं कि उन्होंने सब को मार डाला, हो सकता है वह बच निकले हो मैं जानती हूँ यह मानना कितना मुश्किल है तुम नहीं समझती कटारा, वायू मंदिर तक से उडने वाले भैसे पर पहुचा जा सकता है और उनके पास उडने वाला भैसा है ही नहीं, है ना आपा यिप यिप वो रहा, नक्षिनी वायू मंदिर एंग यह बहुत सुन्दर है हम घर आ गए, अपने घर और इस साल के आखिर तक भूमी देश की राजधानी पर हमारा कब्जा होगा फिर अगनी राज इस युद्ध में अपनी जीत का अईलान कर सकते है अगर मेरे पिता सोचते हैं कि पूरी दुनिया सिर जुका कर उनकी सत्ता सुईकार करेगी तो वो गलत है दो साल समुत्र में रहने के बाद भी आपकी सुवान उतनी ही कर वी है तो आपकी आवतार की तलाश कैसी चो रही है अव मेरी घलती है हमें आप तक वो नहीं मिला है क्या आप भी आपको मीध है आवतार को मरे सौ साल बीच चुके बाकी तमाम एर्बेंडस के साथ बशर्ते के आपको कोई सुराग न मिला हूँ कि आवतार जिन्दा है नहीं अभी तक तो नहीं राजकुमार जुको सिर्फ आवतार ही अगनी देश को ये युद्ध जीतने से रोक सकता है अगर आप में जरासी भी देश भगती है तो आप मुझे बताएं कि आपको क्या पता चला है मुझे कुछ भी पता नहीं चला है शायद आपकी बात सही है कि आवतार बहुत साल पहले मर चुका चलो जाचा, हमें चलना चाहिए कमांडर रिजाओ हमने आपके आगया कि अनुसार जहाज के लोगों से पूछ ताच की तो उन्होंने बताया कि हां राजकुमार जुकों ने आवतार को बंदी बनाया था पर वो भाग निकला तो अब आप मुझे बताना चाहेंगे क्या आपके जहाज की ऐसी हालत कैसे हुई अब हमें कुछ खाने को कहां से मिलेगा तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि तुम ऐसे पहले परदेशी हो जो पहली बार वायू मंदर में जाएगा और तुम्हें फिक्र है तो बस अपने खाने की मैं सीधा साधा इंसान हूँ मेरी ज़रूत सीधी साधी है देखो उस जगे पर मैं अपने दोस्तों के साथ हवा गेंट खेलता था और उस जगे पर मेरा भैसा सोता था और क्या हुआ इस पूरे मंदर में सादू, लंगूर और भैसे नजर आते थे अब यहां बस जाडिया ही है विश्वास नहीं होता कि इतना कुछ बदल गया है तो तुम हवा गेंट कैसे खेलते थे जरा बताओ तो एंग साथ पर सौका शूर्न पर उसे खुश करने के चक्कर में मेरी ऐसी तैसी हो रही है कटारा यह देखो यहां अगनी देश हमें उसे बताना चाहिए एंग यहां आकर जड़ा यह देखो तो अच्छा क्या है भायू सिदी की एक नहीं चाल मैंने अभी जीखी अच्छी है लेकिन अभ्यास बाद में करना अभी पूरा मंदिर देखना बाकी है इस तरह हम कब तक उसकी रक्षा कर सकते हैं कटारा फायर बेंडर्स यहां आय थे तुम यह नहीं कह सकती कि वो नहीं आय थे कह सकती हूँ आंकी खातिर अगर उसे पता चला कि अगनी देश ने यहां हमला किया था तो वो पूरी तरह टूट जाएगा ही दोस्तो मैं चाहता हूँ तुम इने देखो वो कोने सादू याद्सो दुन्या का सबसे महान एर बेंडर उन्होंने मुझे सब कुछ सिखाया था असली रहस्य छुपा है इस तरह लकेंद्र में मेरी प्राचीन केक बनाने का तरीका लेकिन सिर्फ यही तो नहीं सोच रहे हो तुम एंग यह पुरा अवतार का किसा शायद सादू से कुछ भूलो गई हो भूल सिर्फ यही थी कि उन्होंने तुमें सोला साल का होने से पहल लेकिन याद सो मुझे कैसे पता चलेगा मैं इसके लिए तैयार हूँ तुम्हारे सवालों का जवाब तब मिलेगा जब तुम वायू मंदिर के भीतरी कक्ष में जाने के काबिल हो जाओगे वहां तुम्हें आगे के लिए निर्देश मिलेंगे कौन देगा समय आने पर वो खुद को तुम्हारे सामने प्रकट करेगा तो अब तुम इन केक को तयार करने में मेरी मदद करोगे ठीक है मेरे प्यारे शेश्य तुम्हारा निशाना काफी अच्छा हो गया है तुम्हें उनकी याद आती है हाँ तुम कहां जा रहे हो वायू मंदर के केंदर में वहां में किसी से मिलने के लिए तयार हो पर एंग वहां कोई सौ साल तक कैसे जिन्दा रहा होगा यह संभब नहीं है मैं भी तो बर्प में इसने समय तक जिन्दा रहा वो भी है जो भी वहां होगा वो शायद मुझे अफ्तार के गुत्यों का रहसे बता सके और शायद उसके पास खाने के लिए कुछ तुमारे पास इसकी कोई चाबी नहीं है क्या इसकी चाबी है वायुसिद्धी हलो कोई है यहाँ तो एक बारह साल के लड़के ने तुम्हारे और तुम्हारे फायबेंडर्स के चक्के शुड़ा दिये तुम तो मेरी उमीद से भी कम्सौर निकले मानता हूं मैंने उसे कम्सौर समझा पर अगली बार मुझसे ऐसा नहीं होगा जानता हूं नहीं होगा क्योंकि अगली बार आएगी ही नहीं कमांडर्स आओ मैं अवतार को दो साल से धून रहा हूं और और तुम नाकाम रहे, अवतार को पकड़ना नौसिख्यों का काम नहीं है, अब ये काम मैं करूगा, इने यहीं रखो, थोड़ी और चाय मिलेगी, मूर्तिया, बस यही है, खाना कहा है, ये सब लोग कौन है अग, पता नहीं, पर लगता है जैसे मैं इने जानता हूँ, देखो, ये एक एर बेंडर है, और ये एक वाटर बेंडर है, ये एक चक्र में है, वायू, जल, भूमी और अगनी, ये अफ़तार का चक्र है, हाँ बेशक, ये अफ़तार ही है, ये सब तुमारी पिछली जिंदगी का हिसा है, आंग, वाव, कितनी सारी है, पिछली जिंदगी, कटारा, तुम इन सब चीजों में विश्वास करती हो, क्या, ये सच है, जब एक अफ़तार मरता है, तो वो अगले चक्र में जीवित हो जाता है, आंग, होश में आओ, हाँ, ये कौन है, ये है अफ़तार रोकु, मुझसे पहले का अफ़तार, तुम एक फायर बेंडर थे, तभी पहली मुलाकात में विश्वास नहीं हुआ, यहां तो कुछ भी नहीं लिखा, तुम्हें इनका नाम क्यासे पता, मुझे पता नहीं, बस मैंने जानता हूँ, इससे अजीब बात और क्या होगी, कोई फायर बेंडर हारा है, आवास मत करना, तुम ही तो आवास कज़े हो, उस फायर बेंडर को पता भी नहीं चलेगा कि क्या हुआ, लंगूर, खाना, उसके बाद सुरो, अब तो मेरे पाल तु हो, जो पकड़ेगा उसका हुआ, रुको, वापस आओ, मैं तुम्हें खाओंगा, मेरा खोजी दलता यार है, मेरे समुद्र में जाने के बाद मेरे सिपाही तुम्हें जहाज पर पहुचा देंगे, फिर तुम कहीं भी जा सकते हो, क्यों, क्या तुम्हें ये डर है कि मैं तुम्हें रोक लूँगा, तुम रोकोगे मुझे, असम्भव, मुझे कम मत समझना साओ, मैं तुम से पहले आफ़तार को पकड़ लूँगा, राजकुमार सुको, बात हुआ, तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते, मेरी कमान में सैंक करणों युद्धपोत हैं, और तुम देश से निकाले हुए राजकुमार हो, ना घर, ना सेनाई, तुम्हारे अपने पिता ही तुम्हें नहीं चाहते, तुम घलत हो, अगर मैं अवतार को पकड़ कर अपने पिता के हवाले कर दूँ, तो बाहे खोल कर मेरा सुआगत करें अगर तुम्हारे पिता तुम्हें वापस चाहते, तो अब तक वो तुम्हें भुला लेते, अवतार मिलता या ना मिलता, लेकिन उनकी नजर में तुम नाकाम्याब हो, और अगनी देश के लिए कलंग, ये बिलकुल सच नहीं है, तुम्हारी चोट का निशान इसका गवा है, शाहिद तुम्हें भी ऐसा निशान चाहिए, क्या ये चुनौती है, एक अगनी परिक्षा, सुरियास्त पर, बहुत अच्छे, अफसोस तुम्हारे पिता तुम्हारी हार देखने के लिए यहां नहीं होगे, पर तुम्हारे चाचा तो है, राजकुमार सूको, भूल है, एक सिध्ध के साथ अपनी पिछली लडाई, मैं कभी नहीं भूल सकता, हे, वापस आओ, बहार निकलो छोटे लंगूर, वह भूका इंचान तुम्हें परिशान नहीं करेगा, हां, फायर बेंडर, वो यहां आय थे, याच्सो, हे, एंग, मेरा भोजन मिला तुम्हें, एंग, मैं सच मुच उज लंगूर को थोड़ी खाने वाला था, अब रो मत, चलो एंग, सब ठीक हो जाएगा, चलो यहां से, एंग, अगनी राज को तुरंत संदेश भेज़ दो, अवदार लौट आया है, एंग, चलो, निकलो इसे बाहर, क्या हुआ, उसे पता चल गया कि फायर बेंडल्स ने ग्याच्सो को मारा था, ओ नहीं, यह उसकी अफदार शक्ती है, उसी वज़े से यह हो रहा है, मैं जाकर उसे शाद करने की कोशिश करती हूँ, हाँ, तो करो, इससे पहले कि वो हमें इस भाहर से उड़ा दे, अपनी वायू सिद्धी के मूल मंत्र याद रखना, वही तुम्हारी शक्ती है, मैं उससे हार नहीं मानूँगा, यह मुकाबला स्यादा देर नहीं चलेगा, क्ञिट मत्र व्रश को हमें, था लत हूँ है, भुष pewno कि सम्हारी शफ़ंगरे वो हमें उसारी शफरती हिए teaching the best impeachment that व्र दे confessेंट a यहूँ है, पो भुम्हार हिए बचकर मैं लड़ा रसे लw शो बहुत है, पूल मंत्र सुको, जण पर वार करो कर्ड़ लू कर्ड़ लू देखा ना, तुम्हारे पिता ने कायर पैदा किया है अगली बार तुम मेरे रास्ते मैं तो वादा करता हूँ मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं धरी राजकुमार सुको, अपने जीत पर दाग मत लगाओ तो हारने के बाद महान कमांडर जाओ ऐसी हरकत करता है, शर्मानी चाहिए धेश निकाले के बाद भी मेरा भतीजा तुम से ज्यादा होनार है वैसे चाहे के लिए शुक्रिया, काफी स्वादेश्ट थी जो आपने कहा वो सच है क्या? बेशक, मैंने कहा थाना कि शिला जी चाहे मेरी पसंदीदा है एक, मुझे मालूम है तुम दुखी हो मैं चाहती हूँ कि अपने करीबी लोगों को खोना कैसा लगता है जब मेरी मार कुजर गई तो मुझे भी यही ऐसास हुआ साथ हूँ ग्यात्सो और दूसरे एर्बेंडर भले ही अपना हो पर तुम्हारा परिवार अभी तुम्हारे साथ है सोका और मैं, अब हम ही तुम्हारा परिवार है एंग, कटार और मैं तुम्हें कुछ नहीं होने देंगे यह हमारा वादा है मुझे माफ करो कोई बात नहीं, इसमें तुम्हारा दोश नहीं था लेकिन तुम सही हो, अगर उन्होंने इस मंदर को डूण लिया था, तो उन्हें बाकी भी मिल गए होंगे, मैं वाकी आखरी एरबेंड़ा हूँ सब तैयार है, अब हम चले, रोकू मेरी मदद कैसे करेंगे, जब मैं उनसे बात ही नहीं कर सकता, शायद कोई रास्ता निकलाए, लगपे, तुम्हें एक नया साथी मिल गया है, बातें बंद करो और खाना खाओ, हे छोटे दोस्त, तुम, मैं और आपा, हम यहां के आखरी निशानिया है, हमें साथ रहना चाहिए, कटारा, सौका, हमारे परिवार के नए सदसे नहीं, इसका स्वागत करो, इसका नाम क्या रखोगे, मू मू, छूब ऑ्टो जका स्वासी Saint-Dix हम परिवार के स्वागत कर दो हुआता है, बातें बंद कर दो हैं, हमें सब्सक्ता हुआता है, हमें साथ कर दोस्त, जाए्सक्ता है, जाए्सक्ता कर दोस्त... जल भूमी अगनी वाई बहुत साल पहले चारो राष्टर आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेर दी केवल अफ़तार चारो तद्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वगों हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार धून निकाला अग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायू सिधियां अध़ों थे फिर भी उसे जानना था कि उसपर कितनी बड़ी जिम्नदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है मेरा ध्यान भंग करने का एक ही कारण होना चाहिए कि तुम्हारे पास अफ़तार के बारे में कुछ खबर है हाँ खबर तो है राजकुमार्जू को लेकिन शायद आपको पसंद आए बहुत ज्यादा परेशान मत हो ये चाचा आपने मुझे सिखाया है कि दिमाग को संतुलित रखना मान नेता का गुण है अब आप जो भी कहें मैं बेशक सहन कर लूँगा तो फिर सुनो हमें कुछ भी नहीं मालूम कि वो कहा क्या तुम्हें यहाँ पर एक खिड़की निकलवानी चाहिए नक्षा मुझे दो वैसे अवतार कई बार दिखा तो सही पर उसका पीछा करना एकदम असंभाव है मैं उसे कैसे पकड़ूँगा चाचा क्यूंकि वो तो भाग निकलने की कला में माहिर है तुम्हें बिल्कुल नहीं पता कि कहा जाना है है न बस यह पता है के पानी के पास तुम मेरे ख्याल से हम पहुँच गए मोमो गिट्टे देना जरा हे कटारा हवा को काबू करने का ये कर्टब देखो पढ़िया है आंग तुमने तो देखा भी नहीं बहुत अच्छे पर अब तो मैंने किया ही नहीं उसे परेशान मत करओ आंग जब लड़कियां सिलाई कर holyAN तो उने सतान से नहीं है अच्छा लड़की होने का सिलाई से क्या मतलब है इस बसेत्वा बताऊगे देखो लड़कियां सिलाई में अच्छी होती है और लड़के सौका हम जहा जा रहे हमाँ पैंट चाहिए ही नहीं हम कल थोड़ी देर के लिए रुके थे तुम्हें नहीं लगता हमें थोड़ा आगे जाके रुकना चाहिए था हाँ सही बात है ऐसे तो उत्री दुरूफ पहुंचते पहुंचते वसंत आ जाएगा लेकिन आपा थक गया है है ना आपा मैं तुमसे पूछ रहा हूँ हाँ लगता है सच है वैसे भी दस तंड के पहार से कौन उलजेगा हाँ देखो इसलिए हम आये हैं विशाल कॉय मैं इस पर सवारी करूँगा कतारा तुम मुझे देखना थंडा वो इसमें काफी माहिर है तुम्हें पता नहीं पर मचली ही सब कुछ कर रही है नहीं आपा वो मत खाना यह कहां गई पानी में कोई चीज है क्या हुआ एंग मुश्किल में है एंग तुम बहार निकलो पानी में पता लगाने के बजाए आखिर वो क्या चीज पता नहीं मेरे ख्याल से हमें पता लगाने के बजाए यहां से चलना चाहिए लगता है हमें यहीं रहना होगा तुम तीनों को जवाब देने होंगे और अगर तुमने जवाब नहीं दिया तो हम तुम्हें ऐसे ही समुंदर में फेग देंगे समझे अपना मुह दिखाओ कायरो तुम कौन हो हमें पकड़ने वाले आदमी कहा है यहां कोई आदमी नहीं है हमने तुम्हें पकड़ा है अब यह बता कि तुम कौन हो और यहां क्या करने आये हो एक सेकेंड कुछ लड़किया मिलकर हमें नहीं पकड़ सकती कुछ लड़किया हा आज उनागी का पेट अच्छे से भरेगा नहीं उसे मत मारो उसका ये मतलब नहीं था वो थोड़ा मुल्क है कभी-कभी और ये मेरा कुसूर है हम यह इसलिए है कि मुझे विशार कोई के सवारी करनी थी कैसे विश्वास करें कि तुम अगनी देश के जासूस नहीं हो कि यहां 400 साल पहले जन्मी थी उसे गुजरे हुए तो सदियां बीट गई मैं उसे जानता हूं क्योंकि मैं अवतार हूं यह संभव है क्योंकि आखरी अवतार एक एबंडर था जो सौ साल पहले लापता हो गया मैं वही हूं इस शैतान को उनागी के सामने डाल दो एंग कोई वायू सिधी का कर्टब करो यह सच है तुम ही असली अवतार हो अब यह देखो तुमने सुना अवतार के ओशी आया है अवतार क्यों शिद्वीप पर है चाचा गेंड़ों को तयार रखो इस पार वो नहीं पच पाएगा तुम पहले खाना तो पूरा खाओ मैं इसे बाद में खा लूँगा अवा नाश्ते में मीठा ये लोग अवतार के खुब खादर करना जानते हैं कटारा जड़ा ये खा के देखो चीक है बस एक तुक्रा सौका तुम्हें क्या हो खाओ ना मुझे भूख नहीं है तुम्हें तो हमेशे भूख लगती है वो परिशान है क्योंकि कल लड़कियों ने उसकी बहुत पिटाई की थी उन्होंने छिप कर हम परवार किया हां मगर तुम्हारी पिटाई तो की थी उन्होंने धोके से पकड़ा था मुझे रस्यों से जकड़ दिया था मैं उन्हें दिखाता हूं मैं लड़कियों से ने डरता वो अपने आपको समझती क्या है वैसे ये स्वादिष्ट है वो इत सम्मान में मूर्ति भी साफ कर रहे हैं हाँ तुम्हारे अवतार होने की खोशी तक तो ठीक है पर कहीं तुम्हें इसका घमर्ण नहों जाए तुम तो मुझे जानती हो कटारा मैं सीधा साधा साधू हूँ की तस्वीर काफी आसान है ओ एक और ठीक है वो यहां पर थोड़ा अब और भी विश्रास नहीं होता मुझे लड़्कियों नहीं हरा दिया माफ करना मैं आपकी नाच की कक्षा में रुकावर डाला नहीं चाता था मैं तो बस कसरत करने की जगा ढून रहा हूं तुम बिलकुल सही जगा पर आये हो कल के लिए अफसोस है हमें नहीं पता था कि तुम आवतार के दोस्त हो ठीक है कोई और होता तो मैं नहीं छोड़त सबसे बहतर योधा वो भी पूरी गाव में क्या आप अपना थोड़ा सा हुनर हमें दिखाएंगे वह मतला बाब क्यों लड़कियों क्या तुम नहीं चाहोगी कि हमें कुछ दाव दिखाएं ठीक है अगर तुम इतना कह रही हो तो ठीक है अब तुम यहां घड़ी रहो अ देखे तुम इसका सामना तो बहुत हुआ क्या तुम हमें कुछ और दिखाओगे देखो यह मैं हूँ अपने पूर्व जन्द में काफी सुन्दर थी रुको एक मिनिट मैं बस अभी आया ओ तुम हो जड़ा इसे ले जाने में मेरी मदद करोगे थोड़ी भारी है दरसाल मैं अभी नहीं कर सकता अभी नहीं मतलब मैंने लड़कियों को आपा के सवारी करने का वादा किया है तो तुम भी आओ ना मज़ा आएगा लड़कियों के सामने शेखी दिखाना मुझे अच्छा नहीं लगता लेकिन टोकरी ले जाना मुझे अच्छा नहीं लगता ये मेरी टोकरी नहीं है ये हमारी सफर के लिए है मैंने कहा ना हमें कियोशी से जल जाना होगा मैं अभी कियोशे छोड़ना नहीं चाता, यहाँ पर कोछ ऐसी चीज है जो मुझे बहुत बहुत अच्छी लगती है इतनी देर क्यों लगा रहे हो, एंगी? एंगी? बस एक सेकिंड कोको सीधा साधा साधू हाँ, तुमने कहा था कि तुम्हें अफ्तार होने का कभी घमर नहीं होगा हाँ नहीं है, मुझे लगता है तुम इसलिए नहीं आ रही हो क्योंकि तुम जलती हो जलती हूँ? किस बात पर? क्योंकि हम इतना मज़ा कर रहे हैं यह बेकार की बात है, बेकार की सही, पर बात तो है, अ, हेई सुकी, नाच का एक और सबक सीखना है, नहीं, वो, मैं तो बस यूही, साफ कहो, क्या चाते हो, अगर तुम मुझे सिखाओगी, तो मैं तुम्हारा ऐसान मानूगा, तुम एक लड़की से सीखोगे, मुझे अपनी बात का अफसोस है, मैं बिल्कुल गलत था, हम बाहर के लोगों को आम तोर पर नहीं सिखा दे, खास कर लड़कों को, क्या अपना काईदा बदल कर, तुम म हमारी सारी परंपराय निभानी होंगी, बिल्कुल, मेरा मतलब सारी कि सारी, क्या मुझे ये पैना पड़ेगा, ये तो लगता है जैसे की लड़कियों का है, ये तो एक योद्धा की पोशाक है, तुम्हे इस पर गर्व होना चाहिए, ये रेशमी टोरी हमारे वीर रक्त क प्रतीक है, और ये सुनेहराचिन योधा के सन्मान का, बहादुरी और सम्मान, हे सौका, अच्छे लग रहे हो, कटारा, तुम्हे याद हैना के कल उनागी मुझे खाने ही वाली थी, हाँ, अब मैं उसकी सवारी करूंगा, कितना भी खतरनाक क्यों ना हो, ठीक है, तुम मुझे रोकोंगे नहीं, मजे करो, करूंगा, करो, हाँ, जरूर करूंगा, मुझे बहुत खुशी होगी, मुझे भी खुशी होगी, च्छेक है सुनो, ये सब एग दिन में नहीं आता, मुझे भी और सीखना है, मुझे लगता है मैं सीख रहा हूँ बात ताकत की नहीं है दुश्मन की ताकत को उसके ही खिलाफ इस्तमाल करनी की है हाथ धीला छोड़ो और मानो की ये पंखा तुम्हारा हाथ है मौका देखो और मैं गिरी ताकि तुम्हें विश्वास आए समझे हरा दिया मैंने तुम्हें हरा दिया ठीक है ये तो सब किसमत से हो गया अब देखते हैं दुबारा कर पाते हूँ या नहीं इतनी तेर क्यों लग रही है मुझे लग रहा है वह बाती होगी ये कैसा लग रहा है फिर वही का वही ओहो उन नागी कहा है देर हो रही है तुम कहा जा रही हो मेरे लिए रुको माफ करना फिर कभी कटारा तुम आ गई मुझे चिंता थी कि तुम ठीक हो या नहीं तुमने डरा दिया था मुझे मुझे तो लगा तुम्हें चिंता है ही नहीं मुझे माफ करना मुझे भी गलती तो मेरी थी मैं कब से उर्ता-उर्ता फिर रहा था अब पानी से निकलो वरना ठंड लग तुम मुझे मुझे जुम मुझे साज जुम मुझे तो चुम अबभा रहा तुम इज। प्लikk है lo种सर 例 मुझे मुझे बाक लिड़ हो एंग! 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 प्दोको को आई एंग! एंग! मुझे किसी भी हाल में आफ़तार जिन्दा चाहिए चल्दी उठो एंग कटारा उनागी की सवारी नहीं मज़ा नहीं आया बुरा नहीं है फायर बेंडर्स हमारे तर्ट पर भी गये हैं लड़कियों फारान आओ हेई मैं तो लड़का हूँ बहार आओ अवतार तुम मुझसे नहीं बच सकते हो ढूंडो उसे बहार आओ उसे लगता है ट्रेनिंग पूरी हो गई अच्छी कोशिश दी आफ़तार लेकिन ये लड़कियां तुम्हें नहीं बचा सकती मैं यहां हूँ आखिरकार लभ कि को अो चपूर की एवर को conviction ही लगतार लेकि वा का शallरा चाल लेकि एवा ह।ाह ओह अ, अ, वाह याह झाल कि इश गठरيا झाल अंदर जाओ देखो मेरी वज़े से क्या हो गया तुम्हारा दोश नहीं है हाँ है मेरी खातर इनका पूरा का पूरा गाउ बरबाद हो गया तो यहां से जल्दी निकल चलो मुझे पता है जू को भी तुम्हारे पीछे जलाएगा मुझे भी भागना अच्छा नहीं लगता पर यही एक तरीका है आपा को बुलाता हूँ अब अलविदा कहने का वक्त नहीं है लेकिन मैं तुमसे माफी तो मांग सकता हूं वो किसलिए मैंने तुम्हें एक लड़की समझा जबकि एक योधा समझना चाहिए था मैं योधा हूं पर एक लड़की भी तो हूँ अब जाओ यहां से हम उन्हें रोकते हैं अब आप यप यप वापिस जहाज पर वो नजलों से ओचलना हो मुझे पता है कटिन है पर यही सही था परना जू को हमारी वज़े से पूरा इलाका तबाह कर देता वो सही सलामत रहेंगे आंग क्या कजया तूम् तूम्हारा शुक्रिया आवतार हां मुझे पता है यह बेवकूफी और जोखिम वाला काम था हां था तो कर दो तूम्हार यह न कर दो जल भूमी अगनी वाही बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेर दी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वो गुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढूर निकाला अग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायू सिधिया अध़ो थे फिर भी उसे जाना था कि उसने कितनी बड़ी जम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सबता है मैं यहां अपने दोस्त बुमी से मिलने आता था वाह हमारी यहां दक्षनी दुरुप पर ऐसा एक भी शहर नहीं है क्या यहां की इमारतें कभी पिगलती नहीं है अरे जल्दे चलो ना असली मज़ा तो शहर में है रुको एंग अगर किसी को पता चल गया कि तुम अफ्तार हो तो बहुत बुरा होगा तुम अपना रूप बदल लो लेकिन मैं अपना रूप कैसे बदलू अपनी मूझे बढ़ा लू खुजली हो रही है तुम लोग यह कैसे पहन लेते हो बढ़िया अब तुम मेरे दादा जी जैसे लग रहे हो वैसे भी एंग की उमर है तो 112 साल ही बस अब बात कम और काम ज्याद है बच्चो हमें शहर में जाना है तुम दोनों को माशुप बहुत पसंद आएगा वहां के लोग दुनिया में सबसे अच्छे होते हैं पहले यह बताओ तुम यहां पर यह क्या लेकर आए हो अरे मेरी पत्ता गोवी तुम लोग मुस्कुराते रहो यहां तुम्हारा क्या काम है मेरा काम मेरा काम है नौजवान तुम्हारा नहीं तुम इसी वक्त अपना घुटना मोड़ो मेरे सामने से जुका और मुझे अंदर जाने दो भुस्सा मत कीजे दादाजी बस बता दीजे कि आप हैं कौन नाम है बॉन्जी पिपिन पैडल अपसको पॉलिस तीसरा और यह है मेरे पता पती मैं हूँ जून पिपिन पैडल अपसको पॉलिस आपसे मिलकर खुशी हुई देखो लड़की तुम तो बड़ी ही चुस्त दुरुस्त हो देखना तुम्हारे दादाजी को कोई तकलीफ ना हो जाओ माशु देखो हाँ जरूर अरे सुनो जरा तुम तो बड़े हट्टे कट्टे हो बच्चे बुढ़ों की इज़त करना सिखो जाओ उनका समान उठालो हाँ यह लेलो यह है उमाशु में समान लाने ले जाने का तरीका मीलो लंबी सुरंगे और धलान पृथ्वी की ताकत समान उपर ले जाती है और गुरुत्वा शक्ती नीचे लाती है वाँ उनकी चिठी भी समय पर आती होगी हाँ बिलकुल समय पर आती है पर मेरे दोस्त बूमी ने ढलानों का एक नया अस्तमाल डूण लिया है अपने आसपास देखो क्या दिख रहा है चिठी लाने का तरीका जो सामने है उसे मत देखो दिमाग खोलो और वो देखो जो तुम्हे नहीं दिख रहा तो सामान भेजने का तरीका और ये है दुनिया के सबसे बड़ी धलान बूमी तुम सचमच कमाल के हो बस एक बार फिर हम होंगे उत्तरी धूर पर एर बेंडर के पास पहले तो बड़ा मजीदा लगा था लेकिन अब इसमें बैटने के बार मेरी सोच बदर गई है मैंने पड़्टाँ जवानो जल्दी ही तुम्हे लड़ाई पर जाना है तुम लोग अभी से लड़ाई की सारी तयारियां पूरी कर लो एक चल्दी कुछ करो हवा का रूख बदलो हाँ ठीक है अब हमारे रफ्तार अपनेज हो जाएगी हाँ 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 अरे मेरी पत्ता गोबी तुम्हें इसकी सजा मिलेगी तो पत्ता गोबी देदो महाराज, ये बच्चे रूप बदल कर घूमने, हंगामा मचाने और पत्ता गोबी बरबाद करने के जुर्म में पकड़े गए हैं इनका सिर कत्वा दीजिए, एक गोबी की कीमत एक सिर खामोश, फैसला सुनाने का हक सिर्प महाराज को है, आपका क्या फैसला है महाराज? इन सब को दावद दो मेरे शहर के लोग खाखा कर मोटे हो गए हैं इसलिए मैंने तुम्हारे लिए ताजा मुरजा मंगवाया है लेकिन मैं मुरगा ने खाता और तुम बताओ तुम तो मुरगा खाते हो ना सिर्फ मुझे ही लग रहा है या ये राजा सच मुझ सर फिरा है हाँ तो नन्य गंजु बताओ कहां से आये हो मैं आया हूँ कंगारुदीब से ओ कंगारुदीब से सुना है कि बड़ी फुदक्ती हुई जगह है क्या बात कही है इनोंने मैं इन बातों से उप गया हूँ अब सोने का वक्त हो गया है हमारे बीच एक एयर बेंडर है और वो मामूली नहीं है वो एक अवतार है हाँ तो अपने बारे में क्या कहना है श्रीमान पिपिन पैडल अप्सो को पॉलिस आपका अंदाज़ा सही है मैं हूँ अफतार मैं अपना काम कर रहा हूँ दुन्या को बचाने का सबको देख लिया यहां कोई फायबंडर नहीं है आप अच्छा कर रहे हैं एक दूसरे से प्यार करें सबकी जान बचाएं और भालों को फेक दें अब हम यहां से जा रहे है आप हमें नहीं रोक सकते हम यहां से जाने दीजिए तुम्हें जाने दू हम लोग बुरी तरह पहस गए यह तो पूरी तरह पागल है कल अवतार को तीन खतरनाक चुनोतियों का सामना करना है लेकिन अभी तुम्हें विश्राम कक्ष में ले जाया आजाएगा महराज इन् से बुरा था पर अब वो काफी बदल गया है हम उसे ही निया कक्ष कहते हैं मगर हमें उसे इक नया नाम भी देना है इन्हें उस पुराने कख्ष मे ले जाओ जो नया है यह जेल की कोठ्री है यह तो बहुत अच्छी है हाँ उसने कहा था न कि नई बनी है अच्छी हूँ या बुरी है तो जेल ही पतानी किन चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा यह देखने के लिए हम यहां नहीं रुकेंगे यहां से बाहर जाने का रास्ता जरूर होगा ही मेरा मूमू जायेगा मूमू तुम आपा को डूंडो हमें या से निकालो कर में जाओ बच्चे आपा को ल्याओ आपा हमें यहां से कैसे बचाओ पाएगा आपा 10 करेंधिंट बयूरे हो कोई रास्ता पार निकालेगा अभी बहस करने का कोई अन्वाइदा नहीं है तुम्हाराम करो आइंग, कल तुम्हें बहुत महनत करनी है सौका, कटारा, मेरे दोस्त का चले गए अगर तुम जीत गए तो महराज उन्हें आजाद कर देंगे और हार गया तो मुझे नहीं मालूम, तुम अपनी छड़ी मुझे दो आच्छा उतार, मेरी ये नई पोशा कैसी है जो दिल में हो वही बताओ जल्दी बताओ वैसे ठीक ठाक ही है शबबाज, पहली परिक्षा में काम्याब रहे वाके? हाँ, ये तो वैसे भी काफी आसान थी असली परिक्षा तो कहीं ज्यादा चुनोती भरी है मेरे पास खेल खेलने का समय नहीं है मेरे दोस्तों को छोड़ दो, हम जा रहे हैं ओ, मुझे लगा तो मना कर दोगे इसलिए तुमारे दोस्तों को बड़ा खास उपहार दिया है वो खूबसूरत छले शुद्ध जनामाइट के बने हैं जिसे खतरनाक क्रिस्टल भी कहते हैं ये क्रिस्टल बड़ी तेजी से बढ़ता है चाम होने तक तुमारे दोस्त उसमें ढख जाएंगे बहुत बुरा होगा, मैं रोक सकता हूँ पर तुम लोग अगर मेरी मदद करोगे तब ये तो बढ़ने लगा है तुम जो कहोगे मैं करूँगा लगता है मैं खाने के पिटारे की चाबी भूल गया और मुझे बहुत भूग लगी है अरे वो रही तुम वो चाबी ला दोगे क्या ओ शीडिया चड़ रहा है पहले किसीने सोचा भी नहीं था बहुत खुम इसी तरह आगे बढ़ो तुम्हें कामियाभी ज़रूर मिलेगी पहले लो आप कालो खाना और मेरे दोस्तों को छोड़ दो अभी नहीं अभी तुम्हें ये काम और करना है मेरे प्यारी गिलहरी भी गायब है फ्लॉपसी अच्छा ढूण लिया मेरे पास लाओ बहुत याद आ रही है फ्लॉपसी की यहां फ्लॉपसी फ्लॉपसी रुको फ्लॉपसी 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 रुको एक मिनिट फ्लॉपसी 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 आओ मेरे पास बच्ची अच्छा देखो गुद्गुदी कैसे होती है दोस्तों तुम ठीकतो हो ना ये क्रिस्टल लगातार मुझे ढखता जा रहा है बाकी सब ठीक है अच्छा हाँ बोलो अब इसके बाद मुझे क्या करना है तुमारी आखरी चुनौती है कुष्टी हम तुम्हें अपनी पसंद का पहलवान चुनने का मौका देते हैं जिसे चाहो चुन लो तो तुम्हारा मतलब मैं जिसे चाहू उससे लड़ सकता हूं हाँ जिसे चाहो चुन लो मैं तुम्हें चुनूंगा गलाट चुना तुम्हें लगा था मैं कमजोर गुड़ा हूं पर मैं सबसे शक्तिशानी अर्थबेंडर हूं क्या मैं उसकुलाडी वाले से लड़ सकता हूं मेरे राज में फैसले बदलते नहीं हैं लो इसे रख लो एर्बेंडर की खास तक्नीक भागो और बचो मुझे लगा था कि अवतार कुछ अलग करने वाला होगा तुम कुछ और नहीं कर सकते हो देर सबेर तुम्हें हमला तो करना ही होगा और बच्चे इन पैत्रों से मेरा कुछ नहीं होने वाला क्या किसी ने खिर की खुली छोड़ दी है मुझे तो बड़ी ठंड लगने लगी है तुम सोच रहे हो मुझे जुखाम हो जाएगा तुम वहां से मेरा क्या बिगार पाओगे घ्ञाएगो è gue Oh Ah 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 Da Ah Ah U stimulan Ah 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 लुकिण वह अड़ अड़ में अड़ो अड़ कर दो बाई तक बाल अड़ अड़ो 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 शबाज शवतार तुम तो पुरे जोश के साथ लड़ते हो तुम मेरी हर परिख्षा में काम्याब रहे अब मेरे एक सवाल का जवाब दो ये तो बेमानी है तुमने कहा था परिख्षा में काम्याब रहे तो दोस्तों को छोड़ दोगे अगर कुशी का ही नहीं तो परिख्षा देने का क्या मतलब अब बस भी करो मेरे एक सवाल का जवाब दे दो तो मैं इनको छोड़ दूँगा मेरा नाम क्या है तुम्हारे दोस्तों की हालत बता रही है कि वक्त बहुत ही कम है मुझे इसका नाम कैसे मालूम होगा उन चुनोतियों के बारे में सोचो हो सकता है जवाब उसी में छिपा हो मुझे मिल गया क्या? ये एक अर्थ बेंडर है ना? रोकी यह हर्जे का पत्थर ही पत्थर है तुम और कुछ सोचो वैसे इसका अंदाजा बुरा नहीं था रुको मैं चुनोतियों के बारे में सोचता हूँ मैंने ज़र्ने में से चाबी निकाली इसकी गिलेहरी को बचाया और लडाई की इनसे तुमने क्या सीखा? हर चीज मेरी उमीद से कहीं ज्यादा अलग थी और मेरी कोई परिक्षा आसान नहीं थी हर परिक्षा के लिए मैंने वैसे नहीं सोचा जैसे मैं सोचता मुझे इसका नाम पता है मैंने हर मुसीबत का उसी तरह सामना किया जिस तरह चुनोतियों का और तुमी ने सालों पहले कहा था कि दिमाग का इस्तिमाल करो हर प्रश्न का हल निकालने के लिए भूमी तुम पूरे पागल हो ओ एंग तुम से मिलकर बहुत खुशी हुई तुम जरा भी नहीं बदले हो जरा भी नहीं जरा यहां ध्यान दो मेरी मदद करो जिनामाइट से हम कैंडी बनाते हैं स्वादेश्ट है तो इसका मतलब ये बुढ़ा सरफिरा राजा तुम्हारा दोस्त बुनी है तुमने बुढ़ा किसे कहा ओ अरे हां मैं तो बुढ़ा हूँ इसकी क्या जरूरत थी तुम एंग को अपनी असलियत भी बता सकते थे न पहली बात दूसरों को छेड़ने में मज़ा आता है लेकिन एक वज़े और भी थी एंग अभी तुमें एक और मुश्किल काम करना है पिछले सो साल में ये दुनिया बहुत बदल गई है अब एक आउतार ही फायर लॉड ओजाई को हरा कर इस दुनिया को बचा सकता है तुमें बहुत कुछ सीखना है तुम पहले चारों तत्वों को वश्मे करो फिर फायर लॉड से लडो ऐसा करते वक्त तुमें पागलों की तरह सोचना होगा तुमें एक अच्छा दोस्त मिल गया है तुम सब को मिलकर फायर नेशन को हराना है तुमें मोमो की जरूरत पड़ेगी सला के लिए शुक्रिया मगर जाने से पहले मैं तुमें चुनौती दे रहा हूँ मेरी पत्ता को दिगा वो में अगनी वायर बहुत साल पहले चारों राष्टर आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल किया जब अगनी देश ने युच छेट भी केवल अफ़तार चारों तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुन्या को उसकी जरूरत थी तभी वो गूम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायों सिद्धियां अद्भुत थी फिर भी उसे जानना था कि पर कितनी बड़ी जम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुन्या को बचा सकता है अच्छा वा आ गये खाने के लिए क्या लाए हो हम इन में से चुन सकते हैं यह है अखरोट यह थोड़ी सी लंबी और यह पत्थर जैसी दिखने वाली क्या मालूम यह पत्थर ही हो लो उठाओ क्या वाके कुछ और नहीं है खाने को यह क्या हुआ अवाज वास से आ रही है हमको धमाकों की तरफ भागना चाहिए यह आउने से कहीं दूर देखो एक अर्थ वेंडर चलो उससे मिले वो खतरनाक लगता है हमें साथानी से बढ़ना चाहिए सुनो मेरा नाम कटारा है तुम्हारा नाम क्या है तुमसे मिलकर अच्छा लगा मैंने तुसर्फ नाम पूछा था देखो वो उस तरफ भाग रहा है शायद हम किसी गाओं के पास है और शर्त लगी वहां बाजार भी होगा इसका मतलब वहां खाने को बहुत कुछ मिलेगा मैंने काफी महनत किये इने लाने में कि मुझे भी अच्छी नहीं लगती कि बढ़िया टोपी है कुछ अख्रोट के बदले दोगे मैं आ गया मा इतनी देर तुम कहां थे हरू कितनी देर हो गई चलो अपनी काम पर लग जाओ सुनो जंगल में वो तुम ही थे न तुम भाग क्यों आये वहां से वो मैं नहीं कोई और बच्चा होगा तुम ही थे हमने तुम्हें और बेंडिंग करते देखा तो तुम यह कर रहे थे यह कुछ भी कह रहे है मा देखे ना इन के कपड़े भी कैसे हैं तुम्हें पता है ये कितना खतरनाग है अगर किसी ने तुम्हें अर्थ बेंडिंग का अभ्यास करते हुए देख लिया तो दर्वाजा खोलो अगनी देश जैसे हो वैसे रना क्या चाहते हो इस हफ्ते का दो तुम्हें दे चुकी हूँ कर दुगने हो गये हैं और कोई भी मुसीबत मोल लेना नहीं चाहेगा अगनी को काबू करना कितना मुश्किल होता है क्यों है न तामे के सिक्के तुम रख लो अच्छा आदमी है अगनी देश ने कब से यहां कब्जा कर रखा है पिछले पात सालों से अगनी राच ओजाई हमारे नगर के कोईले से अपने जहाज चलाता है वो ठग है वो सब को चीन रहे हैं और किसी में इतनी सी भी हिमबत नहीं है कि कुछ कर भी सके चोप करो हरू ऐसा नहीं बोलते लेकन हरू एक अर्थ बेंडर है वो मदद कर सकता है अर्थ बेंडिंग करना मना है, इससे यहां मुसिबतों के अलावा और कुछ नहीं हुआ, इसलिए इसे ये सब नहीं करना चाहिए ये क्या कहरे ही है आप? हरू के पास एक कला है उसे earth bending के लिए मना करना, मुझे water bending के लिए मना करने जैसा है यही तो हमारा मकसद है तुम नहीं समझोगी मेरे ख्याल से हरू उनका सामना करने में आपकी मदद कर सकता है वो ऐसा क्या कर सकते है जो अभी तक उन्होंने नहीं किया वो लोग हरू को भी ले जाएंगे जैसे इसके पिता को ले गए थे मेरी माने कहा है आज राट तुम यहां सो सकते हो पर सुबा होते ही चले जाना शुक्रिया और चिंता मत करो वो सारा भूसा नहीं खाएगा मैंने जो कहा उसके लिए माफ करना मुझे तुम्हारे पिता के बारे में नहीं पता था कोई बात नहीं पर हाँ तुम जिस तरह से दुकान में बाते कर रही थी उससे मुझे अपने पिता की याद आ गई शुक्रिया मेरे पिता बहुत सासी थे जब अगदी देश ने हमला बोला तो वो और दूसरे कुछ और्थबेंडर्स ही रह गए थे लेकिन फिर भी उन्होंने सामना किया वो पेशक महान आदमी थे हमले के बाद उन्होंने मेरे पिता समित बाकी सभी आउठ बेंडर्स को कैद कर लिया और उन्हें ले गए तब से हमने उन्हें नहीं देखा है तो इसलिए तुम अपनी आउठ बेंडिंग चिपाते हो हाँ समस्या ये है कि अगर किसी चीज से मुझे अपने पिता से नजदी की महसूस होती है तो वो है अर्थ पेंडिंग उन्होंने ही मुझे सब कुछ सिखाया था ये हार देख रहे हो तो ये मेरी मा ने मुझे दिया था बहुत सुन्दर है मेरी मा अगनी देश के हमले में मारी गई ये हार उनकी आखरी निशानी है और ये काफी नहीं? नहीं ख़दान से बचाओ कोई मेरी मदद करो इससे काम नहीं बन रहा हमें मदद लानी होगी वंक नहीं है, और जोर से घीचो हरू, तुम ही इसकी मदद कर सकते हो कैसे? देखो, यहां तुम्हें कोई नहीं देख रहा वहीं एक तरीका है हरू, तुमने कर दिखाया हरू ने बहुत बहादूरी दिखा कर अपनी योध पेंडिंग से उस बुड़े को बचाया तुमने अच्छी प्रेणा दी होगी उसे हाँ, हो सकता है थोड़ी देर आराम कर लो, सुबह होते ही चलना है सुबह? क्या हम नीन पूरी नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं, इस गाउं के चपे चपे पर अगनी देश के सैनिक फैले हैं उन्हें पता चला कि आंग यहां है तो हम नाश्ते में अंगारे खा रहे होंगे सुजाओ अख्रोट की बजाए अंगारे खाना बहतर होगा सुजाओ यह वही है यह वही अर्थ बेंडर है वह उसे ले गए, वह हरू को ले गए क्या? उस बूढ़े ने उसे अगनी देश को सौप दिया, सारा खसूर मेरा है, मैंने उसे अर्थ बेंडिंग करने को कहा था शांत हो जाओ कटारा, बताओ यह सब कब हुआ? हरू की मा ने बताए, वो लोग आधी रात को आये थे दूढ़ना मुश्किल होगा, वो लोग दूर निकल चुके होंगे हमें दूढ़ना नहीं पड़ेगा, अगनी देश मुझे भी हरू के पास ले जाएंगे लेकिन वो तुम्हे क्यों ले जाएंगे? क्योंकि वो मुझे भी अर्थ बेंडिंग करने के लिए गिरफतार करेंगे पहले मैं सोचता था कि तुम ना समझ हो कटारा, लेकिन ये काम कर सकता है पूरी ख़दान में जरोके हैं, अग को एक तेज वायूतारंग इस जरोके से उस जरोके तक भेजनी होगी तो चटान उचल जाएगी, चड़ा, नकली अर्थ बेंडिंग एंग, तुम सब समझ गये ना? हाँ, बिल्कुल, सब समझ गया तुम्हें याद है न, कब करना है? हाँ, हाँ, परिशान मत हो, सारा मज़ा किरकिरा हो जाएगा मज़े से तुम्हारा मतलब बे रहम फायर बेंडर्स की सेना के कबजे में होना है? हाँ, बेशक, तभी तो मज़ा आएगा वो आ रहे है, अपनी अपनी जगे पर आजाओ मेरे रास्ते से हट जाओ छिपकली तुमने मुझे छिपकली कहा, खोकले कानों वाले उद बिलाव तुमने मुझे क्या कहा? खोकले कानों वाला उद बिलाव, देखो इन्हें, भला कोई इन्हें चाया के लिए इस्तमाल करना चाहेगा तुम अपना काम करो समझी? वाकिए अपना काम करो मैं यहां से नहीं जाने वाली मुझे विश्वास है कि हाथी भी आकर तुम्हारे बड़े बड़े कानों का मसाख उड़ाएंगे बहुत हुआ, अब क्या तुम नीचे जाओगी मैं बताती हूँ कौन जाएगा ये लो अर्थ बेंडिंग का तोफा मैंने कहा अर्थ बेंडिंग का तोफा वो लेमर, अर्थ बेंडिंग कर रहा है जरा ठीक से देखो, ये लड़की कर रही है हाँ, समझ गया मैंने इसे पकड लिया है तुम्हारे पास थोड़ा ही वक्त है हरू को ढूनने के लिए, हम तुम्हारे पीछे हैं मोमो जानते हो, तुम्हारे कान कुछ ज्यादा ही लंबे है उसे कुछ नहीं होगा आंग, वो जानती है क्या करना है अथ पिंडस, मैं अपने इस छोड़े से बंदरगाह पर आप सब का स्वागत करता हूं मैं तुम्हारा वार्डेन हूं मैं आप लोगों को यहां पर गैदी नहीं बल्कि अपना महमान मानता हूं और साथ में मैं ये भी चाहता हूं कि आप मुझे अपना मिजबान समझें अगर आप सब यहां के काईदे कानून के मताबिक कान महमान अपने मिजबान को डोक कर उसकी बेज़ती करता है ले जाओ उसे एक हफ़ता के लिए कोठी में रहेगा तो ये तमीज सीख जाएगा आप मेरे साथ तमीज से पेशाओ और मैं आपके साथ बस गुसारा चल जाएगा अथ पेंडर्स आपने देखा होगा कि ये रिक पूरा धातु का बना है आप चटान या धर्दी से कोसों दूर है इसलिए आप कोई सिध्धी विद्धी अपनाने की कोशिश भी मत करना क्योंकि तुम्हारी कोशिश बेकार जाएगी और तुम सब बेमात मारे जाओगे चलता हूँ मैं चंच हरू हरू हो तुम यहां क्यां कर रही हो तुम मेरी वज़जा से पकड़े गए थे और मैं तुम्हें छुड़ाने आई हूँ तो तुम्हें खुद को पकड़वादीया यहीं एक तरीका था तुम तक आने का मैं मान गया कटारणा तुम कटारा इन से मिलो ये है मेरे पिता पिता जी ये है कटारा आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा लो कुछ खालो कटार ये इतना बुरा नहीं है जितना दिखता है हाला कि खाने लायक नहीं है टायरो कैदी शिकायत कर रहे हैं कि ठंड से बचने के लिए कंबल काफी नहीं है मैं पहरेदारों से बात करता हूँ इस मिश्ध्यान रहे कि बुजूर्गों को तकलीफ ना हो बाकी हम बहतर मौसम का इंतजार करेंगे मैं जानना चाहती हूँ कि यहां से भागने का कोई रास्ता है भाग निकलने का मतलब सब इस रीक से भाग निकले क्या सोचा है आप सब ने इस बारे में क्या सूचा है? सूचा है कि बस जिन्दा रहें, युद्ध के खत्मोंने का इंतिजार करें, उम्मीद करें कि हमें से कुछ घर लोट पाएंगे और इससे बुरे सपने की तरह भूल जाएंगे ये आप कैसे कह सकते हैं? लगता है आप बिल्कुल तूट चुके हैं कतारा, मैं तुम्हारे साज की तारीव करता हूँ, मुझे तुम्हारी उम्र का तकाजा है, लेकिन यहाँ जिन्दगी अदाओ पर हैं, वो वार्डन एक बेरहम इंसान है, वो किसी बगावत को सैन नहीं करेगा अफसोस, हम बहुत लाचार हैं वो तो वक्त ही बताएगा सुनो अथबेंडर्स, आप मुझे नहीं जानते पर मैं आपको जानती हूँ, मेरे जल कबीले के बच्चों को भूमी राज़की वीर गाथाएं और अथबेंडर्स की बहादुरी के किसों की लोरिया सुना कर सुलाया जाता था आपने इसे कुछ सोचते होंगे कि अगनी देश ने आपकी ताकत छीन ली हाँ उन्होंने जरूर छीनी है आपकी सिध्धी लेकिन वो आपकी हिम्मत नहीं छीन सकते उन्हें आपकी हिम्मत से ही तो डरना चाहिए क्योंकि ये हर उस सुरंग से गहरी है जिन्हें आपसे मजबूरन खुदवाया जाता है हर उस समुद्र से गहरी है जो आपको अपने घर से दूर रखता है दिलों की ताकत ही असली ताकत है ये आखरी चट्टान की तूटने के बाद भी मजबूत रहनी चाहिए अब मुकाबला करने का वक्त आ गया है मैं बताती हूँ अफ्तार आ चुका है बस अपनी हिम्मत को याद रखो अर्थ बेंडर्स आओ हम आजादी के लिए लड़े हमारे पास और ज्यादा वक्त नहीं है हरू का है हमें यह से निकलना होगा मैं नहीं आ सकती हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है चारो तरफ पहरेदार है जल्दी करो कटारा क्या बात है मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती मैं इन सब को छोड़ कर कहीं नहीं जाओ नहीं जा सकती इसे क्या मतलब हम इन लोगों को ऐसे नहीं छोड़ सकते हमें इनकी मदद करने ही होगी शायद ये सही है, तुम क्या कहते हो सौका? मेरी ख्याल से तुम दोनों पागल हो आखरी मौका हमें जाना होगा, जल्दी चलो नहीं तुम्हारी इस हरकत पर मुझे गुस्ता आता है चलो जल्दी छुप जाओ वो देखो मुझे बताओ, तुमने आखिर देखा क्या? लगता था, जैसे कोई उड़ता हुआ भैसा हो क्या? एक उड़ती हुई विशाल भैसा, जिस पर कोई सवार नहीं था क्या था ये? भैस या भैसा? मुझे इन दोनों में फर्क ठीक से नहीं पता, लेकिन इस से क्या फर्क पड़ता है क्या फर्क पड़ता है, वो मैं सोचूंगा बेवकूप तुम, जाओ कर कैप्टन को जगाओ, पूरे रिक की तलाशी लो पर सुनिये, आप क्या? आपने अभी अभी जिसे फेंका वो कैप्टन ही थे तो उन में से किसी को जाकर जगाओ, जिनको मैंने फेंका नहीं है और रिक की तलाशी लो कहीं कुछ तो गरबढ़ है, मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है, अब हमें क्या करना चाहिए? काश मुझे तुफान बनाना आता वर्डन घबरा जाता और हम उसके चाबिया ले लेते वो तुम्हें चाबिया ऐसे ही दे देगा क्या? मैं तो बस तरकीब सोच रहा था मैंने अर्थ पेंडल्स को बगावत के लिए उक्साया पर कोई फायदा नहीं मैं चाहती थी कि यहां से निकलने में वो अपनी मदद खुद कर सके उसके लिए उन्हें कोई धर्ती का टुकड़ा या कोई चटान चाहिए जिस पर वो सिधी चलाएं लेकिन यह सारी जगत तो धातू की बनी है नहीं ऐसा नहीं है देखो वो धुआ वो बेशक कोईला जला रहे है इसका मतलब धर्ती सुबह होने वाली है वक्त बहुत कम है तुम्हें लगता है इससे काम बनेगा होना तो जाहिए इन जरोखों से मुझे गावाली वो तरकी व्यादाती है हम वही करेंगे पर बहुती बड़े पैमाने पे गुदाम कोईलों से भरा बड़ा है और जरोखे हर जगा है एंग एक को छोड़कर सारे जरोखे बन कर देगा जब वो वाईव सिद्धी का इस्तमाल करेगा तो सारे कोईले इसी तरफ आएंगे वो रहे घुस्पैटिये खबरदार आगे मत बढ़ना कटारा रुको तुम ये लड़ाई नहीं जीच सकती धान से सुनो बच्चों बस एक गलती की तो जहां खड़े हो वहीं दफ्न हो जाओगी यही मौका है और्जबेंडर्स आगे बढ़ो किसमत तुम्हारे हाथ में है बेवकूफ लड़की तुझे क्या लगता था कि तुम्हारी भाशन बाजी और क्वेले से ये सब के सब बदल जाएंगे देख इनके सपाट नाउमी चेहरे इनकी आत्मा तो कब की मर चुकी ओ लेकिन तुम्हें अब भी विश्वास है बहुत खूब तुम्हारे किये कराये पर पानी फिर गया लड़की तुम हार गई कोई दया मत दिखाओ भूमी राज्जिक के लिए हमला करो टुम्हार टूप मत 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 अन anterior कि एफ कि यहांस पर चड़ जाओ हम उन्हें रोकते हैं उन्हें भागने मत देना दोस्तो धोड़ा कोईला डालो मुझे बिर्कु तैर्णा नहीं आता चिंता मत करो कायरों की लाश तैरती है मैं तुम्हारा शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ हमें बचाने के लिए यह तो बस कोईलों का कमाल था कोईलों का नहीं कटारा तुम्हारा कमाल था मेरा सास और हिम्मत फिर से लोटाने के लिए शुक्रिया जलकबिले की कटारा मेरा परिवार और यहां का हर इंसान तुम्हारा ऐसान मंद रहेगा तो अब आप सब घर लोट जाएंगे हां ताकि अपना गाउं वापस ले सके चलो अपने सारे गाउं चुडाने अकनी ही है ना अवतार कटारा मेरे पिता को मुझसे मिलवाने का शुक्रिया मैंने उन्हें देखने की उम्मीर ही छोड़ दी थी मैं चाहता था कि कोई तरीका होता कि मैं सब समझती हूं मेरी मा कहार और कहां गया तरीका जल भूमी अद्नी भाय बहुत साल पहले चारो राश्टर आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेर भी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी ज़रूरत थी तभी वगूं हो गया दुनिया को बचा सकता है आज बादल कितने नरम है न ऐसा लगता है जैसे हम इन पर चलांग लगाएं तो ये किसी नरम रजाई की तरह लगेंगे तो मैंसा करके देख क्यों ने लेती तुम पागल हो गयों क्या मैं कोशिश करता हूं ये ये बादल तो पानी से बनते ना अब देखो वो क्या है जैसे कोई जखम हो सुनो कितना सन्नाटा है यहां कोई जिन्दा नहीं बचा है एंग तुम ठीक तो हो ना अगनी देश उन हमलावरों के बारे में सोचकर मन खराब हो जाता है वो बेरहम है क्या अब मैं गुसा भी नहीं हो सकता हूँ किसी ने ऐसा क्यों किया होगा मैं ये सब क्यों उन्हें दे रहा हूँ एंग इसमें तुम्हारी क्या गलती है इसका तुमसे कोई लेना देना नहीं लेना देना है कुद्रत को बचाने का काम अवतार का होता है पर मुझे मेरा काम आता ही नहीं है इसलिए तो हम उत्तरी दुरूपर जा रहे हैं तुम्हारे लिए गुरु ढूनने हाँ, वाटर बेंडिंग गुरू मगर मैं चाहता हूँ कोई मुझे अवतार बनना सिखाए मौंकी आच्छों ने कहा था अवतारो को मेरी मदद करेंगे यानि तुम से पहले वाले अवतार वो तो सौ साल पहले मर चुके हैं कि वो बचकर निकल जाए काफी ठके हुए लग रहे हो राजकुमार जू को ऐसा करो तुम भी यहां आजा और गर्म पानी के फवारे में अपनी सारी ठकान मिटा लो मेरी ठकान यहां खत नहीं हो सकती चलिया देर हो रही है तुम्हें अपने गुरू की सला मानकर आराम करना चाहिए पानी गुन-गुना है मैंने ही इसे गरम किया है बस कीजिए चाचा अब हमें चलना चाहिए पानी से बाहर आईए ठीक है अच्छा ऐसा कीजिए कुछ देर और आराम कर लीजिए मगर थोड़ी ही धेर में जहाज पर पहुंच जाएए वरना मैं आपको चोल कर चला जाऊँगा आउग क्या तुम अभी भी उदास हो नहीं इससे मुझे कोई खुशी ने मिलेगे मगर मुझे तो मिलती है आउग सच मुच बड़ा मजा आरा है ये फल तो चारों तरफ बिख रहे हैं इसका मतलब यहां जंगल फिर से उग जाएगा एक दिन इसी फल के बहुत बड़े-बड़े पेड़ होंगे और यहां रहने वाली जानवर और पंची एक दिन वापस आ जाएंगे शुक्रिया कटारा सुनो तुम कौन हो जब मुझे एक उड़ता हुआ भैसा दिखा तो लगा कि यह कैसा हो सकता है अरे तुम्हारे माथे पर निशान क्या तुम अवदार हो बच्चे मेरे गाउं को तुम्हारी मदद की सख जरूरत है ये नन्हा बच्चा अवदार है इसका मतलब आपके लोटने की अफ़ाएं सच थी जीते जी आपसे मिलना सच वुछ मेरी खुश किस्मती है मुझे खुशी है तो बताईए मैं आपके क्या मदद कर सकता हूँ मुझे ठीक से नहीं पता हमारे गाउं पर मुसीबत आई है यही हमारा सहारा है पिछले कुछ दिनों से सूरज जूबने के बाद एक बड़ी सी प्रितात्मा आकर हम पर हमला कर देती है उसका नाम है हे बाई वो काले और सफेद रंग की आत्मा है पर वो हमला क्यों कर रही है हमें नहीं पता पिछली तीन रातों से वो रोज गाउं से किसी को उठा कर ले गई है हम इसले घबराए हुए हैं क्योंकि सर्दियों के वज़े से अब दिन छोटे होने लगेंगे उससे क्या होगा जब सर्दियों के छोटे दिन आते हैं तो कुदरती दुनिया और प्रेतों की दुनिया एक दूसरे के करीब चली आती है फिर एक दिन दोनों के बीच की डखीर पूरी तरह खत्म हो जाती है हे भाई पहले से ही बुरी तरह से तबाही और बरबादी कर रहा है अगर दोनों दुनिया एक करीब आने लगी तो पता नहीं कौन सा कहल तूट पड़े तो ये बताए कि मुझे क्या करना है देखिए कुदरती दुनिया और प्रेतों की दुनिया के बीच के जगडे को कोई अवतार ही मिटा सकता है आप ही तो इंसान और प्रेतात्मों के बीच के पुल है हाँ आपने सही कहा सुनो पुल जी क्या मैं तुमसे एक मिनिट बात कर सकती हूँ एंग क्या ये मामला तुम्हारी ठीक से समझ में आ रहा है हाँ लेकिन मुश्किल ये है कि मुझे प्रेतों के दुनिया से मुकाबला करना नहीं आता कोई ऐसा है भी नहीं जो मुझे इसके बार में बताए तो क्या तुम इनकी मदद कर सकोगे कोशिश तो करनी होगी हूँ शायद मुझे अपने आप इनसे मुकाबले का तरीका मिल जाए मुझे लगता है तुम कर पाओगे हाँ या फिर वो भयानक प्रेतात्मा हम सब को खा जाएगी कौने वहाँ अच्छा तो तुम हो मुझे पता ही नहीं चला ना आके डरा दिया तुमने लगता है देरी की वज़ा से मेरा भतीजा मुझे छोड़ कर चला गया मगर जपकी लेने में वाकई मज़ा आ गया वो अगनी देश का सिपाही है वो कोई आम सिपाही नहीं है वो अगनी समराग का भाई है पश्चिम का ड्रैगन किसी समाने का महान सेनपती आई रो जिसे हमने बंदी बना लिया है कोई है प्रेतात्मा हो मेरी आवाज सुन रहे हो मैं अफ़तार बोल रहा हूँ मैं तुम्हारी मदद करने आया हूँ यह सब बिल्कुल गलत है उदर आएंग किसी खतनाक प्रेतात्मा का इंतजार कर रहा है और हम यहाँ छिपे हैं एक वही है जो हमें बजा सकता है वो अकेले उस प्रेतात्मा का मुकाबला नहीं कर सकता सूरज डूब चुका है कहां हो तुम्हें बाई देखो प्रेतात्मा मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तुम इसी वक्त इस गाउं को छोड़कर चले जाओ लगता है इससे काम बन गया है अच्छा तो तुम हो हे बाई मेरा नाम है मेरा नाम है मेरा नाम है मैं अफदार हूँ और मैं लोगों की मदद करता हूँ रुको अफदार काफी अजीर से तरीके अपनाते हैं मुझे तो लगता है कि प्रेत आत्मा को गुसा आ रहा है चलो एंग की मदद करें नहीं सिर्फ अफदार ही है बाई प्रेत का मकाबला कर सकते हैं घबराओ मत एंग को पता है कि उसे क्या करना है सौका देखो मैं तुमसे घहरा हूँ तोड़ फोर बन करो और सुनो मैं कुद्रती दुन्या और प्रेतों की दुन्या के बीच का पुल हूँ सुना तुमने क्या तुम इस तरफ मुड़ोगे मैं तुम्हें इस तरफ मुड़ने का हुक्म देता हूँ बस बहुत हो गया मैं उसकी मदद करूगा सौकर रुको वहां खत्रा है हे बाई इधर देखो सौकर जाओ यहां से हम दोनों मिलकर मुकाबला करेंगे मगर मैं तब तक लटना नहीं जाता जब तक सौकर चाचा चाचा कहां है आप शायद वह सोच रहे हो कि आप उनको छोड़कर चले गए यहां कुछ तो गड़बड है यह देखो पत्रों का एक धेर ऐसा लग रहा है कि कहीं जमीन खेंगे सक रही है इन पहाड़ों में जमीन नहीं किसकती ये पथर अपने आप नहीं हिलते चाचा को आउथवेंडर के लोगों ने पकर लिया है कि अभा छोच जो बाचाओ कि अभाचाओ बाचाओ ऊभाचाओ का की के ज JI या की के लुटता की के लागे है आई लेना का मजै catching हो जा तुम लोग मुझे कहां ले जा रहे हो हम तुम पर मुकदमा चलाएंगे ठीक है अगर कौन सी जगा पर एक ऐसी जगे जिसे तुम अच्छी तरह पहचानते हो एक बार तुमने 600 दिन तक शहर में जंग की मगर फिर भी वहां कब्जा नहीं कर पाए ओ बासिंग से नाम का वो महान शहर तुम सोच भी नहीं सकते कि वो कितना महान शहर है मुझे बासिंग से में हुई हार याद आ गई है 600 दिन तक घर से दूर रहने की वज़ा से हमारे सिपाही ठक गए थे और मैं खुद भी ठक गया था हाँ मैं तो अभी तक ठका हुआ हूँ मुझे यकीन है वो वापस आएंगे मुझे भी चलो आराम कर लो सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम्हारा भाई सही सलामत है मुझे पूरा यकीन है कि अवतार उसे लेकर ही लोटेंगे कटारा कटारा मैं हार गया सूरज उग रहा है हो सकता है कि वो जल्द ही लोट आएं क्या मैं लोट तो आया हूँ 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 लगता है मैं प्रेतों के दुनिया में हूँ हाँ यह चाचा की ही है मैं उसका पता लगाऊंगा कटारा यह मेरा वादा है मैं कुद्रती दुनिया और प्रेतों की दुनिया के बीच का पूल हूँ बस मुझे यह पता लगाना है कि मुझे करना क्या होगा एक बार पता लग जाए बस अपा सुनो दोस्त मैं आ गया हूँ लगता है तुम भी मुझे देखनी पा रहे हो खबराओ मत आपा सब कुछ ठीक हो जाएगा मुझे यकीन है वो लोग वापस आ जाएंगे और तुम्हारे लिए खाने को अच्छी अच्छी चीज़े लेकर आएंगे कि मुझे क्या करना चाहिए अफतार रोकू मैं आपसे किस तरह बाते करूं कि सौका यह तो सौका नहीं है क्या मैं प्रेतों के दुनिया में एर्बेंड नहीं कर सकता क्या तुम्हें पता है सौका कहां पर है तो तुम अफतार रोकू के भेजे गए मार्क दर्शक हो जैसे आपा मेरा मार्क दर्शक है मुझे अपने दोस्त को बचाना है पर मुझे पतानी कैसे बचाओ क्या मैं अफतार रोकू से बात कर सकता हूं मैं अभी आया कटारा मुझे ले चलो क्या परिशानी है तुम्हें कुछ नहीं दरसल एक छोटी सी दिक्कत है मेरी हदकडिया बहुत धीली हो गई है उपर से मेरे हाथ परों की हड्यों में दर्द भी हो रहा है अजीब बात है वो तो है पर ये काफी धीली हो गई है जिससे मेरी कलाईयों में चोट लग रही है अगर तुम इनको कसवाद हो तो बड़ा अच्छा होगा इससे मुझे चोट लगनी बंद हो जाएगी ठीक है सिपाही ज़रा कैदी की हदकडियों को कसदो तुम क्या कर आओ कुछ समझ में नहीं आ रहा है ये तो बस रोकू की मूरती है क्या रोकू मुझसे इस बार में बात करना चाहते है एक तारे के बारे में लेकिन वो कब होगा ये तो एक कालंडर है तो सर्दियों में रोश्णी जब रोकू तक पहुचेगी क्या उस वक्त मैं रोकू से बात कर पाऊंगा मगर मैं तब तक इंतिजार नहीं कर सकता मुझे सौका को अभी बचाना है ये बहुत खतरनाक हिसे न पती हम इस तरह इससे अपने शहर तक नहीं ले जा सकते कोई दूसरा तरीका सोचना पड़ेगा मैं तुमसे सहमत हूँ हमें इससे फारण और बड़ी सक्ति से निपटना होगा इससे कोई फाइदा नहीं आपा वो लोग कहीं नहीं देख रहे हैं अच्छा यही है कि हम गाओं चलकर उनका इंतजार करें अवतार झाल मैं है कि हमता क्वंग के बड् हाँ झाल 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 तुम आ गए, मेरा भाई कहा है, मुझे नहीं पता, इसके खतरनाख हाथों को तो कुचल देना चाहिए, शाबाज राज कुमार सुको, आप हीने तो सिखाया है चाचा, अपने आपको हमारे हवाले कर दो, हम पांच है और तुम दो, तुम हमारा मुकाबलन नहीं कर पाओगे, यह तो वक्त ही बताएगा कि कौन किसका मुकाबला नहीं कर पाओगा, अब क्या आप जल्दी से कपड़े पहन लेंगे, किसकर वके दो, है जहीं कर दो, हमारे जुम हुआखे, अझ मन आपकोईगे, चुम हुआगोगे, हमारे ले ऎुम हुआखे, तो तुम इस जंगल की आत्मा हो अब समझ में आया तुम इसले नाराज हो क्योंकि तुम्हारा घर जल कर तबाह हो चुका है जब मैंने देखा कि जंगल जल चुका है तो मुझे बहुत अफसोस हुआ लेकिन ये दुबारा हराबरा हो सकता है सौका क्या हुआ था तुम पिछले 24 गंटों तक प्रेटों की दुनिया में फस कहे थे अब क्या साल लग रहा है मुझे बहुत जोरुकी लगी है शुक्रिया अवतार हम इस एहसान का बदला कभी नहीं चुका पाएंगे हमें थोड़ा सा खाना दे सकते हो और पैसे भी सौका क्या सही तो कह रहा हूँ मैं हमें आपको रास्ते के लिए जरूरत की चीज़ें दे कर बहुत खुशी होगी मुझे तुम पर सच मुच गर्व है आएंग तुमने पता कर ही लिया कि तुम्हें क्या करना है वैसे किसी ने मेरी मदद की पर तुम नहीं समझोगी क्या हुआ मुझे अपतार रोको से बात करनी और मुझे उनसे बात करने का तरीका पता चल गया है ये तो अच्छी बात है डरावनी है पर है मज़िदार मुकुट के आकार के द्वीप पर एक मंदिर है मैं सर्दियों के सबसे चोटा दिन में वहाँ जाओ तो बात कर सकता हूं पर सर्दियों का सबसे चोटा दिन तो कल है हाँ और एक और मुश्किल है वो द्वीप अगली देश में पड़ता है कर दो कर देश में पर दॉप झाली जाओ चब मी जाओे चाहाँ खर देश। चल बुमी अगनी उनी आज दॉब मुश्किल उन्हाँ भ्याओाबन मुश्किल है वायो बहुत साल पहले चारो राश्टर आपस में शांती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेर पी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी ज़रुरत थी तभी वो पूम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायो सिधियां अध्भूत थी फिर भी उसे जाना था कि उसका कि इतनी वरी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है अफ़तार के पिछले एपिसोड में आपने जू देखा जब एक अफ़तार मरता है तो वो अगली चक्र में जीवत हो जाता है मगर मैं चाहता हूँ कोई मुझे अफ़तार बनना सिखाए मौंक याद्सु ने कहा था अफ़तार रोको मेरी मदद करेंगे तुमसे पहले के अफ़तार? वो तो सौ साल पहले ही गुजर गए थे तुम उनसे कैसे बात कर सकते हो? मुकुट के आकार के द्वीब पर एक मंदिर है अगर मैं सर्दियों के सबसे चोटे दिन में वहाँ जाओ तो बात कर सकता हूँ सर्दियों का सबसे चोटा दिन तो कल है हाँ और एक और मुश्किल है वो द्वीब अगनी देश में है चलो ना आपट चलो मुझे माफ कर दो ना देखो कटारा और सौका मेरे साथ अगनी देश नहीं आ सकते अगर उन्हें कुछ हो गया तो मैं अपने आपको माफ नहीं कर पाऊंगा इसलिए तुम जल्दी से यहां से चलो समझ गए एंग मुझे लगता यह कुछ कहना चाता है तुम मत चाहो एंग अगर तुम्हें कुछ हो गया तो इस दुनिया का क्या होगा मेरे बारे में तो सोचो मगर मुझे अफतार रोकों से बात करने ताके मुझे ज्यान मिल सके सरदी के सबसे छोटे दिन के सूराज के डूबने से पहले मुझे अगनी मंदिर जाना होगा और वो देनाज है हम तुम्हें अगनी देश अकेले नहीं जाने देंगे आइंग हम तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकते आखर तुम्हारे दोस्ट जो है चंद्रमा जैसे उस दूइट तक का सफर बहुत लंबा है और अगर हमें सूरज डूबने से पहले वहाँ पहुँचना है तो जल्दी से निकलना चाहिए शुप कामना है आपका शुक्रिया चाओ नीन नहीं आ रहे हाँ क्या तुमने आफ्तार को देखा है चलो जल्दी उड़ो हमें बहुत लंबा सफर देखर जल्दी अगनी देश के समुद्र को पार करने का फैसला 16 साल की उमर में तुमने जो सबसे बेवकुफी भरा फैसला किया है राजकुमार सुको वो यही है मत करो ऐसा और कोई चारा नहीं है चाचा क्या तुम भूल गए हो कि किस तरा अगनी देव ने अपने देश से तुम्हें निकाल दिया था अगर तुम पकड़े गए तो मैं अपतार का पीछा कर रहा हूँ मेरे पिता समझ जाएंगे कि मैं अपने देश में क्यों लोता हूँ तुम घलत समझ रहे हूँ मेरा भाई इतना सीधा साधा नहीं है देखो वो रहे सुनाओ जल्दी से आगे बढ़ो एंग हम मुसीबत में हैं अब हम क्या करेंगे इससे क्या होगा राजकुमार सुको उन पर किसी ठोस चीज से हमला किया जाना चाहिए मेरे इशारे पर हमला कराओ आख का गोला अभी नपता हूँ हमें जूको की पहुँच से दूर नो जो हुए वो हमें गिरानी के लिए दुबारा हमला करेगा क्या तुम आपा को और तेज़ चला सकते हो हाँ लेकिन एक छोटी से मुसीबत है आगे मुसीबत है देखा जाये तो अभी भी हम है तो धर्ती पर ही चलो वापस चले वरना वो तुम्हें किरफ़तार कर लेंगे अगर हम उत्तर की तरफ उड़े तो हम अगनी देश के जहाजों के पास से निकल जाएंगे हमारे पास यही एक रास्ता है वक्त बहुत कम है इसलिए मैं तुम लोगों को अपने साथ नहीं लाना चाहता था यह सफर खतरनाक है इसलिए तो हम तुम्हारे साथ है आग चलो इस रास्ते को पार कर लें आपा यिप यिप वो तो मुढ ही नहीं रहा बात मानो राजकुमार सुको अगर अगनी देश के सिपाईयों ने तुमको पकड़ लिया तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा अवतार का पीछा करना छोड़ दो ऐसा नहीं हम सकता चाचाहे जहासों को पार करो अवतार और देश से निकाला गया राजकुमार आज का दिन मेरे लिए बहुत अच्छा है कमांडर्स आओ हमारे लिए क्या आदेश है भैसे को मार गिराओ सेना बती वगर वहां हमारी नौ सेना का एक जहास मौजूद है अगर उससे कुछ हो गया तो होने दो वो एक विश्वास खाती का जहास है तैयार रहो हम ला करो अपा तुम धिको राजकुमार जू को हमारे इंजिन तबाह हो चुके है उन्हें सुधारने के लिए रुकना ज़रूरी है जहास को रुकने के कोई ज़रूरत नहीं है हमला करो को रुकना ज़र रहास्त को रुकना के लाकुमारे वें बढ़रूर्ण को रुकना के बढ़रूर्ण आयार रहो हम्ला करो हम काम्याब हुए तो क्या हम अगनी देश में पहुंच गए अरे वाँ आपको क्या लगता है अवतार किस तरफ गया होगा कुछ कह नहीं सकता लेकिन हमारे राजकुमार को सबूर बता होगा अरे देखो हम ठकड़ा जाएंगे नहीं हम निकल जाएंगे जिनापती हम राजकुमार जूगो को पकड़ने के लिए तैयार हैं रोको एंजन बंद करो और उसे जाने दो जाओ वो रहा वही पर रोको का ड्रागन मुझे ले आया था तुमने मुझे पहुचा दिया दोस्त ओ तुम ठक गए होगे क्यों है न नहीं मैं ठीक हूँ मैं इतना तरो ताजा हूँ कि कुछ फाय बेंडर्स का मुकाबला कर सकता हूँ मैं आपा से बात कर रही थी अच्छा मैं तो मोमो से बात कर रहा था यहां तो कोई सिपाही नहीं है अगनी देश ने अफतार रोकू के मरने के बाद इस मंदिर को ऐसी छोड़ दिया होगा सूरज डूब रहा है हमें जल्दी चलना चाहिए रुको मुझी कोई आवास सुनाई दे रहे हैं हम हैं अगनी साधू हम अवतार के मंदिर के रखवाले हैं अच्छा मैं ही हूँ अवतार हम जानते हैं मैं इसे निपनता हूँ भागो अगर आवतार रोकू के पास पहुंच गया तो वो बहुत ही ताकतवर बन जाएगा चलो चारो तरह फैल जाओ और रोकू उसे आओ मेरे साथ ग्या तुम्हें यहां का रास्ता पता है नहीं यह रास्ता गलत है इधर आओ मैं तुमसे लड़ने नहीं ही आया हूँ मैं तुम्हारा दोस्त हूँ फायर बेंडर्स हमारे दोस्त नहीं हो सकते मुझे पता है आप यहां क्यूं आये हैं अवतार अच्छा हाँ आप अवतार रोकू से बात करना चाहते हैं मैं आपको उनसे मिलवा सकता हूँ वो कैसे? इस तरफ समय बहुत कम है चल्दी कीजिए यह चक्कर क्या है चाचा? सेनपती जाउने मुझे बंदी क्यूं नहीं बनाया? क्योंकि वो तुम्हारा पीछा करना चाहता है वो जानता है कि तुम उसे अवतार तक पहुँचा सकते हो जिसके पीछे वो भी लगा है, समझे? अगर वो हमारे जहाज के धुए के सहारे पीछा कर रहा है तो फिर मुझे भी अपनी चाल चलनी होगी अवतार रोकु ने एक बार इस मंदिर को अपना घर कहा था उन्होंने मैगमा से ये गुप्त गल्यारे बनवाए है क्या तुम अवतार रोकु से मिले थे? नहीं, मेरे दादा जी उनसे मिले थे मुझे से पहले अगनी सादूओं की कई पीडियां इस मंदिर की रखवाली कर चुकी है इस मंदिर से हमारा बहुत पुराना अध्यात्मिक जुडाव रहा है इसलिए तुमे मेरे बारे में पता था? कुछ हफते पहले एक अजीब सी घटना हुई अफतार रोकू का जो पुतला है उसकी आखे चमकने लगी उसी वक्त हम वायू मंदिर में थे अफतार रोकू की आखे वहां भी चमक रही थी उसी वक्त पता चल गया था कि आप इस दुनिया में लौट आए है तो अगर यह अफतार का मंदिर है तो उन्होंने मुझ पर हमला क्यों किया? हालात बदल चुके हैं एक जमाने में सादू सिर्फ अफतार के लिए काम करते थे मगर जब अफतार रोकू का देहान थुआ तो सादू ने नए अफतार का इंतजार किया मगर अफतार नहीं आया वो मेरा इंतजार कर रहे थे देखो बुरा मत मानो तुम बस सौ साल देर से आये हो उन्होंने उमीद छोड़ दी कि अब कोई अफतार भी आएगा जब अगनी समराट सोजिन ने युज शुरू कर दिया तो सारे साथूओं को मजबूरन उसकी हुकूमत को कुबूल करना पड़ा मैं अगनी समराट के समने जुकना नहीं जाता था जब पता चला कि आप यहां आ रहे हैं तो मुझे अपने साथियों के साथ विश्वास खात करना पड़ा मेरी मदद करने का शुक्रिया हम इन सीडियों से होते हुए जंगल में पहुंच जाएंगे वहां पहुंचने के बाद आपको आफ़तार रोकू की मूर्ती पर रोशनी पढ़ने तक इंदिजार करना पड़ेगा उसके बाद ही आप उनसे बाते कर पाएंगे नहीं अचने बात है जंगल की तरफ जाने वाले दरवाजे बंध हैं क्या तुम फाइर बेंडींस उन्हें नहीं खोल सकते जैसे तुमनें बागी दरवाजे खोले थे नहीं, सिर्फ एक पूरी तरह जागरूत अवतार हिया के लिए दर्वाजा खोल सकता है या फिर साधूं को पाँच बार लगातार धमाके करते हुए इस दर्वाजे को खोलना पड़ता है पाँच बार धमाके, अच्छा, मुझे लगता है मैं बदद कर सकता हूँ चाचा, उत्तर की तरफ चलते रहे हैं, वो धुएं की लकीर का पीछा करता जाएगा और मैं इसमें छिपकर आगे निकल जाओंगा ये तर्कीब मैंने अपने पिता से सीखी थी, मैंने जानवर की खाल से बनी पोटरी में लैंक का तेल छिपा दिया है शाय हूँ इसकी तेल से भीगी डोरी को जला देगा तो चड़ा, फटाक से धमाका हो जाएगा तुमने तो सच मुझ कमाल कर दिया सौका शायद ये दर्कीब काम कर जाएगी सादू इन धमाकों को सुनेंगे, इसने धमाका होने के साथ ही आपको अंदर जाना होगा सूरश डूबने माला है, तुम तयार हो ना? बिल्कुल तयार हो ये तो अभी भी बंद है तरकीब नाकाम हो गए ये खुल यू नहीं राह है एंग, रुको, हमें कोई और तरीका प्राना होगा माफ करना, मैंने फिजूल में तुम लोगों को तंग किया समझ में नहीं आ रहा है, तमाका तो सच मुझ बहुत ही जोरदर था सोका, तुम तो कमार के हो रुको, सोका कैसे कमार का हो सकता है उसकी तरकीब तो नाकाम रही हम रहने दो अग मैं, उससे सपनें देखने दो शही कहा तुमने सोका की तरकीब नाकाम तो रही, पर ऐसा लगता है कि काम बं जाएगा सौर सालों में लोगों ने बेपूफों को कमार का कहना शुरू कर दिया है जल्दी से आओ, अवतार जंगल में घुश चुके है वो अंदर गया करें मुझी क्या पता, मगर ये निशान देखो समझ जाओगे और यहां भी देखो वो अंदर है, दर्वाजे खोल दो जल्दी इस से पहले कि वो अवतार रोफू से बात कर पाए अच्छा, तो ये है आवतार हो सकता है कि एक उपत रास्ते से यहां अंदर आया हूँ जल्दी कीजिए अच्छा, अभी मुखा है अवतार मेरे साथ आ रहा है दर्वाजे बंद कर दो, जल्दी से जाओ वो पहुच गया अब रोश्णी मूर्ती पर पड़ेगे और मैं बात कर पाऊँगा, पर यहां तो कुछ भी नहीं हो रहा है यह काम क्यों नहीं कर रहा है, लगता है इसे बंद कर दिया गया है लगता है कि यही वो रोश्णी है, अवतार रोकु नहीं चाहते कि हम अंदर जाए यहां तो कुछ भी नहीं हो रहा है, पता नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे सिर्फ एर बेंडिंग आती है, अवतार रोकु मुझसे बात कीजिए तुमें देख के अच्छा लगा है, तुम इतनी देर से क्यों आए तुमने अवतार की मदद क्यों की? क्योंकि हम अगनी साद्वों का यही फर्स है, और यही हमारा काम है वाह, तुमने तो बड़ी शाबाशी का काम किया है, मुझे पूरा यकीन है क्या अगनी समरा, तुम्हें इस विश्वास घात की सक्त सजा देंगे कमंडर जाओ, और राजकुमार सूकुर, तुमने कोशिश तो अच्छी की, मगर धुएं के गुबार से कोई फायदा नहीं हुआ एक दिन में दो दो धोके बात, अगनी समराट तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा तुम्हें बहुत देर करती साओ, अफ्तार अंदर है और दर्वाजा बंद हो गया है कोई बात नहीं, कभी न कभी तो वो बाहर आएगा ही मुझे तुम्हें कुछ खास बाते बतानी है, एंग इसलिए तो, जब तुम प्रेद आत्माओं की दुनिया में आए तो मैंने अपने ड्रेगन को तुमारे पास भेजा था अच्छा तो ये बात थी, पर वो बड़ा सा तारा हाँ, एंग उसका क्या मतलब? करीब सौ साल पहले, अगनी समराठ सोजिन ने उस तारे के जरी युद्ध शुरू किया था वो और उसकी फायर बेंडिंग करने वाली सेना ने उसकी हवार उर्चा का इस्तिमाल किया और पहली बार दूसरे देशों पर हमला कर दिया तो उस तारे ने उसे ताकत दी थी हाँ, तुम सोच भी नहीं सकते कितनी ताकत दी थी पर ये तो सौ साल पहले हुआ था, अब उस तारे का इस युद्ध से क्या संबंद है त्यान से सुरो, सोजिन का तारा इस साल कर्मियों के आखिर आएगा और अगनी समराड डोज आए उसकी ताकत के साहरे युद्ध को हमेशा के लिए खत्म करना चाहेगा अगर वो काम्याब हो गया, तो कोई भी अवतार दुनिया का संतुलन कायम नहीं कर पाएगा एंग, इस से पहले की वतारा नजर आए, तुम्हें अगनी समराड से निपटना होगा मैंने अभी वाटर बेंडिंग नहीं सीखिये, और और फायर बेंडिंग के तो बात ही कुछ और है और इन तद्वों को काभू करने के लिए कई साल तक अभ्यास करना पड़ता है अगर संसार को बचाना है तो तुम्हें कर्मिया आने से पहले ये सब सीख लेना होगा जैसे ही तर्माजे खुले, तुम लोग उस पर हमला कर देना एंग यहां से बाहर कैसे निकल पाएगा हम यहां से कैसे निकल पाएगे ये सुचो अगर मैं इस दौरान ये सब नहीं सीख पाया और नाकाम रहा तो मुझे पता है तुम काम्याब हो जाओगे क्योंकि ये साथ तुम पहले भी कर चुके हो सर्दियों का ये दिन खत्म हो रहा है अब हमें अपने अपने रास्ते पर चले जाना होगा फिर मिलेंगे मगर मैं दुबारा मंदिर नहीं आ पाऊंगा अगर मुझे कुछ सवाल पूछना हो तो मैं आपसे बात कैसे करूँ मैं तुम्हारे भीतर ही माजूद हूँ जब भी तुम्हे जरूरत पड़ेगी रास्ता तुम्हारे सामने आ जाएगा मंदिर में एक बहुत बड़ा खत्रा तुम्हारा इंतजार कर रहा है इस खत्रे से निपटने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा मगर तुम्हें तयार रहना होगा मैं तयार हूँ तयार नहीं हमला करो अफ़तार रोकू अफ़तार रोकू मंदिर को तबाह करने वाले हैं हमें यहां से बाहर निकलना होगा अब के बिना हम नहीं जाएंगे तुम्हें देखकर खुशी हुई आएंगे शुक्रिया शायू कहा है मुझे नहीं पता नहीं राजकुमार यहां कोई अफ़तार नहीं है यहां तो कुल मिलाकर पांच धोके बास लोग हैं मगर सेना पती सिर्फ शायू नहीं अफ़तार की मदद की है यह बाते तुम अगनी सम्राट को सुना ना मेरी नजरों में तो तुम भी सिर्फ एक धोके बास हो बंद कर दो इने जेल में अजरों मेरी नहीं है सरे नहीं इनestion, प्रिम ही जरों मेरी नहीं ही कर दो जल्म, भूमी, अदनी, वाय, बहुत साल पहले चारों राश्ट्र आपस में शांती से रहते थे, फिर सब कुछ पदल गया, जब अगनी देश ने युच छेर पे, केवल अफ़तार चारों तद्वों का गयाता ही उन्हें रोक सकता था, लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी, तभी वो गुम हो गया, सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला, आइंग नामका एक एरबेंडर, हाला कि उसकी वायों सिद्धियां अद्भूत थे, फिर भी उसे जानना था कि उस पर कितनी बड़ी जिम्मदारी है, पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुनिया को बचा सकता है, अरे बैट जाओ ना, कहीं कोई गड़ा आ जाएगा तो तुम धड़ाम से गिर जाओगे, तुम परिशान क्यों दिख रहे हो? अफ्तार रोकु ने कहा था, मुझे उस तारे के आने से पहले चारो तत्वों को काबू में करना सीखना होगा, देखो एर बैंडिंग सीखने में तुम्हें 112 साल लगे थे, तुम मुझे लगता है कि अगली गर्मियों से पहले तुम सारे तत्वों पर काबू करना सीख जाओगे, मैंने वाटर बैंडिंग भी शुरू ने की है, हमें उत्तरी धुरूफ तक पहुचने में कई हफ़ते लग जाएंगे, अब मैं क्या करूंगा? घबराओं मत, सब ठीक हो जाएगा, अगर तुम चाहते हो, तो मैं तुमें कोच चीजे सिखा सकती हूँ, ठीक है? तुम ऐसे कर सकती हो, हमें सबसे पहले कोई तालाव या नदी धूनी होगी, चुलू भर पानी मिल जाए तो तुम दोनों इसमें डूब जाना, वाँ, क्या जर्ना है, रुको, मैं भी आ रहा हूँ, याद रखो हम किस मकसद चे आये हैं, ओ हाँ, चलो वाटर बेंडिंग क अभ्यास करें, ठीक है, इस वीज, मुझे क्या करना चाहिए, तुम आपा की उंगलियों में लगी, मिट्टी साफ कर दो, तो मुझे उस भैसे के पैरों से मिट्टी साफ करनी है, तुम लोग पानी से खेलोगे, और मैं कड़ी महनत करूँगा, मिट्टी और कीडे भी, ठी कोई हमारा रास्ता बदल रहा है, इस बदला को क्या मतलब है, तुम से किसने कहा कि रास्ता बदलो, किसी ने तो कहा था, राज कुमार्जू को याद रखो, ये बहुत खास है, नजर अंदाज मत करो इसे, चाचा क्या ये बात अफ़तार के बारे में है, नहीं, उससे भी ज्यादा जरूरी है, पता नहीं मेरी कमल वाली गोटी कहा चली गई, कमल वाली गोटी? हाँ, मेरे पाईशो खेल की गोटी, कई लोग कमल वाली गोटी को बेकार मानते हैं, लेकिन हमारी खास रणनीती के लिए ये बहुत जरूरी चीज है, आपने अपनी मन्हूस कमल वाल हो उससे हमारी मुसीबतें टल सकती हैं ओ मेरा बतीजा कितना समझदार हो गया है तुम क्यों इतना खुश हो रहे हो इसका बदला में लेकर होंगा यह बहुत ही आसान कलाबाजी है मगर इसे सीखने में कई महीने लग जाते हैं अगर तुम इसे नहीं सीख पाओ तो निराश मत होना पानी को धकेलो और फिर अपनी तरफ खींचो इस तरह इसमें कलाईयों की कमाल है यकीन नहीं हो रहा है इतनी जल्दी कैसे सीख गये मुझे तो इसे सीखने में दो महिने लग गये तुम्हें अपने आप सीखना पड़ा होगा मेरे पास तुम्हारे जैसे गुरु जो है शुक्रिया अब आगे यह थोड़ा सा कठिन है इसे कहते है पानी को लहराना यह देखने में जड़ा कठिन है अगर तुम्हें आसानी से नहीं आए तो बहुत अच्छे हाला कि सिर के ऊपर पानी को ले जाना ज्यादा ज़रूरी नहीं माफ करना अच्छा बीच में रुको मत बताती रहो मुझे एक और कलाबाजी आती है लेकिन यह बहुत कठिन है मैं भी आज तक ठीक से नहीं कर पाई हूं इससे बनाते हैं एक बहुत और उंची लहर कुछ इस तरह एंग लगता है मैंने ये भी सीख लिया और कैसे खा रही हो आज के लिए इतना ही काफी है हाँ इतना ही काफी है पता है तुमने हमारे खाने पीने की चीज़े भादी माफ करना घबराव मत हमें खाने के लिए कुछ ने कुछ जरूर मिल जाएगा जब ये सिर्फ एक एरबेंडर था तभी क्या कम परेशानिया थी किसमें इतनी हिम्मत है जो देख सके इस थैले के अंदर क्या है किंग बूमी ने हमें जो पैसे दिये थे उसमें से सिर्फ तीन ही सिक्के बचे हैं हमें सोच समझ कर खर्च करना होगा ये समझो कि दो ही सिक्के बचे हैं तीसरे सिक्के से मैंने ये सीटी खरीद ली मगर ये तो बच्चती ही नहीं है देखा मोमो को भी पताए कि ये बेकार है कोई बात नहीं आएंग पर अब पैसे मेरे पास रहेंगे जल कवीरा भूमी राज अगनी देश व वायू समाज अगर कोई भी व्यक्ति हमारी चीजें खरीदना चाहता है तो उसका स्वागत है शर्वाईए मत ओ आप यहां आईए ऐसा लगता है कि आप दुनिया की सैर करने निकले हैं हो सकता है आपको अंदर कुछ काम की चीजें मिल जाएं जरूर चलो दिखाओ क्या है बहुत कुछ है हमारे पास अंदर तो चलो वाँ मैंने इतना शानदार लेमर अपनी जिन्दगी पास्टितना है में नहीं देखा अगर तुम मझे ये पेच दो तो मैं तुमें मोटी रकम दूँगा बोलो अदला बदली करना चाहते हो मोमो बिकाओ नहीं है ये देखो तो आंग इसमें तो वाटर बेंडिंग के चित्र बने है देखो इसमें कितनी सारी कलाबाजिया है ये वाटर बेंडिंग का कागस तुमें कहा से मिला मैं उत्तर की तरफ गया था और वहां बहुत सस्ते में इसे खरीद लिया मुफ्त में अच्छा तो तुम लोग समुधरी व्यापारी हो और तुम्हारे पास हैं अनोखी चीजें जैसे कि ये अजीब से पंची तुम लोग समुधरी डाकु हो नहीं हम लोग अपने आपको जोखे उठाने वाले व्यापारी कहते हैं ठीक है बताओ तुम इस कागस के लिए कितना लोगे पहले ही भूमी राज्ये का एक खरीदार यहां आ चुका है तुम लोग मुझे सोने की 200 अशर्फियां दो तो समझो ये तुम्हारा हो जाएगा प्यारे बच्चो मुझे पता है इससे कैसे निपटना है ये मोलभाव बहुत करते हैं अब देखो मेरा कमाल अच्छा ये बताओ के तामबे के सिक्के में इसे दे दोगे मैंने कहा इसकी कीमत है सोने की 200 अशर्फियां मैं बेश कीमती चीजों का मोलभाव नहीं करता अच्छा तामबे के दो सिक्को में मैं तुमसे आखरी बार कह रहा हूँ बच्चे आइंग क्या हम यहां से चले ये लोग मुझे बहुत खतरनाक लग रहे हैं अच्छा तो अब हम यहां से जा रहे हैं तुमने वहां से चलने को क्यों कहा कटारा हा मुझे वहां बूमराइ मुझे नहीं लगता कि यह समुत्री डाकु मोल भाव करने आए है वे लिदे लो ऑरताइ कर दौक है वाक रखो वाक रखो जा बार चेकल बार बार्टा झाल! वोओव! वोओव! मेरी गोबी! ये टो कहते लाँ चालाग जाए! मुझे हर कीमत पर वो लेमर चाहिए अब देखना मैं कैसे तुम्हारे टुकडे का डालूंगा कोशिश कर लो मुझे कसकर पकड़ लो मुझे लगा हम समुद्री रापों से दौर के पीचा चुड़ाएंगे कसकर पकड़ो वो लो कितने बुरे थे मैंने सुचा वो मोलभाव करने आये हैं हाँ इसलिए मैंने उनसे ये ले लिया सच में अच्छा किया ना इसलिए वो हमारा पीछा कर रहे थे तुमने वाटर बेंडिंग का कागस चुरा लिया चुराया नहीं है मैंने तो बस जोखेम उठाकर शाबाश कटारा सौका तुम ही बताओ उन्हें ये कहां से मिला होगा मुझे तो लगता है किसी वाटर बेंडर से चुराया होगा जो भी हो पर हम उनकी तरह नहीं बन सकते हैं तुमने देखा नहीं था कि वो लो कितने डरावने और खतरनाक थे इसमें वाटर बेंडिंग क कि बहुत सारी कलाबाजिया हैं तुम तो जानते हो कि एंग के लिए इन्हें सीखना कितना जरूरी है मैं कुछ नहीं सुनना चाहता जो भी हुआ उससे भूल जाओ अब यह हमारे पास है तो हम इसमें से सीखना शुरू कर दे मैंने इस बंदरगा की सारी दुकानों को छान मारा मगर कमल वाली गोटी किसी के पास भी नहीं है ये सफर सब के लिए कुल मिलाकर वक्त के बरबादी बन गया है ऐसी बात नहीं है मैं हमेशा कहता हूँ कि किसी जानी पहचानी चीज की तलाश करने से अच्छा होता है किसी अंजानी और थल्चस्प चीज का मिल जाना समझे बच्चे आपने ये सुंगी होन खरीदा आज की राज जहास पर संगीत होगा हमें कहीं से बांसूरिया मिल सकती है ओ ये तो शांदार जगा है ओ क्या बात है देखो कितना शांदार लगेगा ना ये वो लड़की पता नह का हाथ चली गई और उसके साथ वो छोटा गंजा बच्चा भी बच्चा क्या उसके सिर पर एक तीर का निशान बना था इस कलाबाजी को एक बार करने की कोशिश करते हैं फिर देखेंगे लो इसे पकड़ो ज़रा ध्यान से देखना मैं कोशिश कर रही हूँ इसमें हसने की क्या बात है माफ करना बगर हसी तो आती है एंग तुम तो गए काम से ये खुदी सीखती रहेगी पहले मुझे तो सीखने दो फिर एंग को सिखाऊंगी मुझसे ये कलाबाजी हो क्यों नहीं रही है कोशिश करते रहो इस कलाबाजी के दोरान तुम्हें अपनी ताकत इस तरफ लगानी है देखा मैंने कहा था न इसके लिए अपना मूप बन करोगे या नहीं सच कहू कई बार तुम्हारी होशियारी से मेरा से दुखने लगता है अकर तुम्हें सब को चाता है तो इस कागस की जरूरत ही क्या है बताओ क्या ये मैंने क्या क्या आयंग मुझे इसके लिए माफ कर दो मुझसे बहुत बरी गलती हो गई मैं दुबारा कभी ऐसा नहीं करूँगी लो इसे तुम ही रख लो अब इस से मेरा कोई लेना देना नहीं है कोई बात नहीं कटा रहा मुमो से माफी मांगो, चोट तो इसे लगी है मुझे माफ कर दो मुमो और मुझे से भी माफी मांगो, मैं भी तुम से तंग आ गया तुम ठरा मुठ बंद रखोगे क्या जंगल में खोज मीं बंद कर दिनी चाहिए बंद करने की ज़रूरत नहीं, उन्होंने वाटर बेंडिंग सिखाने वाला कागस चुराया है न, तो ज़रूर वो पानी के आसपास होंगे श्श्श, मूँ मूँ, चुक्चाप सो क्यों नहीं जाते श्श्श, क्या हो रहा है, मिझसे बंद क्यों नहीं रहा है एक बार और कोशिश करूँ हाथों कटारा, अपना वजन यहां से बहा करो समझी नहीं, छोड़ तो मुझे मैं तुम्हें समुद्री डाकों से बचाओगा बस इतना बदादव वो कहां है, तुम्हें और तुम्हारे भाई को कुछ नहीं होगा नदी में कूट क्यों ने जाते समझने की कोशिश करो, मुझे अपनी खोई हुई इजद पाने के लिए उसे हासल करना यह होगा पतले में मैं तुम्हें कुछ ऐसा दे सकता हूँ जो तुमने खोया है मेरी मा का हार यह तुम्हें कहासल मिला मैंने इसे चुराया नहीं अगर तुम ऐसे समझ रही हो तो अब बोलो कहा है वो नहीं अब यह बकवास बंद करो चलो वो कागज मुझे दो पता नहीं इसकी कीमत क्या होगी नहीं बेश कीमती है है ना तुम मेरी मदद करो उसे ढूनने में जिसकी मुझे ज़रूत है तब ही मैं यह वापिस करूँगो और हम सब खुशी-खुशी घर जा सकते हैं जंगल में उस बच्चे की तलाश करो और यहीं आकर मिलो ठीक है वो गई कहां समझ नहीं आ रहा क्या हुआ कटारा वो कागज लेकर कहीं गायब हो गई है पहले से वो उस कागज की दिवानी थी देखना इसकी वज़े से हम मुसीबत में मैंने इसे पखल लिया चलो मुझे भी लेकर जाओ मुझसे डर गए हो क्या शाबाश एंग, सारी गल्टी मेरी है ऐसा मत काओ कटारा ये ठीक कह रही है लड़के को मेरे हिवाले कर दो कागज हमारे हिवाले करो क्या तुम सचमुच इस मनूस कागज के लिए अवतार को उसके हिवाले कर दोगे उसकी बात मत सुनो वो हमें आपस में लड़वाने की कोशिश कर रहा है क्या तुम्हारा दोस्त अवतार है? हाँ है इसे अगर तुम चोरी से बेचोगे तो कागस से भी ज्यादा बड़ी रकम हासिल करोगे मकवास बंद करो तुम वाटर बेंडर्स मनहूस हो हाँ सौका तुम अपना मुजरब बंदी रखो मैं कहता हूँ कि तुम्हें व्यापार की समझ नहीं है अरे जरा सोचो कि अगनी समराठ तुमको इस अवतार के बदले कितनी बड़ी रकम देंगे जिन्दगी भर एश करोगे तुम कागस अपने पास रखो अगर इस लड़के को बेचा तो हम माला माल हो जाएंगे तुम जिन्दगी भर इस गल्ती के लिए बचता होगे शुक्रिया मूमो अब मैं तुम्हें बहुत सारे सेप खिलाऊंगी रप्रुम्हें लफ जिन्दगा मूमा रbeiter सेपिल, जिन्दगी भर लाएंगे भर एक मैं अ तुम्हें झर्ली भर जऺवा हे हे हाह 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 हा एंग कहा हो तुम मेरे आवाद का पीछा करो कहा मुझे तो दिख नहीं रहे हो मैं यहां हूँ कोई बात नहीं मैं तुमे धुड़ लूँगा भागो कटारा तुम ठीक हो इस नाओ को पानी में उताने में मदद करो ताकि हम यहां से भाग सके कुछ गेंडे ही इसे हिला सकेंगे ठीक कहा कुछ गेंडे या फिर दो वाटर बेंडर्ज चलो जल्ली चलो तुम लोग लड़ने में इतने मश्गूल थे कि वो लोग तुम्हारी नाओ लेकर भाग गये चाचा कहानिया मत सुना यह साफ साफ बोलिए अरे यह सच ही तो है वो तो सच मुछ नाओ लेकर भाग गये रुतो वो मेरी नाओ है क्या हमारे पास कोई नाओ भी थी चाचा चलो भी सौका तुम नाओ को तेज नहीं चला सकते मुझे पता नहीं कैसे ये नाओ जलकभीले वालों ने थोड़ी बनाई है वा तुम तो पानी को लहरा रही हो तुम्हारी मदद की बिना ये नहीं हो सकता था तुम लोग एक दूसरे की तारीफ बन करो और मेरी मदद करो अज़ और मेरी मदद की तारी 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 बन करो अज़ पता बन करो फ़त दो रहार दोरे इं, बो देको! अब क्या करे तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है यहाँ जान मुसीबत में है और तुम सीटी बजा रहे हो हम नाओ को रोक सकते हैं एंग चलो मेरे साथ पानी को खीचो काम बन रहा है नाओ घूम रही है हम कर रहे हैं मगर एक और समस्या है पता था इस सीटी का इस्तरमाल होगा शुक्रिया आपा हाँ हम तुम्हारे शुक्र गुजार है मेरी नाओ राजकुमार जुको इस जटके से तुम कभी नहीं उबर पाओगे वो कमल वाली गोटी तो मेरे जीब में ही थी एंग मैं तुमसे माफी मांगना चाती हूँ तुम बिना सीखे इतनी अच्छी तरह से वाटर बेंडिंग कर रहे थे कि मुझे एक पल के लिए तुमसे सचमुच जलन होने लगी थी मुझे माफ कर दो कोई बात नहीं कटारा अब वैसे भी उस बेकार कागस की क्या जरूरत है क्या तुम्हें ऐसा लगता है ये तुम्हारे पास है पहले ये बताओ कि तुमने क्या सबक सीखा चोरी करना बुरी बात है पर चोरों से चोरी कर सकते हैं शबवाश कटारा पर चोरी कर सकते है जल भूमी अदनी वाह बहुत साल पहले चारो राश्टर आपस में शांती से रहती थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युट छेर दी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वगुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार धूर निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायो सिधिया अद्भूत थे फिर भी उसे जाना था कि उसने कितनी बड़ी जिम्मधारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है मुमू का है रुको मुमू अच्छा तुम्हे भी आजाद करता हूँ इसमें बहुत वक्त लग जाएगा काम बन गया यह अगनी देश के पिंडरे है लोई को देख कर पैचान सकते हो हमें जल्दी से सामान समिट कर निकलना चाहिए अँँँग इस बार उड़ना नहीं है क्या हमें उड़ना क्यों नहीं है जना सोचो राजकुमार जूका और अगनी देश के सिपाई हमेशा हमें पकड़ लेते हैं वज़े है आपा वो इतना बड़ा जो है क्या आपा इतना बड़ा तो नहीं है उसे कोई भी देख सकता है उसके सिर पर तीर का निशान जो है और वो इतना बड़ा और भीम का जो है सौका जल रहा है क्योंकि इसके माते पर निशान नहीं है मुझे पता है कि तुम सब उढ़ना चाहते हो लेकिन मेरा मन कहता है कि इस बार हमें पैदल जाना चाहिए तुम हमें हुकम मत दो मैं हुकम नहीं दे रहा हूँ, मैं तो सिर्फ सला दे रहा हूँ तुम हमें सला दे रहे हो, तुमें तो ठीक से बोलना भी नहीं आता मैं तुमसे उम्रों में बढ़ा हूँ, हिमती हूँ, इसलिए मैं सला दूँगा अगर कोई सला दे सकता है तो वो है एंग क्योंकि वो तो अफतार है तुम मजाग कर रही हो क्या वो तो एक छोटा बच्चा है यह ठीक कर रहा है लड़के हमीशा सला देने की कोशिश क्यों करते हैं क्या किसी लड़की से दोस्ती करने पर भी ऐसे ही रॉप जाड़ोगे मेरी भी एक दोस्त है किसी दिन तुमसे मिलवाऊंगा कौन है वो दादी मा मैं तो उससे मिल चुकी हूँ नहीं तुम नहीं जानती वो कोई और है देखो मेरा मन कहता है कि पैदल चले तो आसानी से छिप सकते हैं और समझदार इंसान अपने मन पर भरोसा करता है ठीक है आज हम सुर्फ तुम्हारी बात मानेंगे मेरे बड़े भाई शायद पैदल चलने में मज़ा आए हम ठक जाएंगे उड़ने वाले बैसे के बेना भला कोई कहीं जा सकता है पता नहीं आएंग तुम सौका के मन से ही पूछो ना उसके मन को सब पता रहता है हाँ हाँ हसलो हसलो मैं इस जोले को उठा कर तंग आ गया हूँ तुम्हें पता है ना किसने पैदल चलने को कहा है उसी से जोला उठवाओ तुम्हारा आइडिया अच्छा है तो सुनो सौका के मन क्या तुम यह हाँ हाँ मैं समझ गया देखो मैं भी धग गया हूँ लेकिन इस वक्त ज्यादा ज़रूरी है कि हम अगनी देश के लोगों से अपने आपको भागो हमें खेर लिया है साका तुम्हारे कपड़े अगर तुमने हमें जाने दिया तो हम तुम्हें माफ कर देंगे तुम क्या कह रहे हो यही एक रास्ता है अच्छा तो तुम हमें छोड़ दोगे बच्चे वास वक्ता यह तुमने किया कैसे मन की शक्ती से वो दीखो यह आया नीचे यह तो पेड़ों पर चड़े हैं उसे तो मैं मारने वाले था तो ठीक है अगली बार मार लेना यह क्या चला वारू मैं क्या करो बोलो कैसे हो तुमने तो पूरी फॉज को अकेले इतबा कर दिया दोस्त कैसी फॉज सिर्फ बीस ही लोग तो थे मेरा नाम है जैट और यह है मेरे आजादी के सिपाई यह है स्नियर्स लॉंग शॉट स्मेलर बी ड्यूक और पिप्स्क्वीक इतना अजीब नाम है क्या मतलब मेरा नाम अजीब है मेरा मतलब मजाकिया है जैट हमें बचाने के लिए शुक्रिया अच्छा हुआ तुम वक्त पर आ गए शुक्रिया तो मुझे कहना चाहिए सुबा से हम इन सपाईयों पर छिप के हमला करना चाहते थे हमें बस उनका ध्यान बटाना था और तुम सब ने वो काम कर दिया हम किसी के मन के गुलाम थे ऐसा करोगे तुम मारे जाओगे हे जैट इन तंकियों में धमागा करने वाली चीजे भरी है अरे वा कमाल कर दिया और इसमें सच मुझकी खाने वाली चीजें भरी है देखो तरह संभाल कर ध्यान रखना दोनों को मिलाना मत चलो हमें सामान को अपने अड़े पर चपाले तुमारी कोई खुफिया जगे भ होगा अंक तुम मैं अपने अप चार जाओगा मुझे कस के पकड़ों कठारा अज़ा जगे है ये तो बहुत खुबसूरत है हाँ मैं जानता हूँ मगर अगनी देश के लोग इसे ढून नहीं पाएंगे ये खास है वैसे वो तुम्हें ढूनने के पूरी कोशिश करेंगे है न जट ऐसा कभी नहीं होगा स्मेलर भी पर अगनी देश के लोग तुम्हें क्यों ढून रहे है शायद इसलिए क्योंकि मैं उनको काफे तंक कर रहा हूँ देखो कुछ समय पहले उन्होंने भूमी राज्य के एक हिस्से पर कबजा कर लिया था इसलिए हम उनके सिपाईयों पर हमला करते हैं उनकी रसद लूट लेते हैं और भी कई तरह की गड़बड़ी करते हैं एक दिन हम अगनी देश के लोगों को यहां से बाहर खड़ेड कर अपने शहर को आसाथ करेंगे तुम लोग सच मुच बहुत हिम्मती हो उनसे छिपका रहने वाले लड़के को तुम हिम्मती कह रही हो मेरे भाई की बातों पर ध्यान मत दो नहीं कोई बात नहीं आज ये काफी परिशान लग रहा है क्या तुम सब यहां पर रहते हो सही पैचाना लॉंग शोट वहां रहता है उसका शहर अगनीदेश के लोगों ने जला दिया था ड्यूक तो हमारा खाना चुराने आया था उसका तो शायद कभी कोई घर था ही नहीं तुम्हारे साथ क्या हुआ अगनीदेश के लोगों ने मेरे माबाप को मार डाला मैं उस वक्त सिर्फ आट साल का था तो आज हम अगनीदेश के लोगों को एक और बड़ा जटका देने वाले हैं मुझे उस सिपाही का चेहरा देखके बहुत मज़ा आया जिसका हेल में ट्यूक ने गिरा दिया था और एक जंगली बंदर के तरह उसकी सवारी करने लगा देखो अगनीदेश के लोगों को लगता है कि जंगल में पेड़ पर रहने वाले दो बच्चों से डरने की कोई ज़रूरत नहीं शायद वो सही है या तो फिर उनकी पाथ पूरी तरह गलत है बहुत अच्छे जट क्या भाषन था शुक्रिया वैसे मैं आज आएंग और तुमसे बहुत प्रभावित हो गया हूँ तुम लोगों ने सच मुझ बहुत ही अच्छे करतब देखा है हाँ आएंग तो अनुका है ही वो तो अवतार है पर मुझे बहुत कुछ सीखना है अवतार हाँ वा बहुत अच्छे शुक्रिया जट शायद तुम लोग हमारी लड़ाई में बहुत मदद कर सकते हो मगर हमें तो आज रात को ही निकलना है सौकाम मजाक मत करो मुझे कल के अभियान में तुम्हारी सक्थ जरूरत है कैसा अभियान यह क्या कर रहे हो शुच्छ इससे कमपन का पता चल जाता है तो कुछ पता चला है अभी तक तो कुछ नहीं जरा रुखो लगता है कोई आ रहा है अच्छा कितने लोग है लगता है सिर्फ एक ही है सुनो सौका हथियार तैयार रखो रुको गलत अंदाजा ये तो एक बुड़ा आदमी है तुम यहाँ इस जंगल में क्या कर रहे हो बुढ़े माव कर दीजे मालिक मैं एक मुसाफिर हूँ क्या तुम्हें शेहर तबा करना अच्छा लगता है क्या तुम्हें परिवार तबा करना अच्छा लगता है मुझे जाने दीजिए माफ कर दीजिए क्या अगनी देश के लोग ऐसी दया करते हैं क्या वो लोगों को छोड़ देते हैं जैट ये तो सिर्फ एक बुढ़ा आदमी है ये अगनी देश से आया है मगर ये किसी का बुरा नहीं कर रहा है भोल गये अगनी देश के लोगों ने ही तुम्हारी मा को मारा था जंक कमकसत कभी मत भूलो देखो हमें क्या मिला है जैट ये कुछ ठीक नहीं लग रहा है यही क करना चाहिए चलो अब चले यहां से चलो सौका सौका देखो ड्यूक ने मुझे क्या दिया चोड़ो सौका जैट लॉटा क्या हाँ वो लॉटा आया है पर हम निकलने वाले हैं क्या पर मैंने उसके लिए ये टूपी बना आई तुम्हारा दोस जैट बेरहम है क्या कहा वो ऐसा नहीं है हाँ यही सच है कटारा उसने कुछ ने किया होगा दरसल उसके जीने का तरीका जरा अलग है उसने उस बेकसूर बुढ़े को मारा और लूट लिया पहले मैं जैट की बात भी सुनना चाहूंगी तुमने उन् वर था सौका यह देखा इस चाकू में जहर रखने के जगा है मुझे मारने के लिए उसे भेजा गया था तुमने मेरी जिंदगी बचाई है सौका मुझे पता था कोई बात जरूर होगी मुझे तो कोई चाकू नहीं दिखा था वो इसलिए क्योंकि वो चाकू छेपा रहा जाते हैं अगर तुम लोग अपनी वाटर बेंडिंग से उस तालाब को भर दो तो हम आग का मुकाबला कर सकते हैं अगर तुम अभी चले जाओगे तो वो लोग पूरी घाटी को जला के राख कर देंगे हम इस वक्त यहां से नहीं जा सकते सौका हमें जेट की मदद करनी चाहिए देखो कटारा जेट धोके बाज हम उस पर भरुसा नहीं कर सकते अब मैं समझ गई वो तुम से ज्यादा बहादूर और अच्छा योद्धा है इसलिए तुम उसे जलते हो कटारा में जेट से बिल कि चलो चले तुम सब सुनो जब तक मैं इशारा नहीं करूँगा तुम लोग बांद को मत उड़ाना अगर ताला पुरा नहीं भरा तो अगनी देश के लोग बच जाएंगे पर शहर के लोगों का क्या होगा वो सब तुम मारे जाएंगे देखो ड्यूक अगनी देश के लोगों से इस इलाके को बचाना है तो ये सब करना ही होगा और सब याद रखना कि बिना मेरे इशारे के बांद को उड़ा मत देना तुम यहां क्या कर रहे हो चोटी वाल सौका अच्छा ही हुआ तुमने हमारी सारी बाते सुन ली अच्छा तो तुम भूमी राजर के लोगों का शहर बरबात करना चाते हो हम तो बस इस घाटी को अगनी देश से आजाद कराना चाते हैं मगर वहां कितने लोग रहते हैं माबाप और बच्चे हैं उनका क्या होगा कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पढ़ता ही है दोस्त तुमने आंग और कटारा से जंगल की आग के बारे में जूट बोला क्योंकि वो इस जंग के मकसद को समझ नहीं रहे थे इसे घुमाने ले जाओ यहां से बहुत दूर तुम ऐसा नहीं कर सकते मैं कर सकता हूँ सौका अगनी देश पर जीत पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ जैग सौका की अजीब बरताव का मुझे अफसोस है नहीं कोई बात नहीं उसने मुझसे माफी मांग ली है क्या सौका और माफी हाँ मुझे भी हैरत हुई मुझे लगा कि शायद तुमने और एंग ने उसे समझाया होगा हाँ समझाया था मुझे लगता है कि उसे तुम्हारी बात समझ में आ गई होगी खेर वो इस वक्त पेप स्क्वीक और स्मेलर भी के साथ एक ज़रूरी काम करने गया है अच्छा हुआ उसका गुसा ठंडा हो गया, कई बार उसे समझाना मुश्किल होता है ये लो, हम पहुँच गए इन गठों से नीचे का पानी उपर आने की कोशिश कर रहा है इसमें तुम मदद कर सकते हो पर मैंने कभी छिपे हुए पानी पर बेंडिंग आजमाया नहीं पता नहीं मैं कर पाऊंगी या नहीं कटारा, तुम ये कर सकती हो और मेरा क्या? अवतार के लिए तो कुछ भी नामुम्किन नहीं होता अरे वाह काम बन गया नदी का पानी तालाब में जमा हो जाएगा बस कुछ भवारे और चलाओ और तालाब पुरा भर जाएगा देखो वो रहे कुछ और गड़े तुम लोग काम जारी रखो तब तक मैं तालाब के पास जाकर काम निप्टाता हूँ काम होने पर हम वहीं मिलेंगे नहीं, दरसल वहां मताना अपने अड़े पर चले जाना वहीं मिलेंगे बस बहुत हो गया, मुझे लगता इतना काफी है चलो तालाब के पास चलकर जेट से मिलेंगे पर उसने तो कहा था कि खुफिया जगे पर मिलेंगे हाँ, मुझे मालम है, पर मुझे जाकर तालाब देखना है चलो, चल दी आगे भड़ो आखिर तुम कुछ करते क्यों नहीं, जब तुम जानते हो कि जेट पूरा शेहर तबा करने वाला है मेरी बाद सुनो सौका, जेट हमारा नेता है वो जो कहेगा हम भही करेंगे, चाहे वो सही हो या खलत अगर वो ऐसा इंसान है, तो उसे सबक सिखाना होगा रोको मुझे लगता है शायद अब तुम लोग मुझसे मुकाबला नहीं कर पाऊगे सुनो स्मेलर भी, क्या तुम थोड़ी सी लीची खाऊगे वो कर क्या रहे है, ये लाल टंकिया तो उसे अगनी देश से मिली है पर उन्हें इन सब की क्या जरूरत है क्योंकि जेट बांद को उड़ाने वाला है क्या, पर ऐसा करने पर शहर तबाह हो जाएगा, जेट ऐसा नहीं कर सकता मुझे उसे रोकना होगा जेट ऐसा नहीं कर सकता हाँ, मैं कर सकता हूँ जेट, आखिर क्यों? कटारा, अगर तुम ठीक से सोचो तो तुम भी ऐसा ही करोगी जरा सोचो अगनी देश वालों ने तुमको अपनी मा से जुदा कर दिया हम नहीं चाहते कि वो तबाही का सिलसिला जारी रखे मगर ये तो इसका इलाज नहीं है, जेट आखिर तुम मेरी बात समझती क्यों नहीं, कटारा मुझे लगा था तुम्हारा भाई समझ जाएगा, मगर वो कहा है, सौका? कटारा मैं जा रहा हूँ बान को बचाने तुम कहीं नहीं चाओगे, तुम्हारी छडी मेरे पास है मैं तुमसे नहीं लड़ना चाहता, जेट अगर छडी चाहिए तो लड़ाई का नहीं होगी अऑे पाल, तुम मैं लड़ हुआ no अगर तुम्हारी जा युम्हारी दाहिए पास है वहाय करू inquiry कर दूछ! झाल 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 क्यों जेट यकीन नहीं होता मैंने तुम पर भरोसा किया तुम ने मुझसे जूट कहा तुम दोके बाज हो बेरहम हो ये क्या कर रहे हो तुमने बहुत देर कर दी सौका अभी भी वहाँ पर है शायद वही कुछ करें सौका मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारी बात पर भरोसा नहीं किया कुछ करो नहीं सौका ने बहुत देर कर दी कितने लोग मारी जाएंगे तुम इसके जिम्मदार हो यह हमारे जीत है कटारा याद रखना अगनी देश खत्म हो गया अब घाटी को कुछ नहीं होगा सब लोग सुरक्षित हैं तुम्हें छोड़ कर सौका मैंने गाउवालों को सही वक्त पर तुम्हारी योजना के बारे में बताया क्या पहले तो उनको मुझे पर भरुसा नहीं हुआ अगनी देश के सिपाईयों को लगा कि मैं एक जासूस हूँ मगर एक आदमी ने मुझे बचाया वो बुड़ा जिस पर तुमने हमला किया था उसने उनको बताय कि मैं एक जासूस नहीं हूँ और सबने वक्त पर गाउँ खाली कर दिया मेली गुलिया सौका ये तुमने क्या किया हम इस घाटी को आजाद करा सकते थे कौन आजाद होता आखिर सब लोग तो मर ही जाते धोके बाद धोके बाद तुम हो तुमने मासूम लोगों की हिफाज़द करना बंच जो कर दिया है कटारा मुझे छोड़कर मत जा मेरी मदद करो मैं जा रही हूँ जेट येप येप हमने सोचा तुम बांध की तरफ जा रहे हो तुम शेर की तरफ कैसे चले गए मैं बताओ इसकी मन ने कहा होगा कई बार मेरा मन सही बात बताता है सौका शायद हम गलत रास्ते पर जा रहे हैं वैसे कभी वो गलत भी हो सकता है जाल जल, भूमी, अगनी, वायो बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शांती से रहती थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेर दी केवल अफतार चारो तक्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वो गुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफतार धून निकाला अग नामका एक एरवेंडर हाला कि उसकी वायू सिद्धिया अध्वो थे फिर भी उसे जाना था कि उसमेर कितनी बड़ी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है तुम तिरपाल को भूल रहे हो हाँ, सही का सौका, तुम्हें तिरपाल को टेंट के ऊपर रखना है ताकि जब बारिश आये तो हम भीगे नहीं वैसे बात तो तुमने सही कई है बगर बारिश होने का कोई नामो निशान नहीं है सर्दी से बचने के लिए तिरपाल बहुत काम आएगी पर अगर बारिश हुई तो अगर नहीं हुई तो मेरी इतनी सारी महनत बेकार हो जाएगी तुम खुद बेकार हो कटारा तुम चुप चाप लकडियां जमा करो ना दूसरों के काम में इस तरह दखल देना बंद करो ठीक है लेकिन तुम पच्टाओगे देख लेना ठीक है अगर तुमें कुछ नहीं करना है तो मत करो ठीक है मैं सब के लिए खाना ले आया आग लगाने का इंतिजाम कहा है और यह सब क्या हो रहा है उससे पूछो जिसे हर काम के बारे में सब कुछ पता है अच्छा तो फिक तुमें किसी काम के बारे में अभी बताती हूं कुछ नहीं पता बस बस अब मेरी बात सुनो गुस्चे से समस्य खतम नहीं होती काम से होती हैं तुम लोग अपने काम बदल लो अच्छी बात है तो देखा जग्रा खतम समझोता हो गया यही सब तो अफतार का काम होता है समझा करो मौमो ऐसा है करना होगा आपके पांच पेट है यह देखो दोस्तो यही है वो सीमा यह तो सबसे खुबसूरत नजारा है मुझे तो बिलकुल अच्छा नहीं लगा तुम इससे कैसे प्रभावित नहीं हुए सौका तुम्हें पता भी है कि यह दुनिया की सबसे याकीन करो वो बहुत ही अच्छा है वो एक अर्थ बेंडर है और उसके बिना कोई घाती पार नहीं कर सकता वो मेरे आदिवासी साथियों को घाती पार कराने वाला है मैं समझ गया कि तुम्हें भी पार करना है अगर तुम्हारा घर अगनी देश वालों ने तबाह कर दिय नहीं ये सब तो जैन ट्राइब डल के सदस्य हैं सौ सालों से इनके और हमारे बीच दुश्मनी चली आ रही है एजैंक्स ये जगह मैंने अपने साथियों के लिए तैक कर रखी है तुम लोग यहां नहीं आ सकते तो कहा है तुम्हारे गैंजिन साथी क्या अभी तक वो त जाम करने मुझे बेजा है मुझे नहीं लगता घाटी में कोई नियम चलता है वो तो लगेगा ही तुम लोगों से और उमीद ही क्या की जा सकती है बिना किसी तैयारी के सफर करने वाले ना समझ लोग हो तुम क्या कहा ना समझ तो तुम हो महाफ करना तुमको इंतजार करना पड़ा कौन ये घाटी पहले पार करना चाहेगा मुझे लगता है ये लोग जाएंगे मैं यहाँ पहले आया था मेरे साथी बस आते ही होंगे जो लोग आये ही नहीं उन्हें कैसे ले जाओं अब तो तुम लोग कल ही घाटी पार करना समझे रुको वो लोग आ गए तुमको इन लोगों को सबसे पहले घाटी पार नहीं करानी चाहिए हम भी गाउं से निकाले गए लोग हैं और हमारे जुन में बीमार लोग हैं जिनको आसरा चाहिए अब मैं तो उसे हमारे यहां भी बूरे लोग हैं जो ठक चुके हैं बीमार लोगों की बारी बूरों से भी पहले आती है अगर तुम जैंग लोगों का बरताव अच्छा होता तो शायद तुम्हारे लोग इस तरह बीमार नहीं पड़ते और अगर तुम गैंजिन्स लोग साप सुतरे नहीं होते तो इतने साल जीने की जरूती नहीं पड़ती चलो एंग, देखे तुम इन लोगों की बीच समझाता करा सकते हो या नहीं मुझे नहीं रखता, ये कोई आम जगड़ा थोड़ी है ये लोग तो पिछले सौ सालों से जगड़ते आ रहे हैं सुनो तुम सब, ये मेरा दोस्त अफ्तार है अगर तुम लोग इसकी बात सुनो तो ये तुम्हारी बीच कोई ऐसा समझाता करा सकता है जो तुम सब को मंजूर हो क्यों न तुम लोगे जुन बना लो और एक साथ घाटी पार कर लो बिल्कुल भी नहीं, इससे तो अच्छा होगा कि हम अगनी देश के हमलावरों के हाथ हो मारे जाएं हम इन चोरों के साथ हर्गिस नहीं जाएंगे और हम भी इन बेवकूफों के साथ बिल्कुल नहीं जाएंगे बेवकूफ अब नहीं तुम हो अब मेरी बात सुनो तुम लोगे एक साथ ठाटी पार करोगे और तुम्हारे बुड़े बिमार साथ ही आपा के साथ बोलो यह बात मन्जूर है माफ करना आपा इस बार तुम्हें अकेले जाना होगा सुनो इन लोगों के बीच में समझाता कराना बहुत मुश्किल है क्या तुम्हें लगता है हमें इनके बीच में पढ़ना चाहिए बात तो सही है पर तुम्हें याद है ये मेरा फर्ज है सौका ये अवतार है सौका और अवतार ही लोगों की बीच अमन कायम करता है मुझे लगता है कि ये घाटी हमें पैदल ही पार करनी होगी तो अब मेरी बात ध्यान से सुनो घाटी में खाने पिने की चीजें ले जाना मना है तुम लोग एक दिन भी पिना खाये पिए नहीं रह सकते बोलो भूखे रहना है या मरना है दस मिनट में हम सफर शुरू करेंगे जो कुछ तुम्हारे पास है खा लो वरना यहीं चोड़ना पड़ेगा आपाप सब को हिफाज़त से वहाँ पहुँचा देगा वही मुलाकात हो गया आपा यप यप वा क्या बेंडिंग है ये सिर्फ बेंडिंग नहीं है इसमें जिन्दगी भर का तजुर्बा शामिल है तुम लोग सोच रहे होगे कि ये घाटियां कैसे बनी विशेशग्यों का कहना है कि ये घाटियां धर्ती के प्रेतों ने बनाई है उन आत्माओं ने जो यहां के किसानों से इस बात पर नाराज थी कि उन्हें बली नहीं जड़ाई गई लगता है आत्माओं अभी तक नाराज है तुम लोग बली की तयारी के साथ आये हो सब लोग दीवार से दूर खड़े हो जाओ ये क्यों क्या आपने ये लोग अगनी देश के लोगों से बचने के लिए जा रहे हैं हमें ध्यान रखना है कि कोई इनका पीछा न करे अब हमें कुछ नहीं होगा हमें उनकी मदक करनी चाहिए अब कोई मेरी मदक करो वो क्या था गाटी का कीड़ा यहां बहुत सारे कीड़े रहते हैं लगता है आपका हाथ तूट गया है इसके बिना मैं अर्थ बेंडिंग नहीं कर पाऊंगा मतलब ये कि के हम इस गाटी में फस गए हैं इन्होंने खाना लाने से इसलिए मना किया था ताकि हमें खतरना कीड़ों का मुकाबला ना करना पड़े यही जैंग लोग हैं जो यहां पर खाना लेकर आये हैं इन्हें मना कर दिया था उसके बावजूद भी क्या अरे तुम लोग तो बिना खाने के एक दिन भी जिन्दा नहीं रह सकते तुम लोग भी तो खाना लेकर आये हो तुम्हारी वज़े से फस गए न यहीं पर, अब यहीं मरेंगे हम सब यह सब तुम लोगों की वज़े से हुआ है देखिए, हमें मिल जुल के रहना होगा अब मैं इन लोगों के साथ एक कदम भी नहीं जा सकती और मैं कौन सा इनके साथ जाना चाहता हूँ अब हम क्या करें मैं लाजार हूँ, वरना मैं तुम लोगों को पार करा देता मैं यहाँ पर मरना नहीं चाहता हम लोगों को इसी तरह चलते रहना पड़ेगा देखा, तुम लोगों की वज़े से हमारी जान यहां खत्रे में पड़ गई बिल्कुल, और तुम लोगों को इल्जाम लगाने के लावा आता ही क्या है यह जो कुछ हो रहा हूँ मत करो, मैंने सुचा आप लोग मिल जुल कर रहेंगे पर शायद यह मुम्किन नहीं है हमपड जाएंगे गांजिन लोग इस तरफ जाएं और जैंग लोग इस तरफ हम अलग-अलग रास्तो पर जाएंगे सौका, तुम जैंग लोगों के साथ जाओ और कटारा तुम गांजिन के साथ जाओ, ये पता लग हूँ कि वो और दूसरे से नफरत क्यों करते है तो तुम लोग तंबू में तिरपाल नहीं लगाओगे क्यों लगाएं क्या बारिश का मौसम है सही बात है हम लोग तिरपाल को कंबल की तरह इस्तेमाल करेंगे इनकी बात तो मानने ही पड़ेगी क्या सचमच बारिश हो सकती है नहीं मगड़ सावधान रहने में कोई बुरह ही नहीं है तुम थोड़ी ब्रेट खाओगी कटैरा अच्छा तो आप लोग खाना लेकर चले थे नादान मत बनो तुमको क्या लगता है वो चोर लोग एक दिन भी बिना खाने के रह सकते हैं फिर मैं अपने लोगों को भुका क्यूं मारता इसलिए हम सब भी लिया आया अपना खाना सब लोग खा रहे हैं तो मैं भी खा लेती हूँ तो आप सब जैंग की लोगों से इतनी नफरत क्यों करते हैं तुम बहुत हुशारो लड़की कठारा मुझे लगता है कि तुम्हें हमारे इध्यास की कहानी सुननी है हमारी जन्जाती के पुर्खे थे जिन बे जो एक अर्थ बेंडर योद्धा थे उनको एक खास जिम्मेदारी दी गई थी पश्चिम के दर्वादे तक पहुचाने की जिम्मेदारी पूरब से उस गोले को पश्चिम में ले जाना सूरज के उबने और डूबने का संकेत होता था ये हमारी जन्जाती की प्राचीन पर हमपरा थी मगर जैसे ही दर्वादे तक पहुचे जिन बे पर जेन लोगों ने एक हमला कर दिया उसका नाम था वे जिन वो हमारे पवित्र गोले को छीटना चाता था तो उस कायर वे जिन ने हमारे जिन वे को गिरा दिया और हमारे पवित्र गोले को चुरा दिया हमारे लोग इस बात को कभी नहीं भूल पाए जैंग लोग बहुती धोके बाज होते हैं कुछ खाना चाहोगे हाँ जरूर तुम सोच रहे होगे कि हमने अपने खाने की वज़े से इतने सारे लोगों की जान खत्रे में डाल दी बोलो सही पैचाना गैंजिन सोचते हैं कि हम लोग बुरे हैं उनको लगा के हम तो खाना जरूर लाएंगे इसलिए वो लोग भी ले आ हमारे एक पुर्खे वेई जिन पश्चमी दर्वाजे से जब गाउं की तरफ वापस आ रहे थे तभी उन्हें दूर कोई दिखाई दिया वो गैन जिन जन जाती का एक आदमी था जिन वेई जो जमीन पर विहोश पड़ा था हमारे वेई जिन उसकी मदद करने के लिए रुख गए जिन वेई उस पवित्र गोले को पहुचाने के लिए जा रहा था वो उसकी जन जाती की मुक्ती का एक तरीका था वेई जिन ने उस घायल आदमी के गाउं पर मरहम लगाने की कोशिश की मगर जिन वे ने कहा कि इस गोले को उसके साथ को तक पहुचा दिया जाए वो ज़ादा जरूरी है वे जिन ने वचन दिया कि वो एक काम जरूर करेंगे और वो चल पड़े मगर जैसे ही वे जिन ने उस पवितर गोले को लोटाने के लिए गैंजिन लोगों के गाओं में कदम रखा उन्हें गिरफतार कर लिया गया इस काम में मदद करने के लिए उनका शुक्र गुजार होने की वजाए उनको पीस साल की सजा दे दी गई हम जैंग लोग इस जल्म को कभी नहीं भूलेंगे यह तो बहुत बुरा हुआ लीजी आप यह खाएंगे उन लोगों ने आग जलाई होगे और कहानिया सुना कर हसी मजाग चल रहा होगा है ना मोमो कोई बात नहीं मोमो हम जल्डी निकल जाएंगे उसके बाद मैं तुम्हें बहुत सारी लीची दूँगा नहीं मैं लीची खाऊंगा हम अकेले हैं अब हम सब का क्या होगा मैं चाहता था इनका जगरा खत्म हो मगर यह तो ना मुमकिन है फिलहाल तो हमें जल्दी यहां से निकलने पर ध्यान देना चाहिए मुझे नहीं लगता कि यह दोनों कोई अलग अलग बाते हैं रास्ता साफ है हम यहां से जल्द निकल जाएंगे कटारा सौका क्या यह लोग घाटी पार करने तक एक दूसरे का साथ देंगे मुझे नहीं लगता हैंग जाएंग के लोगो को गैंजिन से बहुत नफरत है उन्होंने जिनवे पर हमला करके उनका पवित्र गोला चुरा लिया यह क्या कह रही हो हां अखिर तुम क्या कह रह वो तो उसे लेकर उस गाँ तक पहुचा था और गैंजिन के लोगों ने उसे कैद कर लिया वो लोग अच्छा जूट बोल देते हैं अच्छा आता मैं समझ गया अब मुझे मदद चाहिए सब लोगों को घाटी की दिवार के पास जमा कर लो सुनो सुनो हम जितनी जल्दी यहां से निकलेंगे उतनी जल्दी ही हम खाना खा पाएंगे इसलिए मिलके काम करो और इस पहार को पार करने का तरीका निकालो वैसे जैंग लोग अपने मनूस नाखूनों के जरीए आसानी से इसे पार कर सकते हैं नहीं, मुझे लगता है ग्यान जिन लोगों ने तो पिछले 20 सालों से नाखून काटे ही नहीं हैं, वो लोग ये काम कर सकते हैं क्या कहा, चोर कहीं के? तुम्हारी इतनी हिम्मत, हमें चोर कहने मुझे बताना होगा, कि एक दूसरे को भला बुरा कहने से कुछ नहीं होगा अवतार ठीक ही कह रहा है हाँ, बिल्कुल ठीक भला बुरा कहने से हमारी समस्याएं नहीं सुल जाएंगी तो कुछ करना पड़ेगा आज तो जंग हो जाए और फैसला हो जाए कि कौन जीता कौन हारा मैं तो ये कह रहा हूँ कि लटने से अचा है एक दूसरे को भला बुरा कहो क्या ये खाना है आप सब यहाँ खाना लेकर आए थे आप सब की वज़े से हम सब की जान खत्रे में पड़ गई है क्या एक दिन भूके नहीं रह सकते थे आप सब को शेर मानी चाहिए बहुत भूक लगी है क्या मैं वो खा सकता हूँ अब क्या होगा इन भेयानर कीडों का कैसे मुकाबला करेंगे इनसे निपटना ना मुंकिन है वो लोग मुझे खाने के लिए आ रहे हैं उन्होंने मेरा खून चक लिया है इसने वो दोबार लोटे हैं सौका रुको हमें इन सब जगडों में नहीं पड़ना चाहिए यहां से जिंदा निकलने की कोशिश करनी चाहिए तुमने सही का उन्होंने मुझे खाना खिला इसलिए मैंने उनका साथ दिया हाँ हाँ हुप वाँ! सब लोग येसा मैं कर रहा हूँ ऐसा ही करो अब आओ मेरे साथ यहां से जल्दी निकल जाएंगे सब लोग उतर जाओ मैंने तो सोचा ही नहीं ताके ग्यान जिन भी ये काम कर सकते हैं मैंने भी नहीं सोचा था कि तुम जैंग लोग एक ही बार में मदद करने को तयार हो जाओगे लगता है हम लोग एक दूसरे से इतने अलग नहीं है लेकिन हम इत्यास को भुला तो नहीं सकते ना तुम लोग चोर हो तुमने जिन वे से हमारा पवित्र गोला चुरा लिया था तुम लोग क्रूर हो तुमने हमारे वे जिन को बिना बजे 20 साल कैद में रखा था एक सेकिंड रुको जिन वे वे जिन मैं तो इन लोगों को जानता हूँ हाँ हाँ हम सब जानते हैं इन लोगों को नहीं मैं सच मुझे जानता हूँ मैंने इन देखा नहीं है तुम लोग तो जानते हो मेरी उम्रे 112 साल की है सौ साल पहले जब ये सब हो रहा था मैं वही पर था मुझे लगता है जो उस दिन हुआ उसके बारे में सब को गलत बाते पता है सबसे पहले तो जिनवे और वेजन दुश्मन नहीं थे वो भाई थे जुडवा भाई और वो आठ साल के थे और सबसे खास बात वो लोगे खेल खेल रहे थे और आप जिस पवित्र गोले की बात कर रहे हो वो महस गेंद थी और पूर्बी और पश्चिमी दर्वाजे की जो बात है ना वो बस खेल का हिस्सा था जिन वे के पास गेंदाई और वो उसको लेकर एक तरफ बढ़े मगर पैर पिसला और वो गिर पढ़े वे जिन ने गेंद को चुराई नहीं बल्कि उससे ली और दूसरी तरफ दोड़ने लगे मगर वो लखिर के उस तरफ चले गया इसलिए नियम के मताबग उने साजा मिली 20 सार की नहीं बल्कि सिर्फ 2 मिनिट के लिए ना तो कोई चोरी हुई और ना ही किसी को जेल में डाला गया वो बस एक खेल था और हमने जिस पवितर गोले की कहानी सुनी क्या वो कभी था ही नहीं नहीं वो सिर्फ एक गेंद थी और हमारी मुक्ती का अनुष्ठान कैसे होता था मुक्ती बस उस खेल का नाम था जैसे ही किसी को गेंद मिलती वो उसे एक तरफ डाल देता और सब लोग चिलाते मुक्ती मेरी बात पर यकीन करो वेजन बहुत अच्छा था और जिन में भी बहुत अच्छा था दोनों एक दुसरे की बहुत इज़त करते थे और अपने मद्भेदों को मिटा कर मिल जूल कर खेलते थे चलो हम अपनी पुरानी रंजिश को भुला दे और कल की सोचे कैसे हो आपा तुम्हें मेरी याद आई हम आपके बहुत शुक्र गुजार हैं अवतार मैंने तो बस कोशिश की थी चलो हम भूमिराजी तक मिल जूल कर एक जनजाती बन कर चलें मैं भी चलूंगा मैं इस जगह से तंग आ जुका हूँ अच्छा है कि तुम जिनवे और वीजिन को जानते थे क्या तो मैं समझ में नहीं आया कि मैं जूट बोल रहा था मैंने जूटी काहानी सुनाई यह नहीं हो सकता थमने बहुत गलत किया मुझे बहुत भूक लगी है कुछ खाने को मिलेगा क्या कुछ खाने को प्रीजिवे सकतला थे जल, भूमी, अगनी, बाई, बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शांती से रहते थे, फिर सब कुछ पदल गया, जब अगनी देश ने युच छेर पी, केवल अवतार चारो तक्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था, लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी, तभी वगुन हो गया, सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ्तार धोन निकाला, आइंग नाम का एक एरवेंडर, हाला कि उसकी वायों सिधियां अध्भूत थे, फिर भी उसे जानना था कि उसमेर कितनी बरी जिम्मदारी है, पर मुझे विश्वास है कि आइ दुनिया को बचा सकता है हमें तुमारी जरूरत हैं और मुझे तुमारी सबर के दोस्तों याज़ो तुम गाय प्यू हो गये थे मैं नहीं हुआ था हमें तुमारी जरूरत हैं क्या हो रहा है हम लोग फिर से पकड़े गएं क्या नहीं मैंने बुरा सपना देखा सोजाओ हाँ तुमारे बोलने की जरूरत नहीं है तुम ठीक तो हो नायंग मैं ठीक हो आजकल तुम्हें बहुत बुरी बुरी सपने आ रहे हैं क्या देखा सपने में? मुझे बस आराम की जरूरत है मैं अपने सपने के बारे में बताओं खेर जाने दो मैं बताना भी नहीं चाहता देखो आसमान कितना साफ है आज हम आसानी से उड़ पाएंगे हमें सबसे पहले उड़ कर बाजार जाना होगा क्योंकि खाना खतम हो गया है रुको दोस्तों मैंने सपने में देखा था कि बाजार नहीं जाना चाहिए क्यों क्या हुआ सपने में? खाने की चीज़े लोगों को खा रही थी और मोमो मुझे कुछ बाते बता रहा था तुमने मुझे बहुत अजीब बाते बताई आंधी आने वाली है बहुत बड़ी आंधी आपका तो दिमाग फिर गया चाचा मौसम इतना साफ है एक भी बादल नजर नहीं आ रहा है उत्तर से एक तूफान इस तरफ बढ़ रहा है मेरी मानो तो दक्षिन पश्चिम की तरफ बढ़ जाओ हमें पता है कि आफ़तार उत्तर की तरफ जा रहा है हम भी उसी तरफ जाएंगे राज कुमार पहले अपने लोगों की सलामती पर ध्यान दो उनकी सलामती इतनी जरूरी नहीं है क्यूंकि मेरे खयाल से अफ़तार को खोजना इस वक्त किसी की भी सलामती से ज्यादा जरूरी है उसका मतलब ये नहीं था दरअसल वो ठक गया है अरे अच्छा तो है सोच का रही हो मैं कह रही हूँ ना मुझे नहीं लगता इसमें से अजीब आवाजे आ रही है ये इसके रस की आवाज है इस आवाज का मतलब है कि ये पक गया है समझी शायद ये ठीक कह रही है कि आवाज का मतलब ये पक गया है खेर हमारे पास तो पैसे भी नहीं है खाना भी खतम और पैसे भी खतम अब हम क्या करेंगे तुम कोई नौकरी ढूंडो समझे हमें समुद्र में नहीं जाना चाहिए देखो बाद में मशलिया पकड़ लेना एक भयंकर तुफान आने वाला है तुम तो पागल हो गई हो अरे इतना अच्छा मौसम है न हवा है न बादल बे मतलब बातें मत बनाओ लगता है मैं किसी के घर में पना लेनी होगी मजाग कर रहे हो कौन पना देगा हमें मेरे जोड बता रहे हैं कि तुफान आने वाला है और वो भी खतरनाक तुम्हारे जोड जादा सही है या मेरा दिमाग फिर तो तुम किसी और को खोजो क्योंकि मैं तुम्हारे साथ नहीं आने वाली ठीक है तो मैं एक नया नौका ढून लेता हूँ जिसे मैं तुमसे दुगनी तनखा दूँगा ठीक है मैं चलता हूँ तुम्हें नौकरी मिल गई देखा मुझे काम मिल गया मुझे दुगनी तनखा देंगे दुगनी? ये बकवास बात किसने कही? लगता है तुम्हारे अंकल ने तुफान के बारे में सही कहा था अब जाकर माने एक बात सुन लो तुम इज़द करना सीखो वरना मुझे सिखानी पड़ेगी तुम खुद किसी की इज़द करना जानते हो क्या? जिस तरह से तुम यहां सभी से बात करते हो अपने बहादूर सिपाहियों से अपने तजुर्बेदार अंकल से इससे पता चलता है कि तुमको दूसरों की इज़द करना आता ही नहीं है तुमको अपने अलावा कुछ नहीं सूचता है फिर एक सिर्फिरे राजगुमार से इसके अलावा में और उमीद ही क्या कर सकता हूँ तुम दोनों शान्त हो जाओ बहुत हुआ समद्र में इतने समय तक रहने के कारण हम काफी ठक गए है और मुझे लगता है कि एक प्याली जाय से सब की तबियत खुश हो जाएगी चाचा मुझे आपकी दखल अंदाजी नहीं चाहिए सौका जरा आसमन की तरफ देखो शाय तूफान आएगा मैं ये नौकरी करके रहूंगा देखना अब खराब मौसम भी मुझे रोकने ही पाएगा ये चोटा लड़का सही कह रहा है तुम लोगों को इसकी बात मान लेनी चाहिए हम चोटा लड़का ओ एरबेंडर निशान वाला मुझे तो ऐसा लगता है कि इसका मतलब कि तुम आउतार हो हाँ वही है मगर इस बारे में ज़्यादा मुस्कुराने की ज़रूरत नहीं आउतार तो सौ साल पहले गायब हो चुका था तुम दुनिया को पीट दिखा कर चले क्यों गए थे इस पर चिलाओ मत एंग ने कभी अपनी पीट नहीं दिखाई समझे ओ पीट नहीं दिखाई तब तो मुझे लगता है कि पिछले सौ सालों से हुई जंग और बरबादी मेरे सपने में हुई थी आउतार दुनिया का सबसे बहादोर इंसान है जब से मैं इससे मिली हूँ इसने दूसरा की मदद की है और उनकी जान बचाई है काईब होने में इसकी कोई गलती नहीं है है न एंग क्या हुआ जाओ उड़ते हुए बाद जाओ तुम बहुत ही बुरे इंसान हो आपा यिप यिप ये क्या वो लोग तो अलविदा काईब गएर ही चले गए तुम्हारे दोस्त बड़े बत्तमीज है ऐसी बात नहीं है कोई ना कोई वज़े जरूर होगी हाँ हाँ पता है चलो नीचे जाकर काम करो माप करना मैं वहां से भाग आया कोई बात नहीं वो आतमी बहुत ही बद्तमीज था नहीं ऐसी बात नहीं है क्या मतलब है तुम्हारा मुझे बात नहीं करनी सरूर तुम्हारे सपने से जुरी कोई बात है बताओ ना आएंग ये बहुत लंबी कहानी है कटारा मैं सरा आफ जलाने की कोशिश करती हूं मुझे अच्छी तरह याद है वो दिन जब साधु ने मुझे बताय था मैं अवतार हूं मैं कुछ बच्चों के साथ दक्षिन वाली दीवार के पास खेल रहा था मैं उन्हें सिखा रहा था कि हवा के गारी कैसे चलाते हैं और फिर उस पर बैट जाओ ये ये तो मैं भी करता हूं जल्दी उस पर बैट जाओ इस पर संतुलंग बनाना पड़ता है हां काफी मुश्किल था ये तरकिप तुमने खासे सिखी मैंने बनाई एंग तुम हमारे साथ आओ तुमसे कुछ बात हैं करनी है आपको कैसे पता मैं ही हूं बहुत समय से हमें ये पता है कि तुम आवतार हो क्या तुम्हें ये खिलोने याद हैं ये मेरे पसंदीदा खिलोने है जब मैं छोटा था तुमने हजारों खिलोनों के बीच से इनको चुना था एंग ये वो चार खिलोने हैं जो आवतार की आदगार हैं ये खिलोने आवतार के अतीच से जुड़े हुए हैं तुम्हारे जीवन के अतीच से मुझे अच्छे लगे इसलिए मैंने चुने तुमने इन्हे इसलिए चुना क्योंकि वो जाने पहचाने थे वैसे हम सोच रहे थे कि तुम जब 16 साल के हो जाते तक तुमको बताते मगर मुसीबत के संके दिखने लगे हैं आस्मान में घने बादल चागे हैं नन्ने अवतार मुझे लगता है कि जंग होने वाली है हमें तुम्हारी जरूरत है एंग मैं उसके हुक्म सुनते सुनते और उस अवतार का पीछा करते करते तंग आ गया हूँ ये जू को अपने आपको समझता क्या है क्या तुम सच मुझ जानना चाहते हो जनरल आयरो, हम तो बस कोई बात नहीं, क्या मैं यहां बैठ सकता हूँ जरूर बैठिये समझने की कोशिश करो मेरा भतीजा थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है वो बहुत कुछ सह चुका है मैं भी जाओंगा राशकुमार जुको क्या बात है मैं युद्ध वाले कमरे में जाना चाहता हूँ पर ये पहरे दार जाने नहीं दे रहे हैं यकीन करो, वहाँ जाने से कोई फायदा नहीं वहाँ तुम्हारा दिल नहीं लगेगा राशकुमार एक दिन आएगा जब मैं इस देश पर राज करूँगा क्या आपको नहीं लगता कि मुझे अभी से सीखना शुरू कर देना चाहिए बहुत अच्छे मगर वादा करो कि वहाँ कुछ नहीं बोलोगे वो बुढ़े लोग तुमारी बातों का बुरा मान सकते हैं शुक्रिया चाचा भुमी राज जी ने सारी ताकत यहां लगा रखी है यहां उनके सबसे खतरनाक अर्थ बेंडर और खुंखार योद्धा तैनाथ है इसलिए मैं चाहता हूँ कि यहां हमारी 41 टुकड़ी लगा दी जाए मगर 41 टुकड़ी में तो सब नए सिपाही है वो लोग भुमी राज जी के खतरनाक योद्धाओं का सामना कैसे करपाएंगे नए करने दीजिए हम इस तरह से उनका ध्यान बटाएंगे और फिर पीछे से हमला कर देंगे इस तरह से हम दुश्मन को चारा डालेंगे आप इस तरह पूरी टुकड़ी को कुरुबान नहीं कर सकते हैं वो सिपाही हमारे देश की हिफाज़त करते हैं ये धोखे बाजी होगी जूको ने सही कहा था मगर उसे ये बात वहां नहीं कहनी चाहिए थी और उसके नतीजे भी बहुत ही खतरनाक हुए थी ये वा तुम लोग तो बहुत अच्छे से कर रहे हो हाँ और इतना ही नहीं हमने तो हवा वाली गाड़ी से खेलने का तरीका भी तयार कर लिया क्या बात है तो मावतार बन चुके हो ना इसलिए तुम जिस किसी भी टीम में रहोगे वो सबसे आगे रहेगी पर खेल तो खेल है वो वैसा ही रहेगा तो क्या मैं नहीं खेल सकता हाँ यही एक तरीका है अच्छा ठीक है मार्फ करना एंग हाँ तो अब इसे कौन अपने टीम में रखेगा बहुत अच्छी चाल चली है शाबाश मैं कुछ समझा नहीं यह क्या तो तुम उसके साथ खेल रहे हो अवतार को अभ्यास करना चाहिए एंग ने आज बहुत सारा अभ्यास किया है समय बहुत कम है चलो मेरे साथ मैं तुमको कुछ बारीक कलाबाजिया सिखाता हूँ नहीं जब तक मैं इसे सिखा रहा हूँ कोई बीच में नहीं आएगा वरना तुम्हारे लिए यह अच्छी बात नहीं होगी बैठक में राजकुमार सुको के बोल लेने के बाद अगनी समराट उस पर बहुत घुस्सा हो गये उन्होंने कहा कि राजकुमार सुको ने बीच में बोल कर हमारे सेनापती की बेसदी की है और इसके लिए एक ही सजा हो सकती है अगनी काय, अगनी परीक्षा सही कहा राजकुमार जूको ने बूढ़े सेनापती की तरफ देखा और कहा कि उसे किसी से डर नहीं लगता मगर उसे लोगों ने खलत समझा जब उसने अपने दुश्मन को देखने के लिए चेहरा गुमाया तो देखा कि वो बूढ़ा सेनापती नहीं था जूकों ने सिनापती की योजना के खिलाफ अपनी बात कही थी मगर अगनी समराट के जुद्ध कक्ष में ये बात कहकर उसने खुद अगनी समराट की बेस्थती की थी इसलिए अब उसे अपने पिता से लड़ना था जब मुझे थोड़ा अच्छा मैसूस हो रहा था एक बुरी घटना हो गई एंग को चाहिए आजादी और मौट मस्ती वो एक आम बच्चे की तरह बड़ा होना चाहता है अब हम उसके भागे को तो नहीं बदल सकते न ग्याद्सो तुम्हारी बात बिलकुल सही है ये बात तुम इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम इस बच्चे से बहुत प्यार करते हो मैं तो बस उसके भलाई करना चाहता हूँ और कुछ नहीं मगर हमें संसार की भलाई के बारे में भी तो सोचना है तुम्हें एंग से अलग होना ही पड़ेगा आवतार को आगे के प्रशिक्षण के लिए पूर्वी सिरे पर मौझूद वायू मंदिल में भीज दिया जाएगा यह तो बहुत ही अजीब कहानी है मैं क्या करूं उसे उन्होंने ऐसा क्यों किया वह मुझसे हां चीज चीद लाना चाहते दें मेरी पासकी हां चीज समझ के माप करना मुझे गुस्सा आ गया जिस तरह साधुने तुम्हे वहां से भीज दिया उस पर गुस्सा तो आएगा ही अगर सच कहूं तो ऐसा नहीं हुआ था मजा गया मैं डरा हुआ और चक्राया हुआ था समझ में नहीं आ रहा था क्या करूं है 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 मैं नहीं चाहता कि यह लोग तुमको मुझसे दूर भेज़ दें है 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 उसके बाद मैंने याद्शो को कभी नहीं देखा है है हुआ है उसके बाद बस यह याद है कि मैं तुमको बर्थ के पहाड पर पड़ा मिला था तुम भाग गयते उसके बाद अग्नी देश ने मंदर पर हमला किया मेरे साथियों को मेरी जरूरत थी पर मैं वहाह नहीं था तुमही तुम वहां रुकते तो क्या naszym को मेरी जरूरत थी और मैं वहाँ पर नहीं था मचवारे ने सही कहा मैं दुनिया को पीट दिखा कर भाग गया तुम अपने आपको दोश मत दो भले ही तुम चले गए थे पर यही तुम्हारी किस्मत में लिखा था अकर तुम वहां रुखते तो शायद दूसरे एबेंड़ इसके साथ तुम भी मारे जाते किसे पता मुझे लगता है कि होने को यही मनसूर था दुनिया को तुम्हारी जरूरत है अंग तुमने एक उमीद जगाई जब राजकुमार सुको ने देखा कि उसे अपने पिता से लड़ना पड़ रहा है तो उसने माफी मांग ली नहीं बिता जी मैं आपसे नहीं लड़ सकता मैं सिर्फ अगनी देश का भला चाहता हूँ अगर आपको बुरा लगा तो माफ कर दीजे तुम्हें अपनी इज़त के लिए लड़ना होगा मैं आपकी बेजिती नहीं करना चाहता था मैं आपका आज्यकारी बेटा हूँ उठो और लड़ो राजकुमार जुको मैं आपसे नहीं लड़ूँगा तुमको दूसरों की इज़त करना सीखना होगा और जब दर्द होगा तो ये सबक जिन्दगी भर याद रहेगा मैंने आखे बंद कर लिए ओ मुझे लगा था कि राजकुमार को अभ्यास करते समझ चोट लग गई थी नहीं अभ्यास में नहीं लगी थी और उसके बाद अगनी समराट ने कहा कि राजकुमार ने लड़ाई से इंकार करके अपनी शर्म नाक कमजोरी को जागर किया है सजा के तोर पर उसे देश निकाला दे दिया गया और कहा गया कि जब तक वो अवतार को पकड़ नहीं लेगा उसे दुबारा देश में नहीं आने दिया जाएगा अच्छा तो इसी लिए वो बेकरार है अवतार को पकड़ने के लिए क्योंकि यही एक रास्ता है अपने राज्जे लोटने का हालांकि हालात पहले जैसे कभी नहीं होंगे मगर अवतार के जरीए जुको को उमीद जरूर है बदत कीजिए कोई मेरी बदत कीजिए डनी की कोई सरुरत नहीं है मेरे पती को बचा लो कहा है आपके पती सौका कहा है वो लोग तो लोटे ही नहीं है अब तक तो उनको लोट जाना चाहिए था अब तो तुफान भी खतरनाक होता जा रहा है अब मैं क्या करूँ मैं उन् हम कहां आ गए हैं मुझे नहीं पता देखो वो भी खंद्रे में है कहां है वो लोग कहां है वो लोग कि चलो अपा कि वो रहां आफ्तार बोलिये क्या करना है राजकुमार जाने दोर से हमें भी तो तूफान से बचना है तब तो हमें सीधे तूफान के केंद्र की तरफ चलना चाहिए मैं मरना नहीं चाहता मैं भी नहीं हमें बचाएगा कौन वाँ इसे पाकार लोफ वाँ जाजा, मुझे माफ कीजिए चलो, तुम्हारी समझ में तो आया तुम लोग आ गए, तुम इससे माफ ही मांगो नहीं, इसके कोई जरूरत नहीं है अगर माफ ही मांगने की बजाए, मैं मुफ्त में इनको अपनी मचली दे दूँ, तो कैसा रहेगा नहीं, मैं मास नहीं खाता मचलियां तो खा सकते हो वैसे, मुझे पूरी तनख्वा तो मिलेगी न कटारा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही थी मैं अपने अतीत को याद कर रहा था सच में? मुझे समझ में नहीं आ रहा था अगर मैं वहां से नहीं भागता तो क्या होता मगर अब मुझे सब समझ में आ गया है अब शायद दुबारा तुम्हें बुरे सपने नहीं आएंगे अगर तुम यहां नहीं आते तो मेरी जान कौन बचाता? बताओ, मुझे बचाने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया ज़रा यहां देखो, बारिश रुख गई है आपा कि पुक्पूल आप जय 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 जो चल, भूमी, अगनी, वाई बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शांती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेद भी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी ज़रूरत थी तभी वो गुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढों निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायो सिधिया अध़ो थी फिर भी उसे जाना था कि उसने कितनी बड़ी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है बिलकुल नहीं यू यान तीरंदाज यहीं रहेंगे तुम्हारी बात हम नहीं मानेंगे सेना पतिजाओ कानल शायनू एक बार फिर से सोचो उनका निशाना बड़ा अच्छा है वो लोग सो गस दूर से पेड़ पर बैठी एक मकी के पंक को मारे बिना उसके पंक काट सकते हैं हम यहां पहरेदारों की तरह उनको तैनात करके उनके हुनर को जाय कर रहे हैं देखो जैसा मन चाहेगा वैसा मैं उनका इस्तिमाल करूँगा वो सब मेरे निशाने बाज हैं समझ गए ना मगर मुझे आवतार की खोच करनी है यह तुम्हारी बिलकुल बेकार की जिद है हम यहां सच मुझ की जंग लड़ रहे हैं हमें यहां जाबा सिपाहियों की जरूरत है मगर बस यह मेरा आखरी फैसला है अब एक शब्द भी नहीं सुनूँगा अगनी समराट का कोई संदेश आया हो जाई ऐसा लगता है उन्होंने मेरी तरक्की कर दी है अब तक अनुरोत कर रहा था मगर आब आधेश दूगा इससे बुकार उतर जाना चाहिए पता है आपा की कौन सी बात सबसे ज्यादा पसंद है उसका मजा क्या होना अच्छी बात है मैं उससे बता दूँगी शाबा शाबा अब कैसी है तब्यत ठीक नहीं है तूफान में फसने की वज़े से उसका ये हाल हुआ है मुझे चाय के लिए अदरक तो नहीं मिला लेकिन ये नक्षा मिला है पहार के उपर जड़ी बूटियों का एक शोट केंद्र है शायद वहां सौका के लिए कोई दवा मिल सके एंग वो बिलकुल सफर नहीं कर सकता सौका को आराम की ज़रूरत है शायद कल तक वो ठीक भी हो जाएगा तुम मत बिमार पढ़ना चिंता मत करो थोड़ी सी खासी है बस मैं ठीक हो ऐसे ही सौका के खासी शुरू हुई थी अब देखो उसका क्या हाल है उसे लग रहा था वो एक और बेंडर है बोलो तो ये पथर उड़ा दूँ कुछ घंटे और और ये पागल हो जाएगा मैं इसी वक जा रहा हूँ इसके लिए दवा डूणने अ शायद पैतल जाना ही ठीक रहेगा तुम इनका ख्याल रखना तुम लोग मुझे पागल कर दोगे तूफान के बाद से अभी तक हमें आवतार का कोई पता नहीं चल पाया है अगर हम उत्तर पूर्व की और बढ़ते चले जाएं तो शायद हमें अब ये लोग क्या चाहते हैं शायद हमारे साथ कोई खेल खेलना चाहते हो आवतार को खोजना सबसे जरूरी काम है आवतार के बारे में सारी जरूरी जानकारियां सीधे सेनापती जाओ को दी जाएंगी जाओ की तरक्य हो गई? अच्छी बात है ये तो मुझे जाओ से कोई मतलब नहीं है अब फॉरण मेरे जहाज से निकलो और मुझे जाने दो सेनापती जाओ का आदेश है कि इस लाकी में ना तो कोई जहाज आएगा ना चाहेगा निकलो मेरे जहाज से शाबाश ये अच्छी चाल है तुम लोग तो काफी तरक्य कर रहे हो अगर इसी तरह खेलते रहे तो मुझे भी हरा सकते हो कहा जाता है कि आवतार तूफान पैदा कर सकता है और हवा से भी तीज दोड़ सकता है यकीन नहीं होता यह तो बस अगनी समराट की फैलाई अफवा है ऐसा बला कोई कर सकता है कठारा मुझे पानी चाहिए पानी ध्यान से सुनो मूमो इसे नदी तक लेकर जाओ और इसमें पानी भर कर लाना समझे आना लग रही नाप में से रहो आज ड़किल कर देनाने से हो मूमो लुस इसना है समझे माप कीजे मैं इस तरह चला आया मेरे दोस बिमारे और उन्हें दवा की जरूरत है उन्हें खासी है और बुखार है और बस करो बच्चे बस करो तुम्हारे दोस ठीक हो जाएंगे मैं यहां चालिस साल से रहती हूँ समझे दूसरों का इलाज किया मगर कुछ दिन पहले सब चले गए अब बस मैं हूँ और मेरी मियू की अच्छा भूमी राज के घायल सैनिक अकसर यहां चले आते हैं बड़े हिम्मती हैं वो लोग मेरी दवाओं का असर इतना है बेटे के वो यहां से तंदरुस्थ होकर ही लोटते हैं अच्छी बात है दवाओं तयार है रुको बस एक आखरी जड़ी बूटी ही डालनी है चंदन की लकड़ी ओ नहीं नहीं यह नहीं केले के पत्ते नहीं नहीं अध्रक ओ वो छोटी पत्ते वाला पौदर का गया सब ठीक तो है ना एक घंटा हो गया और तुमने मुझे कोई आदेश नहीं दिया भतीजे मुझे उनकी जरा भी परवा नहीं अताश मत हो बेटे तुमको अफतार जरूर मिल जाएगा जाओ से पहले कैसे चाचा जाओ के पास इतने सैनिक है कि उसे मुझे से पहले और आसानी से आफतार मिल जाएगा मेरी इस्जत मेरा राच्य मेरा देश सब कुछ मेरे हाथ से निकल जाएगा ये रहा वो पौदा जिसे मैं कब से ढून रही थी हरर वहेडा हो गया आपका शुक्रिया हाथ खटाओ ये क्या तुम्हारे दोस्त की दवा है मेरे दोस्त की हालत बहुत खराब है अरे ये दवा नहीं ये तो मेरी बिल्ली का खाना है ये इसको बहुत ज्यादा पसंद है मगर मेरे दोस्तों की दवा उनको बर्फ में जमे मेंड़क दे दो, वहां नीचे घाटी में बहुत मिल जाएंगे मगर किस तरह देना है ये तो बताइए बस उनको मेंड़क चूसने दे देना मेंड़क चूसना मेंड़क की चमड़ी से एक चीज निकलती है जिससे तुम्हारे दोस ठीक हो जाएंगे बहुत सारे मेंड़क लेके जाना बस एक बार उनका तापमान बढ़ा दो तो वो बेकार हो जाते हैं आप मज़ा कर रहे हैं ना नहीं तो अब खड़े क्यों हो जाओ उनका इलाज करो लगता है निशाना गलत लगा थाफ टहुँ ठाप हो जाएंगे बहुँ आदिशों प्रोभी जाएंगे अवाव फट खड़े क्यांगे यह क्यों है आप खड़े क्यों है क्यों यह क्यों है में घर भाल चले के लोstat प्रादा में घह?" मेंड़! तो यह है वो महान अवतार सारे तत्वों में माहिर समझ में नियाता कि इसने सौ साल तक अगनीदेश को चक्मा दिया कैसे मगर अब यह लुकाचीपी का खेल खत्म हो गया है मैं कभी तुमसे छिपा नहीं अगर हिमत है तो मुझे खोलो और लड़कर दिखाओ बिलकुल नही बोलो अब अपने दोस्तों के बिना कैसा लग रहा है दोस्तों की यादा रही है ओ खबराओ मत हम तुमें बाकी लोगों की तरह मारेंगे नहीं क्योंकि अगर तुम मर गए तो फिरसे जन्म ले लोगे और अगनीदेश नहीं चाहता कि उसे दोबारा उतार को खोजने की शक्कत करनी पड़े इसलिए हम तुमको जिन्दा रखेंगे मगर अध्मरा कर देंगे जितनी चाहे कलाबाजियां दिखाओ तुम यहां से जा नहीं सकते आज तक कोई स्किले से बाहर नहीं जा पाया और नहीं कोई यहां तुमको बचाने आएगा पानी मोमो बस अभी आता ही होगा नहीं मोमो पानी पानी लाओ एंग तुम्हें आने में इतनी देर क्यों लग रही है हुआ कर्णकर पान्य है सब ठीक है यहां कोई नहीं है इसे जाने दो अगनी देश के भाई और बहनों अगनी सर्वस्रेश्ट तत्व है और हम है सर्वस्रेश्ट आज तक हमारी जीत के रास्ते में बस एक ही बाधा थी अवतार और आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने अवतार को बंदी बना लिया है ये सोजीन तारे का साल है और इस साल हम सत्ता में लोटेंगे ये अगनी देश का साल साबित होगा हम बाध इंसे की दिवार को तोड़ कर शहर को तबाख कर देंगे हाह हाह ह क्या नहीं मेंडक मज जाओ मेरी दोस्त संस्य वेख बिमार और उने मरी जरूरत है फिर से जम जाओ पिर हfahr कि दो questions हुआ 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 jझ connections कि कौन हो तुम यह सब क्या हो रहा है क्या तुम मुझे बचाने आयो हाँ शायद यही बात है हाँ मेरे मेंडग रुक जाओ वापस आजाओ मेंडग वापस रुको मेरे दोस्तों के जरूरते और कितनी बार बताना पड़ेगा मोमो हमें पानी चाहिए जाकर पानी लाओ और रहने दो आंग चल्दी आजाओ यह एंग कौन है जिसका नाम आप बार बार ले रही है रानी साहिबा मेरे फाशन को लिखवा लो और अगनी देश के पास भेश दो और हाँ उस पर यहां तैनाद सेना पतियों के दस्थखत भी करवा लेना और जरा तो क्या में आपके भाशन को लिखवाना रुख दू हुजूर् वो देगो दिवार पर अवतार भाग निकला है जल्दी से दर्वाजे बंद कर दो मेरे साथी रेना करेको लुख उनके भी करें मेर बड़ वाँ वाँ ही एलो यही एलदी आफूदा मुझे एकां दो रुक जाओ अवतार को जिन्दा पकड़ना है दर्वाजे खोल दो सेना पती क्या कर रहे हैं आप जाने दो से समझे हम उसे छोड़ कैसे सकते हैं ऐसे हालात में दिमाग अस्तिवाद करना चाहिए देखते चाहो क्या अब निशाना लग सकता है मार गिरा उस चोर को मैं उसे अवतार के साथ अगनी समराठ के पास भेश दूगा चल्दी करो आवतार के पक्ड़ो क्या प्रोड़ो कि तुम्हें पता सौ साल पहले पैदा होने का नुकसान क्या है मुझे अपने सारे पुराने दोस्तों की याद आती है जंग शुरू होने से पहले मैं हमेशा अपने दोस्त कुजौन के पास जाता था और हम लोग बहुत मज़े से एक दूसरे से मिलते जुलते थे वो मेरा पक्का दोस्त था और वो अगनी देश का रहने वाला था तुम्हारी तरह अगर उस वक्त हम एक दूसरे को जानते तो क्या आज भी हम दोस्त होते कहां थे तुम राजकुमार सुको कल रात क्या गाना बजाना हुआ सेना पती जी ने कल रात बड़ा प्यारा गाना सुनाया था मैं ठक गया हूँ कोई मुझे परेशान ना करे इन्हें चूस लो इससे तुम्हें अच्छा लगेगा एंग तुम्हेरा नया सब कैसा रात तुम्हें कोई नए दोस्त भी बना है नहीं कोई दोस्त नहीं बना वाह ये तो बहुत स्वालिस्थ है हुह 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 हे घवा कैनल मुथ dobr Much ले तुम कि टुम खी! कि टुम जा Fest कि अ कि टुम जा जल बुमी अदनी बहुत साल पहले चारो राश्टर आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेल दी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरूरब थी तभी वो गुम हो गया अच्छे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है वो देखो वो हमारा मजा कुड़ा रही है अब देखना आज तो मैं तुम्हें खाई जाओंगा मेरा मच्छी पकड़ने का काटा का है मुझे लगा वो तुम्हारे काम की चीज नहीं है यह तो बुरी तरह से उलज गया है उलजानी मैंने इसे बुना है मैंने कटारा के लिए नेकलेस बनाया है मैंने सोचे तुम्हारे गुम गया था तो शुक्री आएंग ये बहुत अच्छा है बहुत अच्छे दुनिया को बचाने के बजाए तुम्हें गहने बेचने का काम शुरू कर देना चाहिए दोनों काम एक साथ भी कर सकता हूँ मेरा बदा कुडाना बद करो तो कैसे लग रही हूँ मैं क्या तो में नेकलेस के बारे में बात कर रही हो मेरा मतलब तुम पर अच्छा लग रहा है मैं समझ गया लगता है किसी को कुछ कुछ हो गया है वह मैं इसका मज़ाग मत उड़ा उसौका एंग मेरा अच्छा दोस्त है बहुत प्यारा सा दोस्त बिल्कल मोमो की तरह शुक्रिया किसी पर जंगली भालो ने हमला कर दिया है कैसे हो तुम आज अच्छा दिन है है ना शौर करो तक ही वह भाग जाए मुर्दे की तरह पढ़े रहो वह कुछ नहीं करेगा ओ बाल बचा घलान की तरह भागो और पेड़ पर चड़ो उसके पेड़ पर मुका मारो और फिर तेड़े मेरे होकर भागो इसकी जरूरत नही ही है सब ठीक हो जाएगा अब रुख जाओ अंडा तुम्हारे लिए अच्छा हुआ कि हम आ गए शुक्रिया मगर डरने की कोई बात नहीं थी सब ठीक हो जाता वूचाची ने कहा था कि मेरे सफर में गड़बड नहीं होगी किसने कहा अरे वूचाची ने कहा वो हमारे गाउं की जोतिशी हैं वो सब कुछ सच सच बता देती हैं वाँ ये तो कमाल है इसलिए आपको भालो से डर नहीं लगा मगर जोतिशी की बात तो गलत निकली तुम्हारी जान जा सकती थी तुम तो बाल-बाल बच गए बच तो गया ना ठीक है चलो फिर मिलते हैं वो चाची ने कहा था कि अगर मुझे कोई मुझेम मुसाफिर मिले तो ये देदेना तो हम इंक तो हमें अपना भविष्य जानने के लिए उनके पास चलना चाहिए मसा आएगा छोड़ो ना भविष्य वाणियां सिर्व गलत होती हैं आ कि क्या है चाता साबित हो जाता है क्या साबित हो जाता है कोई किसी का भविश्य नहीं बता सकता तो इसका मतलब तुम अब भीगने वाले नहीं हो दिन भर काले बादल छाय हुए थे ऐसे मैं कोई भी बता सकता है कि बारिश होगी अपनी गलती मान दो और चुपचाप छाते के नीचे आ जाओ अब मैं भी भविशवानी करता हूँ बारिश लगातार होने वाली है देख ना सबके पास ये शक्ती नहीं होती सोका वू चाची को पता था तुम लोग यहां जरूर आओगे सच कह रहे हूँ मेरा नाम मेंग है मैं वू चाची की सहायक हूँ आये ना कैसे है आप ठीक हो बताएए आप चाहे लेंगे या वू चाची की बनाई खास मिथाई दोनों ले आईए ना पस अभी लाई आपका नाम क्या है एंग और मेरा नाम है मैंग आपके कान कितने बड़े-बड़े हैं है ना वो तो है तुम कह सकती हो की हाती जैसे कान है आइंग आपसे मिलकर अच्छा लगा बहुत अच्छा मुझे भी पता नहीं क्यों हम इस जोतिशी के घर आए हैं जरा खुले दिमाग से सोचो सौका दुनिया में कुछ चीजे ऐसी हैं जो समझाई नहीं जा सकती और कोई तुम्हें अपना भविश्य बता रहा है तो इसमें बुरा ही क्या है इससे तो अच्छा होगा कि शांदार नाश्ता किया जाए ओ मैंग वू चाची ने बताया कि मुझे अपने सपनों का राजा मिलने वाला है वो मुझे अनोखा पांडा लीली का फूल देने वाला है ओ कितनी अच्छी बात है मुझे उम्मी थे मेरे सपनों का राजकुमार भी मुझे वहे फूल देगा ऐसा ही होगा क्या वू चाची ने ये बताया कि उस बड़े पांवाले लड़के से तुम्हारी दोस्ती होगी नाश्ता कीजिये ना मुसाफरी स्वागत है बोलो पहले कौन आएगा देखो शर्मा उमर पहले मैं आती हूँ के लिए यह अई हम chilli हमिन नहीं मुझे नहीं चाहिए तशा वो लो किस बारे में बात कर रहे होंंगे बेकारी बाते जैसे प्यार किस से होगा शादी किस से होगी स्व üzg लग वगर वगरा हाद मुझे भी कुछ Això यह ही लगता है अऴ रही आथ के कोमल है क्या करती हो तुम इसके लिए मैं खास चरीबूटी लगाती हूं अगर आपको चाहिए तो मैं दे दूंगी अच्छा बताइए मुझे अपने सपनों का राजकुमार कब मिलेगा बहुत जल्दी तुमको अपना जीवन साथी मिलने वाला है तुम्हारे सपनों का जल्दी आ गए हाँ वो मैं अंदर था अब रहने दो अब किसकी बारी है ठीक है मेरा भविश्य भी बता दो बच्चे तुम्हारी जिंदगी में बहुत ज्यादा संगर्श है अधिक्दर मुसीब्ते तुम अपने आप मोल लेते हो लेकिन अब आपने तुम्हाथ भी नही तरीका है हड्डिया कभी जूट नहीं बोलती चलो चलो उठाओ एक अब तुम उसे आग में फेक दो आग की गर्मी से हड्डी चटक जाती है और मैं आसानी से इसके जरीए भविश्य जान लेती हूं वाह ये तो काफी चटक गई है अरे ऐसा मैंने पहले कभी नहीं देख अरे ये क्या तुम्हारा भविश्य बड़े ही कमाल की बात है तुम्हें एक बहुत बड़ा युद्ध लड़ना है अच्छाई और बुराई की एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी जंग होगी और इस जंग पर पूरी दुनिया का भविश्य टिका होगा हां हां ये बात त लड़की के बारे में जानना चाहते हो हाँ मुझे माफ करना इसमें तो कुछ भी नहीं दिख रहा है ओ लगता है जैसे मेरी नजर से कुछ छुट गया ये देखो ये बताती है कि तुम अपने दिल पर भरोसा रखो जल्दी तुमको कोई न कोई मिल जाएगा सच बहुत कि उन्होंने तुम्हारे बारे में कुछ अच्छा नहीं बताया वो औरत पागल है मेरी जिन्दगी बहुत ही आराम और शांती से कटेगी देखो इससे कुछ साबित नहीं होता है मुझे तो उन्होंने बहुत अच्छी बाते बताई मेरी जिन्दगी में जरूर कुछ खास होने वाला है हाँ वो तो है क्यों उन्होंने तुम्हें क्या बताया इंतजार करो पता चल जाएगा आस्मान में क्या देख रहे हैं आज वो चाची बादलों को पढ़के हमारे गाउं का भविश्य बताने वाली हैं बादल तो मोटे भालू की तरह लग रहे हैं उम्मीद करो कि वो भालू नहो क्योंकि भालू दिखने पर विनाश और गड़बड़ी होती है तुम कब इस चक्कर से बाहर निकलोगे बादलों को पढ़के वो हमें बता देंगी कि मकापू की चोटी इस साल सोती रहेगी या फिर लावा उगलेगी पहले तो हम खुद पहाड पर चढ़कर अपने आप ज्वाला मुखी का अध्यान करते थे मगर बीस साल पहले जब से वो चाची हमारे गाओं में आई है तब से हमने ये सब बंद कर दिया है मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि तुम इन अंधविश्वासियों पर अपनी जिंदगी दापर लगा देते हो वो आ रही है कैसे हो देखो ना वह बादल एकम फूल की तरह दिख रहा है हाँ अब आतो सही है देखो कटार हमाल य। बादल में कूल फूल की तरह लग रहा है कि पीर की तरह बादल इस बार फसल अच्छी होगी गाओं खुश्छाल रहेगा कितनी अच्छी ख़वर है चांद के आकार का लहरदार बादल, इसका मतलब है, जुड़वा लोगों के लिए आने वाला समय अच्छा रहेगा वाँ, ओ, ये बातनों का गुच्छा जिसमें एक तरफ गर्दन जैसे उठी हुई है यानि इस साल हमारा गाओ जौला मुखी की वज़े से तभा नहीं होगा मैं जब से यहां आरा और तुम से बात कहना चाहता हूँ, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, बहुत पसंद करता हूँ कोई बात नहीं वो चाची, मैंने आपको परिशान तो नहीं किया ना कोई बात नहीं मेरी शादी जिस लड़के से होगी क्या वो सुंदर होगा और क्या वो लंबा होगा ओ इसके लिए तुम्हारा हाथ देखना होगा तो देखिये ना मुझे उसकी बातों पर विश्वास नहीं है, मुझे नहीं लगता कि उसकी बाते सही होने वाली है ये लोग तो खुश लग रहे हैं अब ही पता चल जाएगा, मैं साबित कर दूँगा कि वू चाची की भविश्यवानिया गलत है दरा सुनो, मुझे लगता है कि वू चाची नहीं तुम्हें लाल जूते पहनने को काई, है ना हाँ, उन्होंने कहा है कि लाल जूते पहनने से मुझे कोई अच्छी चीज मिल जाएगी अहां जब से ये बात उनोंने कही है तुम कितनी बार ये जूते पहन चुके हो रोज पहनता हूँ तो फिर उनकी बात सही होगी ही ना सच आज मैं कितना खुश हूँ और फिर तुम्हारा तीसरा पड़ पोता होगा उसके बाद नीन में ही तुम्हारी जिन्गी खत्म हो वाह बहुत बहुत शुक्रिया वुचाची ओ एक मिनिट एक और बात मैं तो भूली गई कल मुझे कौनसी पोशाग पहननी चाहिए अब तुम ये बात भी मुझे से ही पूछोगी जाहे वुचाची ने तुम्हें जो कुछ भी कहा हो पर आज तुम्हें नह लेना चाहिए अच्छा सौका क्या तुम्हें लड़कियों के बारे में कुछ पता है क्या मतलब मुझे तो उनके बारे में सब कुछ पता है तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ एक लड़की है जिससे मैं अब मैं तुम्हारी बात समझ गया क्या तुम्हें कोई इतराज नहीं है नहीं क्या इतराज होगा एक बात और तुमसे कह दू मुझे ऐसा लगता है कि वो भी तुम्हें पसंद करती है साच हाँ बिलकुल वो तुम्हारे पीछे पागल है अब बस क्या करना होगा सबसे बड़ी गलती जो तुम जैसे लोग करते हैं वो है कि तुम लोग पिगल जाते हो पिगल जाते हैं मतलब देखो अगर तुम उसे चाहते हो तो तुम्हें उसे नजर अंदाज करना होगा जैसे कि तुम्हें उससे कोई मतलब नहीं है अच्छा ठीक है सुनो एंग मैं कह रही थी फिर मिलेंगे क्या बात है ये तो बहुत जल्दी सीख गया जब तक तुम स्काफ पहनोगी कोई गड़ परी नहीं होगी अब तुम जाओ और मुझे एक अड़ बात पोचनी है ठीक है लेकिन जल्दी से पूछो में कल नास्ते में क्या खाओं मुझे आम खाना चाहिए या पपीत खाना चाहिए पपीता अब मुझे पपीता बिल्कुल पसंद नहीं कैसी हो कहां ती तुम यहीं थी कोई बात नहीं वैसे मुझे भी कुछ काम है पपीता दीजिये अच्छा पपीता आहां तुम खाना चाहोगे तुम्हें पता है मैं खाने के मामले में नखरे नहीं करता अच्छा ठीक है तो मैं चलते हूं शायद मुझे नजर अन्दास करना नहीं आता एक पांडा लिली मोमो तुमने देखा माव कीजिये क्या मुझे बताएंगे ये फूल कहां मिल सकते हैं मुझे समझ में नहीं आता कि एक बेकार फूल के लिए तुम मुझे क्यों इतनी उपर तक हसीट ले आए ये कोई बेकार फूल नहीं है यह पैंदा लिली इससे चमतकार होते है मैंने खुद देखा अपनी आखों से शादी के बाद फूल देना ठीक है मगर इस वक्त मेरे हिसाब से तुम उसे नजर अंदास करो वही तुमारे लिए ठीक रहेगा मेरा दिल कहरा है कि मैं वह फूल डूनडू वुचाची ने कहा अगर मैं धिलकी बात सुनूँगा तो मुझे अच्छी लाइर्की मिलेगी क्या तो क्याप तुम भी उसकी बातों पर यकीम करने लगे अभी तक वूचाची की बाद गलत तो नहीं निकली है, मुझे लगता है वो ठीक कह रही है देखो वो रहे यह क्या वूचाची की बाद गलत निकली वो सुचते हैं वो सही सलामत रहेंगे, हमी जाकर उन्हें बताना होगा पैदल चलने से कुछ नहीं होगा, बकर लो मुझे कटारा पता है उन्होंने मुझे अंदर तक आने नहीं दिया, मैंने उनका कितना फायदा करवाया है वो मुफ्त में सला देती है जानती हूँ पर फिर भी इस वक्त हमें उस मुसीबत से बचने की सोचना है वो चाची उस ज्वाला मुख्य के बारे में गलत थी सौका, तुम इससे पहले भी उन्हें गलत कह चुके हो तुम मेरी राए किसी भी हालत में नहीं बदर सकते ये क्या? सब लोग सुनो, वो ज्वाला मुख्य किसी भी वक्त फट सकता है वू चाची का अंदाजा गलत था हाँ हाँ, पता है तुमको उनकी बात पर भरोसा नहीं विज्ञान की अकड मत दिखाओ अगर तुम्हें इसकी बात पर भरोसा नहीं है तो मेरी बात सुनो तुम्हारी तरह मुझे भी वू चाची की बातों पर पूरा यकीन है पर एंग और मेरे भाई ने सचमुच उसलावा को निकलते देखा है मैंने भी अपने कानों से वू चाची की भविश्यवानी सुनी है हमारी बात का यकीन करो तुम लोग खत्रे में हो हमें यहां से निकलना ही होगा वू चाची की बात मानकर मत बैठे रहो कोशिश करो और अपनी किसमत को बदल दो देखो क्या अभी तुमको मेरी बात पर यकीन नहीं हो रा इसक्या तुम्हारा विज्ञान बता-सकता है कि बारिष्क्यों होती है हाँ, हाँ, बता सकता है ये लोग हमारी बात सुन क्यों नहीं रहे लेकिन ये लोग वूचा जी के बात सुनेंगे हाँ, यही तो परिशानी है परिशानी ही अब हल बन सकती है हम किसमत को अपने हाथ में ले लेंगे मुझे उनकी बादलों को समझने वाली किताब चाहिए शोर मत करो कोई सुन लेगा मैंने तो तुम्हे देखा ही नहीं तुम मुझे पसंद नहीं करते हो ना मैं तुम्हे पसंद करता हो मगर उस तरह नहीं जिस तरह में करती हूँ हाँ तुमने ठीक पहचाना कई बार हम तो किसी को चाहते है मगर सामने वाला हमें नहीं चाहता है मैं समझ सकता हूँ कटारा बहुत खुबसूरत है क्या वो वाटर बेंडर लड़की मुझे पता है वो तुम्हे पसंद है क्योंकि वो बहुत खुबसूरत है वो एक पेंडर है और उसके बाल बहुत ही अच्छे है फिक्र मत करो तुम्हे भी अच्छा लड़का मिलेगा चो तुम्हें बहुत प्यार करेगा देख लेना शुक्रिया रुको तुम यह ले आय थे ना तुम्हे कैसे पता मैं तुम्हारे पीछे-पीछे ही ऐसी शकल बना सकते हैं मुझे मिल गया हमें इस आकार में बादल बनाने हैं बूचाची देखिए बादलों को क्या हो रहा है ऐसा तो नहीं होना चाहिए था यह कैसे हुआ अगर हमने तेजी से काम किया तो अभी भी गाउं बच सकता है सौका हमें बताएगा कैसे लावा पाहड से बहकर यहां पर आएगा अगर हमने यहां पर एक गहरी सुरंग बना दी तो लावा बहकर नदी की तरफ जाएगा आप लोगों में कोई और्ट बेंडर है तो मेरे मैं हूँ अर्ट बेंडर मैं नहीं हूँ बाकी सब लोग फावडा लेलो जलो जल्दी काम शुरू कर दो अब जल्दी से खोदो जल्दी से खोदो सब लोग यहां से निकल जाएए जब सब ठीक हो जाएगा तो हम बुला लेंगे लाबा बहुत ज्यादा है यह उपर तक आ सकता है कार प्हा हाएएएँ आफ अई कमाल है एंग जैसा ताकत वर बेंडर दुनिया में कोई भी नहीं है क्या क्या कहा तुमने ये कहा कि आंग सच्मुच बहुत ताकत वर बेंडर है हां बिल्कुल सही कहा तुमने हमने आपकी एक किताब थोड़ी देर के लिए लिए थी तो बादलों की शक्रिक तुमने ही बदली थी बहुत तेज हो तुम माफ कीजेगा मगर इससे एक बात तो सबने सीखी ली कि भविश्यवाणी पर जरूर्ट से ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए देखो वू चाची ने कहा था कि गाउं तभा नहीं होगा और नहीं हुआ इनकी बात सही निकली ना तुम नहीं सुधरोगे कोई बात नहीं सौका अपने आपको शांत रखो क्या मैं आपसे बात पूछू हाँ जरूर आपको मेरी सपनों के रानी के बार में पता था या फिर वही का जो मुझे सुनना था मैं तुमको एक राज की बात बताती हूं बेटा जिस तरहे तुमने की बादलों की शक्ति बदली उसी तरहे से तुम अपनी किस्मत को भी बदल सकते हो अलविदा दोस्तों आप सबसे मिलकर बहुत अच्छा लगा अलविदा मैं अपना ख्याल रखना है वापस मताना लाजे तुम शक्तों अटार सकता है वाजे हो करे अँपस स retrouveर्का बात जूदे झागा मैं दोस्तों की बदोर्या खस्तों आपस्तों काया थामसद्नर जह घामसां जल, भूमी, अद्नी, वाय, बहुत साल पहले चारों राश्ट्र आपस में शांती से रहते थे, फिर सब कुछ बदल गया, जब अद्नी देश ने युच छेर दी, केवल अफ्तार चारों तप्वों का ग्याता ही उन्हें रोप सकता था, लेकिन जब दुन्या को उसकी जरुरत थी, तभी वो गुण हो गया, सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ्तार ढोन निकाला, आइंग नामका एक एरबेंडर, हाला कि उसकी वायू सिधियां अध्वर्थ थे, फिर भी उसे जाना था कि उसके कि इतनी बड़ी जम्मदारी है, पर मुझे विश्वास है कि एंग दुन्या को बचा सकता है, देखो, वेल के दाच से बनी तलवार, जरा मुझे भी देखने लो, जल कबीले के लोगों का हथ्यार है, देखते हैं आसपास और कुछ मिलता है, क्या कोई चीज कुम गई है, नहीं हमें कुछ मिला है, यह तो जला हुआ है, यहां युध हुआ होगा, जल कबीले के योधाओं ने अगनी देश वालों पर चिपकर हमला किया होगा, अगनी देश के लोगों ने इसका मुकाबला किया, पर उन्हें खदेरगार पाहड के इस पार ले गए, इसके बाद क्या हुआ होगा? पदा नहीं, यहां आकर निशान खित्म हो जाता है, रुको वो दीको, यह तो हमारी ही एक नाव है, क्या ये पिता जी की नाव है, नहीं, मगर उन्ही के दल की नाव है, पिता जी यहां आई थे, देखो राजकुमार जुको जरा देर आराम कर लेने से कितना सुकुन मिला है तुमको हट जाओ हम एक बागी का पिछा कर दो है हमारे जहाद पर ऐसा कोई नहीं है इसे दो लकवा हो गया है सर्फ थोड़ी देर के लिए जल्दी सहर उतर जाएगा मगर तब तक यह जेल में होगा और मुझे अपने पैसे वापस मिल गये होंगे तुम्हें कैसे पता वो यहां आकर चुपा है मेरा शीर्षु लाखो मेल दूर से भी चीजों की गन सूंग लेता है कमाल की चीज है वागई कमाल की चीज सोका मैं आपके साथ चलूंगा नहीं तुम छोटे हो युद्ध में जाने लैक नहीं हो समझ गये न मैं ताकतवर हूं हिम्मती हूं और मैं लड़ सकता हूं ले चलिए ना पिता जी देखो बेटा तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारी जरूरत कहां पर है इस वक्त तुम्हारा अपनी बेहन के साथ रहना बहुत ज़रूरी है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है एक दिन तुम समझ जाओगे मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी कौन है वहां सोका तुम बाटो कौन है बाटो सोका कटारा तुम दोनों से मिलके बहुत अच्छा लगा कितने बड़े हो गए हूँ नहीं वह दूसरे योधाओं को लेकर भूमी राज्य के पूर्वी हिस्से में गए है ओ यहां तो काफी ठंड है चलो अंदर चले मेरे घायल होने पर तुम्हारे पिता जी मुझे यहां लेकर आ गए तब से इन लोगों ने मेरी बहुत देखभाल की है सुपीरियर ये हकोडा के बच्चे हैं ये लोग अवतार के साथ जा रहे हैं मेरी नाव के पास मुझे मिल गए अगर मैं कुछ इए तनी अच्छी खुश्बू किस चीज़ की है ये सभी लोग मरहम और इत्र बनाते हैं इत्र तो तो हमें आपा पर छिडखना चाहिए उसमें से बद्वू उतनी ही जो आती है मैंने ठीका ना तुम अपने पिता की तरह मजा किया हो बाटो ये तो बिल्कुल घर जैसा है यहां तो सब कुछ है एशो आराम की सब चीजें हां इस पर तो बहुत अच्छी नींद आती होगी न वाह ये तो मेरा मन पसंद खाना है चक के देखो पिताची तो ये पुरा का पुरा खा जाते बाटो क्या आप और पिताची ने मिलकर आक्टिक हिपो को पकड़ लिया था हां तुम्हारे पिताची की वज़ा से उन्होंने मुझे खींच लिया और हमें गैंडे से मुकाबला करना पड़ा मैं भी जनवरों की सवारी करता हूं जब मैं तीन सार का था तुमेरे एक है उस वक्त तो हमें अंदाजा भी नहीं था लेकिन आज सोचते हैं तो बड़ा मज़ा आता है सुनो एंग उसे वापस रख दो ये बहुत एतिहासिक और नाजुख चीज है पिताजी ने यह आपने ऑक्टोपस अपने सिर पर रख दिया था ताकि ग्रान ग्रान को लगे क कि आप समुधरी प्रेथ हैं ओक्टोपस को तुम्हारे पिताजी ने लेपेट लिया था मगर डरावनी आवाज मैंने निकाली थी मेरे रास्टे से हट जाओ गंदे कहीं के इसकी बात का बुरा मत मानना तुम तो रोज ना आते होगे ना मुझी तुमसे कुछ बात करनी है अच्छा तो तुम लोग हो गुसे वाला लड़का और उसका सुस्त चाचा कि तुमने मेरा जहाज तोड़ा है तुमें भरपाई करनी होगी हां जरूर करते लेकिन इस वक्त मेरे पास पैसे कम है ये जाम मेरी तरफ से मैं यहाँ तुमसे पैसे लेने नहीं आया हूँ कि मैं चाहता हूँ तुम किसी को ढूंडो क्या हुआ क्या तुम्हारी प्रेमिका किसी के साथ भाग गई आजीब बात है अगर तुम ने उसे ढून लिया तो मैं समझागा कि जहाज तोड़ने के भरपाई कि तुमने कर दी भूल जाओ साथ मैं तुम्हारे वजन के ब荷्व थो ना भी देंगे अपसी वजन की बराबर दो तो कोई बात बंए मिल जाएगा आव मेरे साथ बच्चों मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ मैं तुम्हारे पिता जी के संदेश का इंतजार कर रहा हूँ सैच कब आएंगे कभी भी आ सकता है जब वो कोई ठीक ठाक जगहे खोज लेंगे तो मुझे संदेश भेजेंगे अगर तुम संदेश के आने तक रुको तो मैं तुम्हें तुम्हारे पिताजी से मिलवा सकता हूँ कितने साल हो गए हम पिताजी से ने मिले देखना बहुत मज़ा आएगा क्यों है ना कटारा मुझे भी उनकी बहुत याद आती है पिताजी से मिलकर बहुत अच्छा लगेगा बहुत दिन हो चुके हैं है ना बस उनका संदेश आता ही होगा थोड़ा इंतिजार करो इंतिजार तो कर सकते थे मगर क्या करे हमें आइंग को लेकर उतरी धुरूपर जाना है अगर संदेश आने तक हम रुख भी गए तो पता नहीं उनसे मिलने कितनी दूर जाना पड़े और हमें आइंग को उतरी धुरूप ले जाना ही होगा उम्मीद है तुम्हारे पिता जी इस बात को समझ जाएंगे उन्हें इस बात पर गर होगा कि उनके बच्चे अव्दार की मदद कर रहे हैं यकीन नहीं होता मुझे छोड़के चले जाएंगे मैं जल कवेले के बाटों को खोज रहा हूँ मैं उन्हें जानता हूँ ये संदेश उन्हें दे देना ये तो सौका के पिताजी का भेजया नक्षा है लो मैं आ गया मैं थोड़ी दूर तक चला गया था एंग तुम कब गय पता है नहीं चला अब तो आ गया हूँ क्यों ना कुछ खा लिया जाए बहुत भूख लगी है क्या तुम लोग ताजा हवा खाने निकले हो हम किसी को ढून रहे हैं कहीं वो मेरी मियूकी तो नहीं मियूकी क्या तुमने फिर से अगनी देश के लोगों को तंग किया है कि अफ्तार यहीं से होकर कुछ रहा है आगे चलते हैं कि अब तुम्हारी चोरी पकड़ी गई शर्म आनी चाहिए तुमको बरामदे में गंदगी करते हो माप कीजिए आइंदा नहीं करूंगा यह जहाज मेरे लिए बहुत कीमती है इसे मेरे पिताजी ने बनवाया था क्या इसी से वो आपको बर्फ में नाव चलाने ले गए थे हाँ उस वक्त इस पर एक खरोश भी आ गई थी तुम अपनी बतासो का पहली बार तुम्हारे साथ भी कुछ तो यादगार हुआ ही होगा नहीं इसे मौका ही ने मिला इसके बड़े होने से पहली पिताजी चले गए ओ मैं भूल गया था ये तो बहुत ही छोटा था ये किसा क्या है जल कभीले के यवाओं को खुद को साबित करना पड़ता है 14 साल के बाद उन्हें उनके पिताजी ले जाते हैं आगे की बात तु लड़की यहां पर बहुत देड़ तक रुकी थी हमारे पास इसके लिए वक्त नहीं है हमारे गाओं में हिम खंडों के बीच से नाव चला कर इस तरह का इम्तिहान लिया जाता है बर्फ की बिना आप हमारा इम्तिहान कैसे लेंगे? तुम्हे समल कर नाव चलानी है इनसे सोका, तुम पतवार को संभालो, होश्यार रहना, समझे? कतारा, तुम पाल संभालो, हवा बहुत तेज भी हो सकती है, हिम्मत से काम लेना और एंग, तुम दिशा देखते रहो, तुम्हारी जरा सिला परवाई हम सब की जान ले सकती है हमारी जिंदगी तुम्हारे भरोसे है मैं समझ गया, मैं कैसे नहीं समझूगा? मैं अफतार हूँ! मुझे भरोसे का मतलम वालुम है ये तुम्हारा अम्तहान है, सही करो या घलत, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता ये आंग, रफदार काम करो. कतैरा Paal संभालो आंग इसे संभालो, कटारो उसको जगा दो आंग इस तरफ जाओ, इस तरफ जाओ यार तुम क्या कह रहे हो बहुत अच्छे हम उस तरफ कैसे जाएंगे? हम कर सकते हैं सोका, तुम लोगों ने अपने आप को थाबित कर दिया है अब हमें लॉट कर दो आंग, मुझे उस तरफ जाने के लिए हवा की ज़रूरत है कटारा, क्या तुम इतनी वाटर बेंड निक कर सकती हो कि हम चक्टान की उस तरफ पहुँचाएं तैयार हो जाओ समुद्र की आत्मा इन निशानों को पहचानेगी सोका के लिए बुद्धी का निशान जैसा कि तुम्हारे पिता के लिए लगा था कटारा के लिए साहस का निशान तुम्हारा साहस हमें फेरना देता है और आएंग के लिए विश्वास का निशान अब तुम जल कभी लेके एक सम्मानित सदस्य बन चुके हो नई, मैं नई हूँ हाँ, तुम बिलकुल हो नई, मुझ पर भरोसा नहीं कर सकते एंग, ये तुम क्या कह रहे हो किसी ने मुझे ये बाटों को देने के लिए कहा था मुझे लगा था तुम लोग मुझे छोड़के चले जाओगे ये तो हमारे पिताजी का भेजा नक्षा है और ये अब तक तुम्हारे पास था और तुमने बताय तक नहीं तो अब तुम उत्तरी जुरूप पर रके ले ही जाओ मैं अपने पिताजी को खोजने जा रहा हूँ सोका मुझे लगता है कि तुम को कजा रहा, क्या तुम मेरे साथ आओगी हाँ मैं आओँगी सोका शुब कामना है ठीक है तुम्हे भी लगता है मुझे जाना चाहिए हाँ, यही ठीक रहेगा मैं भी कितना ना समझ हूँ हम करीब पहुंच चुके लगता है वो भेडिया उदास है शायद वो घायल हो गया है नहीं, वो अपने जुन्ड से अलग हो गया है और ये दर्द मैं समझ सकता हूँ जब मेरे साथियों को मुझे छोड़ के आगे जाना पड़ा तो मुझे अजीब लगा वो मेरे परिवार के लोग थे उनसे अलग हो जाने का दर्द मेरी चोड़ से भी ज़्यादा था सौका? हमें वापस जाना चाहिए मैं पिता जी से मिलना चाहता हूँ लेकिन इस वक्त आंक को हमारी ज़्यादा जरूरत है सही कहा ये बात तुम्हारे पिता जी भी समझ जाएंगे और वो तुम पर बहुत गर्व करेंगे शुक्री अबाटो मुझे पता है यहां से कैसे जाना है अगर हमें ढूनना चाहो तो ये रख लो मैं मुलाकात की त्या जगा पर संदेश छोड़ जाऊंगा लगता है अब हम अकेले ही रहेंगे अब थार तुमको चले जाना चाहिए मैं जा रहा हूँ सब लोग मुझे भगाना चाहते कुछ लोग तुम्हें ढूनते ढूनते यहां पर आये थे कौन थे एक खतरनाक जानवर पर सवार एक औरत और एक लड़का था जिसके चेरे पर निशान था जूको वो जानवर एक नेकलिस की गंद के जरिये तुम्हारा पता लगा रहा था नेकलिस कटारा तो हम इस लड़की को ढून रहे थे अब समझ में आया कि वो क्यों चली गई तुमसे कहीं ज्यादा सुन्दर है कहां है वो कहां है आफतार हम लोग अलग हो चुके हैं वो कपका चला गया है तुमने मुझे बेवकूफ समझ रखा है क्या हां बहुत बेवकूफ बाजो अब हम क्या करेंगे लगता है इसे कोई गंद मिली है जो हमें आफतार तक पहुंचा सके कि यह कर क्या रहा है यह सर्फ गोल गोल भूब रहा है कि अगडे कि अगे कि आफताव डटे लगाँ नुके हुआ अग्गरे अगरे टी रहा है। कुथ अगब अगरे बाफ बतावालि Ans controlled ओक गोल कि एंगरे घूब नुके जडके अगरे झाप्ट भरे है wheatht 551 हमे शहॉत है कि जहा है थूगि do र्रियो जा कर दो है चलो जा कर दो करने कर दो दो खो खूटे जाल इसके जाल मुझ जाल कर दो खड़ा है कर दूदार और आयाँ कर दो खड़ा अ आ अ हुआ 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 है लगता है मेरी सुन बदन में जाना रही है हुआ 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 हु हुआ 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 हुआ! हुआप त्याओ!! हरुआ! लगता है यह नाक से देखता है चलो इसे देखने के लिए कुछ दे दे इत्रु दे कि लिए होना देखने बनेखने के लिए कर देखने वकलत देखने जून नए जाचा मुझे नहीं लगता कि उसकी जीब ने आपको छुआ भी था तो अब हम कहा जाएंगे हम तुम्हें उत्री दुरूब ले जा रहे हैं हाँ वैसे भी काफी वक्त बर्बाद हो चुका है तुम लोग पिताजी से नहीं मिलोगे ज़रू मिलेंगे अग मगर तुम भी तो हमारा परिवार हो और इस वक जूको ने कहा किसी भी हालत में तुम तक पहुचा दू ओ राजकुमार जूको कितने अच्छे हैं मेरी तरफ से उने शुक्रियादा कर दोगे हाँ जरूर हुआ हुआ चल, भूमी, अगनी, वायू बहुत साल पहले चारो राश्ट्र आपस में शांती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेड़ दी केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी ज़रुरत थी तभी वो गुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायू सिधिया अध़ो थी फिर भी उसे जानना था कि उसपर कितनी बड़ी जम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुनिया को बचा सकता है इस से पता चल जाएगा कि हम कहां है क्या इसमें खाने पीने के बारे में लिखाए भूक लगी है शायद यहां कुछ खाने को मिलेगा अगनी उठ सब जो चल रहा है अगनी देश के लोगों के उठ सब में कलाबास, बेंडर्स, जादूकर्स सब होंगे यहां मुझे कई असली फायर बेंडर्स को देखने का मौका मिलेगा यहां काफी खत्रा है, यह देखो यह तो मेरे तस्वीर है तुम्हारी तलाश की जारी है, यहां पर खत्रा है शायद हमें यहां से चलना चाहिए मुझे फायर बेंडिंग तो सीखनी ही है मेरे लिए इन माहर उस्तादों को देखने का अनमौल मौका है ठीक है, चलो चल कर देखते हैं क्या, तुम लोग अगनी देश के शहर में जाकर मुसीबत को गले लगाना चाहते हो तुम समझ रहे हो ना हम भेस बदल कर जाएंगे और अगर कोई मुसीबत आई तो हम भाग जाएंगे हाँ, जैसे भेस बदल लेने से मुसीबत पीछा छोड़ देती है तुम यही चुपे रहो हम शहर से बस अब ही आते भेस बदलने के लिए तयारो क्यों नहीं, अब तो तुम्हें कोई भी नहीं बैचानेगा चलो चले लगता है हमारा ये भेस यहां नहीं चलेगा ऐसे मुखोटे हमें कहां मिलेंगे आप अपने पसंदीदा मुखोटे यहां से ले सकते हैं अरे वहां काम तो बहुत जल्दी बन गया वो राख खाना कुछ तो मिला, तुम्हारे पास क्या है गर्मा गर्म तीखा पकवान, शहर का सबसे अच्छा मुझे यहीं चाहिए करब है, करब है यह गर्मा गर्म तीखा पकवान, उसने कहा था न देखो वो क्या है गबराओ मत मेरे साथियो, अगनी देव को कोई भी चक्मा नहीं दे सकता अगनी देश है, किसी ना किसी को फासी दी जारी होगी मुझे यह कर तक सीखना है शुक्रिया अब अपनी कलाबाजी के लिए मुझे आप में से किसी एकी मदद चाहिए आपर तुम कर क्या रहे हो मैं पास से देखना चाहता हूँ हम नहीं चाहते कि यहां कि लोग हमें पहचाने समझे क्या तुम आओगी बच्ची ये तो बहुत शर्मीली है आप लोग इस बच्ची का होसला बढ़ाओ चलो ताली बजाओ मुझे क्यों नहीं बुलाया अगली तरकेप का नाम है ड्रैगन को मज़ा चखाना समझ लो कि तुम मेरी कैदी राजकुमारी हो खबराओ मत बच्ची मैं इस खतरनाक जानवर को खत्म कर दूगा ये तो बहुत ही ताकतवर है मैं इसे नहीं हिरोग पा रहा हूँ हमें कटारा को बच्चा ना होगा ही इससे हम बैचान में आ जाएंगे रसी लाओ ये टूट रही है अच्छा तो तुम मुझसे मुकाबला करोगे देखो वो बच्चा आता है लगता है भागने का वक्त आ गया मेरे पीछे आओ मैं तुम्हें यहां से निकाल दूँगा वो रहे देखो देखो वाँ मैं आपको बलाता हूँ पता नहीं सीटी की आवाजों से सुनाई भी देगी या नहीं इस तरफ अरे इस तरफ नहीं लगता ह दूए कि और चार है अपने दया ! चलो अरगहएभ रफल, अरगहँ ? बभाभह इचास वा, कितने अच्छे आतिश बाजी है लगता है आतिश बाजी के बारे में आप बहुत कुछ जानते हैं मैं इसमें माहिर हूँ तुम अगनी देश के सिपाही हो था, मेरा नाम है चे मैं एक आदमी का नौकर था वो आदमी नहीं था, वो महान था एक देवता था, वो एक जीता जाकता मिथक था उसका नाम था जौंग जौंग वो अगनी देश का सेना पती था नहीं नहीं, वो यहां का रक्षा मंत्री था वो बहुत बड़ा आदमी था, हम समझ गए हाँ, काफी बड़ा आदमी था उससे अगनी समराट का जुल्म सहन नहीं हुआ वो पहला आदमी था, जिसने सेना छोड़ दी और जिंदा बचा रहा मैं ऐसा दूसरा आदमी था मगर उसके लिए महान होना जरूरी नहीं है जौंग जौंग फायर बेंडिंग में बहुत माहिर है लोग कहते हैं कि वो पागल है मगर ये सच नहीं है वो पहुचा हुआ आदमी है तो यहां एक ऐसा फायर बेंडर है जो अगनी समराट के साथ नहीं है मुझे उससे मिलना है, वो मुझे सिखा सकता है किसी पागल फायर बेंडर से मिले हम लोग बिल्कुल नहीं जाएंगे वो पागल नहीं है वो बहुत माहिर है अवतार को सिखाने के लिए वो एकदम सही आदमी है इसी लिए मैंने अगनी उत्सों में तुम लोगों का पीछा किया सुनो, मदद के लिए शुक्रिया मगर कल सुबह हमें उत्तरी ध्रू के लिए जाना है सौका, ऐसे फायर बेंडिंग मास्टर से मिलने का मौका दुबारा नहीं मिलेगा जो मुझे सिखाने को तयार हो जाए हम उनसे बात करके तो देख सकते हैं मैंने अगनी समारों में जाने से भी मना किया था तुम लोग मेरी बात मानते क्यों नहीं हो बिलकुल हिलना मत जोंग जोंग ने तुमको आफ़तार को खोजने से मना किया था ना एक मिनिट तुम इने जानते हो हाँ जरूर, लिन ये मेरा पुराना दोस्त है क्यों है ना लीनिये बकवास मत करो, चुप चाप चलो चलो जाओ, वो तुमसे मिलना चाहते हैं अच्छा ठीक है, हम बाद में अपनी बाते करेंगे क्योंग जोंग वहां रहते, मैं उटसे अभी मिलना चाहता हूँ नहीं, तुम यहीं रुको, तुम जाओ घबराओ मत, सब ठीक हो जाएगा वो बहुत ही महान व्यक्ति है तो अवतार यहां आया था और तुम लोग उसे पकड़ नहीं पाए जी से ना पती, लेकिन खास बात यह है कि अगने उटसों बहुत अच्छे से निकल गया ना कोई लड़ाई जगड़ा हुआ, ना ही चोरी हुई शहर में चाहे चोरी हो या लड़ाई जगड़ा, हमें फिलहाल आवदार को पकड़ना है वो जंगल की तरफ गया है, हो सकता है कि नदी के किनारे हो ना आव तैयार करवाओ, हम आवदार को खोजने जाएंगे क्या हुआ, क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ वो तुमसे नहीं मिलना चाहते, तुमको लाने के वज़े से वो मुझसे भी घुसा हो गया है वो चाहते हैं कि तुम फौरान यहां से चले जाओ आखिरकार, चलो चले यहां से वो क्यों नहीं मिलना चाहते उनको लगता है तुम तैयार नहीं हो, अभी तक तुमने ना तो वाटर बेंडिंग से किये और ना ही अर्थ बेंडिंग लेकिन उन्हें कैसे पता चला उन्होंने तुमको चलते हुए देखा था, उसी से समझ गया होंगे मैं अभी उन्हें से मिलूंगा दफा हो जाओ गुरुजी, मैं आपसे फायर बेंडिंग सीखना चाहता हूँ सिर्फ बेवकूफ आदमी ही अपने आपको तबाह कर लेते हैं मैं अफतार हूँ, मेरे भागे में लिखा है भागे, तुम जैसा बच्चा भागे के बारे में क्या जानता है नदी में जिन्दगी पिता देने वाली मचली को क्या नदी के भागे के बारे में पता रहता है नहीं, बस नदी बहती चली जाती है उस पर मचली का कोई काबू नहीं होता मचली नदी के साथ बह तो सकती है मगर उसे अपनी मंजिल का कोई पता नहीं होता वो समुद्र की कल्पना भी नहीं कर सकती ठीक कहा मगर एक अवतार का फर्ज होता है कि वो तीनो तरह के बेंडिंग सीखे तीनों तरह की बेंडिंग सीखने के लिए सबसे पहले तुमको अनुशासन सीखना पड़ेगा मगर इसमें तो तुम्हारी कोई दिल्चस्पी है ही नहीं मैं तुमको सिखाना नहीं चाहता, इसलिए यहां से चले जाओ मेरे लिए सिर्फ यही एक मौका है, मुझे फायर बेंडिंग सीखना ही है सुना ही नहीं देता, अभी से तुम मेरी बात नहीं मान वह हो, बात में क्या मानोगे फायर बेंडिंग सीखने से पहले तुम्हें वाटर और अर्थ बेंडिंग सीखनी पड़ेगी पानी ठंडा और शान्त होता है, धरती मजबूत और स्थाई होती है, मगर आग, आग जीवित होती है, वो सांस लेती है, वो बढ़ती है, वो बढ़ती जाती है, बेंडिंग के बिना कोई पथर अपने आप कहीं नहीं जाएगा, मगर आग चारों तरफ पहल जाएगी, और त नहीं को, नहीं, नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था, मैंने अपनी हजारों जिन्दगियों में हजारों बार इन तीनों चीज़ों को काबू करना सीखा है, अब मैं एक बार और सिखना चाहता हूँ, और तुम्हें अफदार को फायर बेंडिंग सिखानी ही पड़ेगी, ठीक ह मैं तुम्हें सिखाऊंगा सच, तब तब मज़ा आएगा अपने पैर फैलाओ और जादा घुट्नियों को मड़ो और ध्यान लगाओ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे रुकिये, आगे क्या करूँ चुप रहाओ, ध्यान के समय बाते नहीं अपनी दोस्त को देखो, वो बोल रही है क्या देखो वो ना समझ लड़का कैसे ध्यान लगाए है क्या मगर ध्यान किस चीज़ पर लगाओ सूरज की तपिश को महसूस करो वो ही है जिससे आग पैदा होती है मगर इसके बावजूद और दुनिया को जलाकर राक नहीं करती तो आप वो कब सिखाएंगे ध्यान लगाओ क्या मैं यहां आग पैदा करके चीज़ों को राक कर दूंगा नहीं अभी नहीं क्या फायर बेंडिंग में सांसों से सारी ताकत आती है इसलिए तुमको सांसों पर काबू करना सीखना होगा तो मैं यहां सिर्फ सांस लू चलो ठीक से खड़े हो जाओ पैर चोड़े करो अब तो देखते भी ने अब नाक से सांस लो और अपने मुझ से सांस छोड़ो पर बात मत करना शबाज करते रहो तुम यहां क्या कर रहे हो मैंने तुमसे रुकने को नहीं कहा मैं कई घंटों से वही कर रहा था तुम सांस बंद करना चाहते हो आप मेरा समय खराब मत कीजिए मुझे ध्यान लगाना, सांस लेना और सूरज की तपिश को महसूस करना आता है मुझे बस आग निकालना सीखना है एक बार मेरा एक शिश्य था जिसे सीखने में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वो तो बस आग पैदा करना सीखना चाहता था ताकि दुश्मन को खत्म करके अपना रास्ता हमेशा के लिए साफ कर सके मगर आग को काबू करना सबसे पहले आना चाहिए वरना वो सब खत्म कर देती है इस पर काबू नहीं पाया तो पूरी दुनिया राक में बदल सकती है अपने आप पर काबू करना सीखो वरना अपनी प्यारी चीजों को तभा कर दोगे एक दिन आपने ठीक कहा मैंने तैक किया मैं अब धैर्या से काम लोगा चलो अब हम आग पैदा करेंगे वाह चलिए शुरू करते हैं सिर्फ आग पर ध्यान दो मैं चाहता हूँ कि जब तक हो सके तुम इस आग को पत्ती के किनारों तक फैलने से रोको सुनिया गुरुजी कुछ गडबड है क्या हुआ पत्ती पर ध्यान लगाओ समझ में नहीं आता यह मुझे कैसे सिखाएंगे कहते हैं घंटों तक खड़े रहो ध्यान लगाओ और सांस लो इसकी कोई वज़ा ज़रूर होगी मगर मैं आगे की चीज़े सीखना चाहता हूँ मैंने कर लिया मैंने आग पैदा कर ली बहुत अच्छे आंग लेकिन तुम्हें धीरे धीरे सीखना है समझ के अब इसे कहते हैं फायर बेंडिंग एंग तुम्हें चोट लग जाएगी मैं इसके खलाबाजी करना चाहता हूँ कटारा मुझे माफ करना कटारा क्या हुआ क्या किया तुमने गटी से हो गया जानबूश के तुम्हें तुमने क्या किया मेरी बेहन को जला दिया तुमने मेरी बेहन को जला दिया ये सब तुम्हारी गल्दी है मुझे पता है अपना सावान बांदो और फॉरन यहां से निकल जाओ मुझे माफ कीजिए मैंने जानबूच मुझे माफ कीजिए तुम्हें तो इलाज करने की पैदाशी काबलियत है जल कभीले के कुछ महान बेंडर्स के पास ये काबलियत होती है मेरी तमन्ना रही कि मेरे भीतर भी ऐसी ही काबलियत रहे ताकि जलने के अभिशाप से मैं बचा रह सकूं मगर आप भी तो एक महान गुरू है आप में बहुत काबलियत है देखो पानी जिंदगी देता है सेहत देता है मगर आग सिर्फ दर्द और तबाही लाती है इसलिए हम जैसे लोगों को सिर्फ तलवार की धार पर चलना पड़ता है एक तरफ इंसानियत होती है और एक पाना वरना तुम लोग जिन्दा नहीं पचोगे जल्दी जाओ खबराओ मत दोस्तों मेरे पुराने गुरू ने बहुत पहले लड़ाई करना छोड़ दिया है मैंने सही कहाना मास्टर जयों जयों कचारा तुम ठीक हो ना मैं ठीक हूँ हमें यहां से निकलना चाहिए एंग कहा है उन्होंने मुझसे कहा था मैं इसके लिए तयार नहीं हूँ मगर मैंने उनकी नहीं सुनी मैं कभी फार बेंडिंग ने करूंगा तुम्हें इससे सीखना ही है नहीं, मैं नहीं सीखूंगा कोई बात नहीं आएंग, मैं ठीक हो गई हूँ क्या, कैसे ये बात मैं समझाओंगी, मगर अभी हमी जल्दी यहां से भागना है जाओ और उसके सिपाईयों ने हमला कर दिया है कहा नदी के पास, उन्होंने जॉंग जॉंग को भी पकड़ लिया मैं उससे बचाऊंगा कभी तुम महान हुआ करते थे मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि मेरे गुरू का जितना बुरा हाल हो चुका है बुरा हाल मेरा नहीं, तुम्हारा हो चुका है जाओ मुझे सेना पती साओ कहो सिर्फ सेना पती बनने से तुम आवतार को नहीं हरा सकते उससे लडाई का इरादा छोड़ दो, वरना तभा हो जाओगे मतलब मैं एक बच्चे से हार जाओगा अभी तुमको उसकी ताकत का अंदाजा भी नहीं देख लेंगे सिपाहियों, पकड़ लो इसे ये चालबाजी है, वो जंगल में भाग गया है जाओ ढूड़ो उसे सरा देखें कि मेरे पुराने गुरू ने तुमको क्या सिखाया है तुम उनके शिशे रह चुके हो मगर पीच में ही छोड़ दिया था अच्छा तो उसने तुमको काईरो की तरब भागना सिखाया लेकिन क्या उसने तुमें एक फाइर बेंडर की ताकत के बारे में कुछ नहीं सिखाया वाँ, बच गया अभी मसा चखाता हूँ ये तो बिलकाबू हो गया है रुको और मुझसे लड़ो अवतार अच्छा तो हम लड़ाई कर रहे हैं, मुझे लगा हम अभ्यास कर रहे हैं नहीं छोड़ूगा तुमें बस इतना ही आता है, आज कल तो किसी को भी सेनापती बना देते है या तो क्या कह रहे थे, मैं हू सेनापती जाओ मुझे तो लगा तुम अपने बेटे से अच्छे फाजी हो ये तो काफी बुरा था अब कहा भाग के जाओगे टिंगू कहीं के ये जंग तुम हार चुके हो पागल हो क्या, अभी तक तुमने एक भी हमला नहीं किया नहीं, मगर तुमने तो हमला किया जंग जंग ने कहा था तुम बे काबू हो चुके हो घर ठीक से पहुँचना एंग चलो, जल्दी करो रुको, जंग जंग कहा है वो गायब हो चुके है, पता नहीं कहा गए अरे, अजीब बात है सब लोग कहां चले गए एंग तुम जल गए हो लाव में ठीक कर दूँ ये तो कमाल का पानी है ये हुनर तुमने कहां से सीखा? शायद मुझ में हमीशाई था ओ, तो मेरी मदद ना करने के लिए तुमारा बहुत शुक्रिया उस वक्त के लिए जब मैं बहुत बुरी तरा से गिर गया था और मेरे अंगुठे में दो कील चुप गए थे दो? उसने एक कील से दूसरे कील को निकालने की कोशिश की थी ओ हाँ, और उस वक्त जब साप ने मुझे काट लिया था शुक्रिया मेरी मदद करने का तुमारे इलाज से काफी मदद मिली थी जब दो बहुत साल पहले चारो राष्टर आपस में शांती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया, जब अगनी देश ने युच छेरती कीवर अफ्तार चारो तप्वो का ग्याता ही उन्हें रोख सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरुरत थी तभी वो पुन हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ्तार ढू निकाला आइंग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायों सद्धियां अध्वर थे फिर भी उसी चाना था कि उसके कितनी बड़ी जम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है हाँ तो मुसाफिरों अगली बार अगर तुमको किसी अजीब सी बड़ी चिडिया की आवास सुनाई दे तो उसे करीब से जाकर देखना हो सकता है कि वो कोई विशालतोता ना हो बलकि एक उड़ने वाला आदमी हो हवा में उड़ने वाले आदमियों की रहसमें तोली का एक सादस्य जो हमें चक्मा दे रहा हो और उन लोगों पर हस रहा हो जो उससे बंदे हुए है एरबेंडर लोगों की कहानिया कितनी अच्छी होती है ना क्या ये सब सच है ऐसा सच मुझ हुआ होगा मैं भी तो हमेशा चक्मा देता हूँ गुरुत्वा कर्शन को बंचिक बंचिक माफ करना ओ ये तो मेरे से भी गरीब है कहानी सुनाने के लिए शुक्रिया शुक्रिया तो मेरी टोपी से कहो बहुत-बहुत शुक्रिया ना ने जानवर एरबेंडर की कहानी सुनकर बहुत अच्छा लगा करीब सो छाल पहले आपके दादा जी उन से मिले होंगे क्या कह रहे हो तुम बच्चे तुम्हारे दादा जी पिछले आफ्ते ही तो हवा में उड़ने वालों से मिले थे हम उत्तरी अलाके के मंदेर तक पहुच गए यही पर आस्मान में उड़ने वाले भैसों के साथ खेल खेले जाते थे क्या सच मुझ हमने एर बेंडल्स को खोच लिया है क्या मैं तुमारी तरह जूट कहूं या फिर सच तुम कह रहे हो मैं जूटी हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि तुम आशावादियो इसका यही मतलब है देखो दोस्तों वो क्या है ये तो सच मुझे एयर बेंडल्स है मुझे तो नहीं लगता क्या मतलब नहीं लगता देखो वो लोग उड रहे है वोग उड़ रहे हैं इनको ठीक से देखो यह एर बेंडिंग नहीं कर रहे हैं उनमें उड़ने वाला वो जोश ही नहीं है कुछ भी कहो आंग वो लड़का काफी जोश में है इससे पहले कि हम जमीन पे गिरे हमें धंक से नीचे जाना चाहिए सबस्टियो उन्हें बता दो कि तुम क्या चीज़ हो अरे वाद तुम तो कुमाल की उडान भरते हो हाँ वो तो है मगर मेरे उड़ने का एक मकसद है अरे वाद मैं तो शायद ऐसा कारी नहीं सकता मगर ये देखो मेरी कलाबाजी बोलो कैसी लगी अच्छी थी अरे तुम तो अच्छी एरबेंडर हो ऐसा लगता है तुम आउतार हो मैंने मैंने तुम्हारी कई कहानिया सुन रखी हैं शुक्रिया वाद उड़ने वाली ये कुर्सी तो कमाल की है तो फिर मेरे पिताजी की बनाई और सब चीज़े देखो दंग रह जाओगे देखो दंग रह जाओगे और इससे जो गर्म हवा निकलती है वो हम सब की उड़ने में मदद करती है ये जगे तो सच मुछ अद्भुत है हाँ महान जगा है है ना नहीं अविश्वस्निया है आंग कई साल पहली यहां आया करता था उसे आश्चरी हो रहा है कि ये जगा काफी बदल गई है अच्छ अच्छ शायद मंदिर के कुछ हिससे पहले जैसे ही हूंगे चलो कम से कम ये हिस्सा तो पहले जैसा ही है ये क्या क्या तुमने देखते नहीं है निर्मान काने चल रहा है काम चल रहा है दूर रहो यहां से हम नहाने की जगा बना रहे हैं यह तुम क्या कर रहे हो तुमने अपने नहाने की जगे के लिए ये पवित्र सा नष्ट कर दिया है अरे यहां के लोगों से बद्बू आन यह एक पवित्र मंदिर है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था जब यहां साधू रहते थे तो इसकी शांती मुझे पता यह जगे कैसे होनी चाहिए भिक्षू पर तुम तो सिरफ बारा साल के हो पिता जी यह उतार है यह सौ साल पहले यहां आ चुके हैं तुम यहां क्या कर रहे हो तुम्हें यहां किसने आने दिया मैं क्या कर रहा हूं बहुत साल पहले की बात है मगर सौ साल पहले से कम भयानक बार की वज़े से हमें अपना गाव चोड़ना पड़ा था मेरा नन्ना बेठा टियो बुरी तरह घायल हो गया और मेरी पत्ती चल बसी मुझे इन स साथ उड़ने वाले कई चीज़ा दिखी वो ग्लाइडर थे हाँ उड़ने वाली छोटी-छोटी मशीन है उन्हें देखकर मुझे एक नया आइडिया मिला मैंने अपने बेटे के लिए उड़ने वाली एक नई मशीन बनाई आसमान में एक नई दुनिया जहां कोई छोटा गई देखो शाम हो गई चले हमें अभेरे से पहले यहां की घिरियों को तेल देना होगा रुको पहले यह बताओ कि समय क्या से पता चला इस मुम्मती में ऐसा क्या है यह मुमती ही हमें समय बताती है अब देखो अच्छा तो तुमने इसमें गंधक डाल रखी है जब यह बार चमकती है तो हम समझ जाते हैं कि शाम हो गई है यही हमारा समय जानने का तरीका है अगर यह देखकर है रहान हो तो जरा यह देखो यह है चाको की धार बनाने का ओजार बहुत जल्दी धार बनती है इससे मेरे पीछे आओ सुनो आंग मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है मुझे बहुत अफसोस हो रहा है यह जगे पूरी तरह बदल चुकी है वो सब तो मैं नहीं जानता बले मंदिर बदल गया हो मगर यहां के प्राणी तो वैसे ही है यह उन्हीं जीवजनतों की अगली पिड कोई एरबेंडर ही इसे खोल सकता है इसलिए इसके अंदर कोई नहीं जा पाया और अंदर से यह वैसा ही है जैसा बिक्षु छोड़ गये थे मैं हमेशा सोचता हूं कि इसके अंदर है क्या एंग मुझे माफ करना मंदिर का सिर्फ यही एक हिसा पहले जैसा बचा है और मैं जाता हूँ यह ऐसा ही रहे मैं सब कुछ समझ सकता हूँ मुझे बस जानना था कि इसके अंदर है क्या शुक्रिया यह लाल्टेन तो बड़ी बेकार है मुझे कुछ दिखी नहीं रहा है अप लोग रोश्णी के लिए जुगनों का इस्तिमाल क्यों करते हो अरे बंद करो इसे वरना जुगनों भाग जाएंगे जुगनों इसलिए लखें ताकि आग लगने का खत्रा ना रहे अपनी नाग पर हाथ रख लो और सांस रोख लो मैं कुछ समझा नहीं तुम मुझे इतनी दूर तक लेके आये एक खाली कमरा दिखाने इस जगह पर कुद्रती गैस भरी हुई है मैं पहली बार ही जगह पर आ गया था मगर उस वक्त मैं एक मशाल लेकर आया था इसलिए य उची उची लपटे उटनी लगी बहुत भयाना देखो मेरी दोनों भवे भी चल गई खैर यहां एक बड़ी समस्या है जिसे हमें फौरन सुलजाना है यहां समय समय पर गैस रिसने लगती है और हमें पता ही नी चलता कि हो गैस रिस कहां से रही है इसका मतलब यहां कभी दमाका हो सकता है इसलिए तो हमें इस गैस के रिसने को रोकना होगा मगर ना तो यह दिखाई देती है ना इसमें गंद है ना इसे चुआ जा सकता है हवा तुमको उड़ा ले जाएगी हम सब के बीतर कुछ ऐसा है जो हमें उड़ाता है कुछ हवा से भी हलका वही तुमको को यहां पर उड़ा ले जायगा मेरा इरादा बदल गया है मुझे नहीं लगता कि मुझे में ऐसी कोई चीज हो सकती है वह कैसे हो सकता है वह चीज हम सब में होती है आत्मा क्या यही वो चीज है जो हम सब में होती है हाँ यही थी वो बाद कि तैयार हो ना नहीं अज़ी यकीन ही हो रहा मैं उड़ सकती हूं अपना मू बंद रखो वरना कीड़ा चला जाएगा जेयो ने हवा की बारे में सही का था बस इस पर भरोसा करो और तुम उड़ सकते हो हाला कि टीयो एरबेंडर नहीं है मगर उस में वो जोश जरूर है मैं सोच रहा था अगर तुम्हें मंदर का वो हिस्सा देखना है तो मैं उसे खोलने के लिए तैयार हूँ वाह सुनो इस से उतारा कैसे जाता है कैसे जाता है अगर मैं किसी मैंने कहा था ना किसी चीज को मत चूना चलो कोई बात नहीं ये तो कोई पुराना प्रियोग था और ये अंडा तो हमें बहुत पहले खाना था कितनी पुरी अंडो की बद्वु आ रही है जल्दी उस अंडे को ढूंडो मुझे यकीन ही नहीं हो रहा है कि आखिरकार मंदिर का वो हिस्सा खुलने वाला है एक ऐसी चीज जिसे आप देख भी नहीं सकते हैं आखिर इतनी बुरी बद्वु कैसे पैदा कर सकती है मिल गया यही है हमारी समस्य का हल हाँ अगर इस जगे पर सड़े हुए अंडे रख दिये जाए तो गैस जैसी निकलेगी उसमें सड़े हुए अंडों की गंद मिलकर फैल जाएगी और गैस का पता चल जाएगा और उस गंद के सहारे हम फॉरन पता लगा लेंगे के आखिर ये गैस रिस कहां से रही है और हम तुरंत उस छेट को बंद कर देंगे तुम बहुत हुश्यार हो कुछ करबरी है कुछ जाना होगा ये सब ठीक नहीं लग रहा तुम्हारी समझ में नहीं आएगा तुम यहां अगनी देश के लिए हथियार बना रहे हो क्या तुम अगनी देश के लिए हथियार बनाते हो क्यों करते हैं आप बताईए जब हम यहां आए उसके एक साल बात की बात है अगनी देश के सिपाईयों को हमारे ठीकाने का पता चल गया था तुम बहुत छोटे थितियो शाएद तुम्हें याद नहीं होगा उनोंने कहा कि वो इस जगे को जलाकर राक कर देंगे मैंने उनसे मिन्ट देगे और कहा कि हमें चौड़ दो उन्होंने कहा कि पदले में मैं उन्हें क्या थे सकता हूँ मैंने उनकी मदद करने की बात कही समझने की कोशिश करो टीयो मैंने ये सब तुमारे लिए किया है वो यहां कब आ रहे हैं? चल्द बहुत चल्द इस बार आप उन्हें हत्यार नहीं देंगे अगर मैंने उन्हें हत्यार नहीं दिये तो वो इस जगा को तबाह कर देंगे आपकी बनाई चीजें लोगों को खत्म करने के कामें आ रही है मुझे शर्म आ रही है आप पर मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए तुम यहां से चले जाओ फॉरार हम नहीं जाएंगे तो फिर छुप जाओ चल्दी तुम जानते हो मुझे इंतजार करना अच्छा नहीं लगता कहां है हत्यार मेरे पास वक्त कम है को बात है तुम्हें कोई परेशानी है क्या आवी सरवाहिए किसी को हठ्यार नहीं मिलेंगे अव्धार तुम यहां पर एंग तुम भीच में बता आओ अगर मुझे हत्यार नहीं मिले तो आगनी देश के सिपाही इस जगा को जला कर राक कर देंगे यहां से चले जाओ आज के बाद किसी को कुछ नहीं मिलेगा चीक है तुपेर इस जगा की तबाही का इल्जाम तुम्हारे सर पर होगा यह बुरा है बहुत बुरा अग अभम क्या करेंगे हम आखिर उनका मुकाबला कैसे करें बताओ मैं बताता हूं कैसे मेरे पास कुछ यह उनके पास नहीं हवा की ताकत हम आसमान को खाबू में कर सकते हैं देश के लोग ऐसा कभी नहीं कर पाएंगे हम उन्हें हरा देंगे मैं मदद करना चाहता हूं ज़रूर हमें जरूरत है आखिरकार युद का गुबारा काम करने लगा है यह सब सोका कामाल है बहुत ही हुशयार लणका है यह शुक्रिया हुशयार तो आप है शुक्रिया पु कैसे बनाय रखा जाए हम इतने होशयार कहां इसका जवाब है यह धक्कन अगर हम गर्म हवा को काबू कर पाएंगे तो गुबारे को भी यह तो काफी होशयारी वाली बात हुई सुनो हमारे पास चार तरह के बम हैं धुए वाले आग वाले गंदगी वाले और बदबू व वाले हैं क्याम तयार है हाँ पर सौका यूद का गुबारा लेकर कहां गया उसके बिना ही काम चलाना होगा सौरन उन पर हमला करो हमने उने भगा दिया हमें और कुपारे चाहिए हुआ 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 है झालम मैं खारे पर रचू़ में जना होगा है हुआ हुआ है झालम में भ भाइप आपी नहाए कि अज़े पता है कैसे रोका जा सकता है तुमको याद है मेरे पिता संतुलन का प्रयोक कर रहे थे जिसमें पानी का इस्तमाल किया जाता है शायद उससे काम बन जाए पानी क्या तुम मुझे उसके करीब ले चलोगे क्यो नहीं ज़रूर हुआ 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 हाँ हुआ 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 हाँ बम खतम हो गये हैं उनको फ्रम हो गया है, उनको लगता है, हम उनके साथ ही है तो फिर उन्हें ये बम भी नहीं दिखेगा, थम से गिरेगा बम हम तो गई काम से, ये तो आखरी था कुछ मैसूस किया, तुम्हें बद्बू आई क्या सड़े हुए अंडे की बद्बू, वो देखो, गयास वहाँ से निकल रही है ये क्या कर रहे हो, ये हमारे लिए इटर का सोतर है हमारे पास बस यही एक चारा बचा है देखो, वो पीछा रहे है ये हमारे बचाओ, नहीं, सोकार रुको तयार हो जाओ अब मुझे लग रहा है कि तुम लोगों का यहां का रहने अच्छी बात थी ये बिल्कुल खोल वाले केकड़े जैसी बात है तुम लोग यहां पैदा नहीं हुए मगर तुमने इस खाली जगर को अपना घर बनाया और अब एक दूसरे की हिफाज़त कर रहे हो तुमने हमारी बहुत मदद की है शुक्रिया एंग तुमने हवा की ताकत के बारे में सही का था जब तक हमारे पास हवा है हम अपनी देश वालों को मज़ा चखाते रहेंगे ये हार आगे चलकर हमारे लिए बहुत बड़ी जीत बनने वाली है प्राभणाभ तुमने है झाल झाल पहले चारो राष्ट्र आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेव दे केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोग सकता था लेकिन जब दुन्या कुस्पी ज़र्व थी तभी वो पन हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार धू निकाला आइंग नामका एक एरवेंडर हाला कि उसकी वायू सिद्धिया अद्भूत थे फिर भी उसे जानना था कि उसके कितनी बड़ी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि आइंग दुनिया को बचा सकता है देखो मैं शिकायत नहीं कर रहा पर क्या आपा थोड़ा ऊपर नहीं उड़ सकता क्यों ना हमें काम करें तो मुड़ो और हम तुम्हारी पीट पर बैठकर उत्तरी दुरूफ तक चलते चलो मैं तयार हूँ साथियो मेरी पीट पर आजाओ मैं तुम्हें लेकर उड़ने वाला हूँ तेखो हम सभी बहुत थक गए हैं क्योंकि पिछले दो दिनों से हम यूँ ही उड़े जा रहे हैं और जरा सोचो तो यहां जल कभीले वाले दिखी नहीं रहे हैं यहां तो कुछ भी नहीं है वो रहे वोटर बेंडर्स हमने उने खोच लिया वो उत्तर की तरफ जा रहा है उत्तर ही जल कभीले की तरफ अवतार को वाटर बेंडिंग सीखनी है उसे एक गुरू की तलाश है तो फिर इंतजार किस बात का चलो उसे हम पकड़ ले धीरज रखो कैप्टेन ली वो कोई भूमी देश का गाउं नहीं की गए और कबजा कर लिया वो महान योधाओं का जल कभीला है यही वज़े है कि वो सैंक्रू सालू से परफीले टुन्डरा इलाके में रहते चली आ रही है वो जगे अपने आप में किले जैसी है हमें बहुत बड़ी सेना लेकर जाना होगा वो रहा उत्तरी जल कभीला आखिर हम पहुँची गए विश्वास नहीं होता यहां कितने सारे वोटर बेंडल्स हैं यहां हमें अपना गुरू मिले जाना चाहिए कितनी खूबसूरत जगा है ना बहुत सर्दी गर में पज़डबर साथ सर्दी गर में पज़डबर साथ चारो मौसम है प्यार के चार मौसम है प्यार के आज की रात हम दक्षणी जल कबीले से आये हुए अपने भाई बेहन का दिल से स्वागत करेंगे ये लोग अपने साथ एक बहुती खास महमान को लेकर आए हैं जिनके बारे में हमें लग रहा था कि वो हमारी दुनिया में अब कभी नहीं आएंगे ये है अवतार और आज मेरी जान से प्यारी बेटी की सोलुई साल गिराबी है राजकुमारी यूए अब शादी की काबिल हो गई है शुक्रिया पता जी मैं प्रार्तना करती हूँ कि मुश्किल के इस समय में समुद्र देपता और चंद्र देव हमारी रक्षा करेंगे अब मास्टर बाकु और उनके शिशे अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे कैसी हो मैं हूँ सौका दक्षिन जलकवीले से तुमसे मिलके अच्छा लगा तो आप एक राजकुमारी है न पता है अपने कवीले में मैं भी एक राजकुमार साही हूँ कहां के राजकुमार अपने कवीले का तुम बकपास बंद करोगी में राजकुमारी से बाते कर रहा हूँ माफी जाती हूं, राजगुमार सौका. तो मैं आपके शहर में कुछ दिन रहूँगा, तो क्यों न हम कभी बाहर घूमने जाएं? बाहर घूमने जाएं? बहुत अच्छे. मास्टर बाकू, ये है आपका नया शिष्य, अवतार. देखो, भले ही तुम कोई अवतार हो, मगर ये मत समझना कि तुमको मुझसे कोई छूट मिलेगी. हम दोनों आपसे सीखने के लिए बेकरार हैं, पर दो-तीन दिन आराम करना चाहते हैं. अगर तुमको आराम करना है, तो किसी द्वीप पर चले जाओ, तुम यहां क्यों आए हो? अगर सीखना है, तो कल सूरज उखने के पहले मेरे पास आ जाना. शुबरात्री. तुम्हारे कर्मचारियों को ले जा रहा हूँ. क्या कहा? उत्तरी धुव के एक अवियान के लिए मुझे उनकी जरूरत है. चाचा, क्या ये सच है? हाँ, ये ही सच है. ये सब को ले जा रहे हैं. रसो ये को भी. अफसोस है कि तुम मुझे आउतार को पकड़ते हुए नहीं देख पाओगे. और मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे रास्ते में भी आओ. रहा! नहीं! अरे वा, तुम तो चौड़ी तलवार चलाना भी सीख गए हो. सीखा नहीं हूँ. ये तो बस सजावट के लिए हैं. तुमने किसी नीले प्रेद के बारे में सुना है, जन्रल आयरो? वो अफ़ाए हैं. मुझे नहीं लगता वो सच है. इन्होंने ठीक कहा. वो एक अपराधी है. अगनी देश का अपराधी. मगर मुझे उम्मीद है कि हम एक दिन उसे सजाज जरूर देंगे. जन्रल आयरो, अगर तुमने इसका अइरादा बदल दिया हो, तो मैं राजी हो. मेरी सेना में आजाओ. सारी जिन्दगी इसी पल का इंतजार था. आज मैं एक असली वाटर बेंडर से कला बाजिया सीख पाऊंगी. हम आ गए, मास्टर पाकू. चलो, आजाओ. काफी देर से मैं बस तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था. यह है मेरी दोस्त कटारा. मैंने कहा था न, हम दोनों सीखना चाहते. मुझे लगता है कि हमारे बीच कोई गलत कैमी हुई है. तुमने मुझे ये नहीं बताया कि एक लड़की तुम्हारी दोस्त है. हमारे कबीले में लड़कियों को वाटर बेंडिंग नहीं सिखाई जाती. क्या मतलब कि आप मुझे नहीं सिखाएंगे? मैं सारी दुनिया का चक्कल लगाकर आपसे सीखने आई हूँ और आप मुझे नहीं सिखाएंगे? नहीं सिखाऊंगा. मगर आपकी कबीले में तो कुछ महिलाएं वाटर बेंडिंग करती हैं. यहां की महिलाएं यगोडा से वाटर बेंडिंग के जरीए इलाज करना सीखती हैं. मुझे उम्मीद है कि वो भी तुमको अपनी शिश्यों में शामिल कर लेगी, हाला कि तुम बत्तमीज हो. मैं लड़ाई सीखने आई हूँ, इलाज नहीं. हाँ, मैं सब जानता हूँ, मगर हमारे कबीले के कुछ नियम, कुछ परंपराएं हैं. यह बहुत नाइंसाफी है. हाँ, यह गलत है. अगर आप कटारा को नहीं सिखाएंगे तो… तो क्या? तो मैं भी आपसे नहीं सीखूंगा. तो ठीक है, तुम लोग खुद ही सीख लो, उम्मीद है तुम काम्याब हो पाओगे. रुको, एंग का ये मतलब नहीं था. एंग, तुम ऐसा मेरे लिए मत करो, तुम्हें इनसे वाटर बेंडिंग सीखना ही होगा. वो कितना ही अक्रू क्यू ना हो. तो चलो, शुरू करते हैं, शिक्षा. राजकुमारी, अच्छा लगा आपको देखकर. कल रात के जशन में बहुत अच्छा लगा. आपके पिताजी को जशन में मज़े लेना आता है. शुक्रिया, जानकर अच्छा लगा. आपके जाने के बाद उत्ताम मज़ा नहीं आया. मैं पूछना चारा था क्या हम साथ घुमने जा सकते हैं? तुम्हारा मतलब कहीं मिले, घुमे फिरे? हाँ, हम कहीं घुमने बाहर जा सकते हैं. कुछ देर के लिए ही साही. हाँ, हाँ, क्यों नहीं, आज रात उस पुल पर मिलना. छीक है, मैं इंतिजार करूँ ना. माफ करना. नहीं, नहीं, मज़ा आ गया. रात को मिलेंगे. कमाल की योजना है. लगता है तुम इस तरह के अभियानों में बहुत माहिर हो. कितना ख़ड़ा सोना है. तुम हम से क्या करवाना चाहते हो? सोना है, तुमारी राजकुमार जूकों से कोई दुश्मनी है. सुनिए, क्या आप ही अगोडा है? क्या तुम यहाँ इलाज करना सीखने आई हो? ऐसा ही समझो. सुआगत है, सुआगत है. तुम पानी को गुमा तो रहे हो, मगर तुमको खीचने या धकेलने का एसास नहीं हो रहा है. मैं कोशिश तो कर रहा हूँ. लगता है तुमारे लिए कुछ ज़्यादा इकटे नहीं कलाबाजी. कोई आसान कलाबाजी सीखो. सिखाने के लिए शुक्रिया. किस से हो रही है तुमारी शादी? ये तो सगाई का नेकलेस है ना? कब हो रही है तुमारी शादी? अभी तो मैं शादी करने के लिए तैयारी नहीं हूँ. ये मेरी दादी ने मेरी मा को दिया था, और मेरी मा ने ये नेकलेस मुझे दे दिया ये तो काफी जाना पैचाना लगता है मैं इसे पहले क्यों नहीं पैचान पाई तुम तो बिलकुल काना जैसी लगती हो क्या आपको मेरी दादी का नाम कैसे पता जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तो काना मेरी सहेली थी वो यही पर उत्री जल कबीले में पैदा हुई उन्होंने कभी बताया नहीं तुम्हारी दादी की शादी एक युवा वाटर बेंडर से तैह हो गई थी उसने उनके लिए ये नेकलेस बनवाया था अगर दादी की सगाई हो गई थी तो वो यहां से गई क्यों पाता नहीं ये आज तक एक रहसे ही है वो मुझसे अलविदा कहे बिना ही चली गई जाओ काम्याब रहना सभी की तरफ से मैंने तुमको अच्छे सफर की शुपकामनाय दी है उन धोखे बाजू की तरफ से हाँ आज की राट टहलने में मसा आएगा तुम भी क्यों नहीं चलते मेरे साथ आओ मन बहल जाएगा चाहो तो अपने अंधेरे कमरे में बैठे रहो तुम्हारी मर्जी तुम्हें जो अच्छा लगे वो करो सुनो बंजरा संभाल के लगाना चाचा चाचा आप लौटा है तुम्हें आप नहाचा ह। जूको जूको कैसी है राजकुमारी ये आपके लिए है मैंने अपने हातों से बनाया है ये तो भालू है नहीं वैसे ये एक मचली है जरा इस तरफ से देखो अच्छा माफ करना मुझसे गलती हो गई तुम्हें यहां नहीं बुलाना चाहिए था कैसे चल रहा है तुम्हारा अभ्यास तुम्हें क्या हुआ अरे वही राजकुमारी मुझे समझ में नियाता पहले तुम्हें पुल्पे बुलवाया और फिर मुझे जाने को कह दिया तुम्हारा अभ्यास कैसे चल रहा है कटारा लड़की है इसलिए उन्होंने इससे सिखाने से मना किया तो एंग तुम उसे क्यों नहीं सिखाते यह तुम्हेंने सोचा ही नहीं जो तुम दिन में मास्टर पाकु से सीख कर आते हो वो मुझे रात में सिखा देना इस तरह त मुझे भी वाटो बेंडिंग सीखने को मिलेगा सब लोग खुश रहेंगे लेकिन मैं खुश नहीं हूँ तुम तो कभी भी खुश नहीं रहते चलो आइंग मास्टर पाकु ने कहा था यह कलाबाजी तेहरने और ढूबने के बारे में है मैं सीख गई तुमने तो कमाल कर दिया यह मैंने नहीं किया मैं कटारा को कलाबाजीया जिखा रहा था तुमने मेरा, मेरी शिक्षा का, मेरी संस्कृती का अपमान किया है मुझे माप कर दिजाए आज के बाद मैं तुमको कभी भी वाटर बेंडिंग नहीं सिखाऊंगा क्या तुम चाहती हो कि मैं मास्टर पाकु पर दबाव डालूं कि वो फिर से एंग को अपने शिश्य बना ले जी हाँ, बस इतना ही मुझे लगता है कि अगर तुम अपनी जिश्य छोड़कर उनसे माफी मांग लो तो शायद वो अपना फैसला बदल सकते है ठीक है चलो माफी मांगो जिद्धी लड़की नहीं, मैं तुम्हारी जैसे अप्रू बुड़े से कभी माफी नहीं मांगू की कटारा अगर हिम्मत है तो बाहर आकर मेरा मुकाबला करो इसका ये मतलब नहीं था नहीं, इसका ये ही मतलब था राजकुमार जुको के बारे में सुनकर बहुत दुख हुआ बहुत बुरा हुआ जिसने भी ये काम किया है उसे अगनी समराट कभी माफ नहीं करेंगे कुछ मालूम है ये किसकी साज़श है हाँ समुद्री लुटे रूगी थोड़े दिनों पहले हमारी उनसे चड़प हो चुकी है उन्होंने बतला लिया है तो मेरी पेशकश के बारे में सोचा या नहीं सोचा मैं तैयार हूँ तुम्हारे साथ अफसर का काम करना मेरी खुशकिस्मती होगी अगनी देश जिन्दाबाद जिन्दाबाद कटारा पागल हो गई हो क्या तुम उनको हरा नहीं पाओगी मुझे पता है इसकी परवा नहीं मेरे लिए इतना सब मत करो मुझे कोई और मास्टर मिल जाएगा मैं ये तुम्हारे लिए नहीं कर रहे हूँ किसी को तो इस आदमी का गुरू तोड़ना ही है आखिरकार तुम आ ही गए ना मेरा मुकाबला करो जाओ औरतों के बीच जाकर पानी से इलाज करना सीको वही तुम्हारे लिए ठीक रहेगा अच्छा तो तुम बिना लड़े नहीं मानोगी संभालो अपने आपको गबराओ नहीं मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाओगा तुम मुझे नहीं गिरा सकते शाबज गजारा का अच्छा अच्छा आउट का अच्छा अच्छाव पर्रक्राइब तुम मुझे सिखाने के लिए तयान नहीं, नहीं लो ये लडाई तो खत्म हो गई, वापस आओ, ये लडाई खत्म हो गई अरे ये तो मेरा नेकलेस है, नहीं ये नेकलेस मेरा है, वापस करो मुझे, मैंने इसे साट साल पहले बनाया था, अपनी होने वाली पत्नी काना के लिए, क्या मेरी दादी की शादी आप से होने वाली थी, हमारी योजना बहुत अच्छी तरह चल रही है, जाओ को अंदाजा तक नहीं है मगर आप ये सब क्यों कर रहे हैं, अगर ये नहीं करता, तो क्या तुमको जहास पर मरने के लिए अकेला छोड़ देता, आपका शुक्रिया चाजा, कोई आ रहा है, जब तक हम उत्तरी दुरू तक नहीं पहुँच जाते, तुम इसी तरह अच्छे पे रहो, अवतार तु उसे प्यार करता था, मकर वो आप से कभी भी प्यार नहीं करती थी, ये शादी उनके घरवालों ने तै की थी, मेरी दादी नहीं चाहती थी, कि आपकी बेकार परंपराय उनकी जिन्दगी को तबाह करें, इसलिए वो चली गई, उन्होंने बड़ी हिम्मत का काम किया था, उसके पास जाओ, तुम मुझसे क्या चाहते हो, कुछ नहीं, मैं बस ये कहने आया हूँ, कि आप बहुत खूबसुरत हैं, और मैंने कभी सोचा भी नहीं था, कि आप जैसा कोई मुझे पसंद करेगा, समझने की कोशिश करो, नहीं, नहीं, देखे एक बात, मैं आपको कुछ कहने की जरुवरत नहीं, मैं बस आपको देख देखे ही तसली लूँगा, देखे अब मैं बहुत ही अजीब हालत में हूँ, खुश हूँ पर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ, मगर हम एक साथ जिंदगी नहीं जी सकते, अच्छा है, शाबाश, सीखते रहो, मेरी उमर तक तो सीखी जाओगे, आओ कटारा, अब क्या करने आई हो यहाँ, मुझे देर से आना बरदाश्ट नहीं, सूरज निकल चुका है, तुम्हें यह देखते अच्छा लगा, हाँ, मुझे भी बहुत अच्छा लगा, मेरा जंगी बेडा तैयार है, चलो हम चलें उत्तरी जल कभीले की तरह, लगाedd कि तरह, आई हो झाल, यह देखते की मुझे वीले के तरह, तक भी जल कोexist यह मैं weld कोश्ट पर जल चका है, शर्ड़ क चल लूम अगनी बायो बहुत साल पहले चारो राष्ट्र आपस में शान्ती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युच छेव दे केवल अफ़तार चारो तत्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जबरब थी तभी वो पुम हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढू निकाला अग नामका एक एरबेंडर हाला कि उसकी वायू सिधिया अध़ो थी फिर भी उसे जाना था कि उसके कितनी बड़ी जिम्मदारी है पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है हुआ हुआ है शाबाज शेंगौक अच्छी कोशिश की बगर मैं तुम से ये कहना चाहता हूं कि आखिर कब सीख पाओगे बच्चे क्या कोई और है जो कटारा का मुकाबला करना चाहता है कटारा जिस रफतार से तुम सीख रही हो उस रफतार से पहले कभी कोई शेश नहीं सीखा सच मुझ तुम ने साबित कर दिया कि अपनी मेहनत जुनून और अभ्यास से इनसान कुछ भी कर सकता है सिर्फ प्रतीबा का होना काफी नहीं है चलो आएंग जी मास्ट पाकू आओ कटारा के साथ मिलकर तुम भी कुछ सीख लो आज कल तुम सिर्फ जानवरों के साथ खेलते रहते हो लगता है तुम वाटर बेंडिंग में पहले ही माहर हो चुक्यों माहर तो नहीं हुआ उपर थोड़ा बहुत सीख लिया है तो दक्षन कभीली में इस तरह के महल नहीं है मजाग कर रही हो मैं भी इसी तरह बर्फ में पला बढ़ा हूँ हमारी संस्कृती इतनी निराली नहीं है सौका ये गलत है हम सिर्फ टैली तो रहे हैं मेरी सगाई हो चुकी है मुझे हर वाग लगता है कि ये गलत है मैं सब समझ गया चलो मेरे दोस्त आपा से मिलते हैं किससे आपा और मेरी दोस्ती बहुत पुरानी है क्या कर रहे हो जाने तो मुझे लगता है बहुत दिनों से तुमने आपा को प्यार नहीं किया था तो ये उड़ता कैसे है? कसके पकड़ी हुई हो? ये ये कितना मज़े दाख है वाँ, तुम क्या रोज इसी तरह उड़ते हो सौका? हाँ, ज्यादा तर हम उड़ते ही रहते हैं क्या आस्मान पर इसी तरह ठंड रहती है? जब किसी के साथ हो तो नहीं कितना खुबसूरत नजारा है हाँ हाँ, हाँ, यहां कितना मजा आ रहा है है ना आखर ये क्या है? ये क्या हो रहा है? गए काम से मैं समझ गया क्या हुआ? ये नजारा मैंने पहले भी देखा है जब हमारे गांपर हमला हुआ था ये देखो बर्फ में बारूद मिला हुआ है मगर क्यों? अगनी देश के लोगों ने हमला किया है वो उत्तरी धुरूव के करीब आचुके हैं और इतना अंदाजातों में लगा ही सकता हूँ कि उनकी सेना बहुत बड़ी है ये खटना इतिहास की किताबों में लिखी जाएगी जनरल आयरो सरा सोचो आज से सदियों बाद लोग याद करेंगे कि अड्मिरल साओ नामक एक महान सेना पती इने चल कबीले पर हमला करके उसे तबाह कर दिया था आप खुशकिसमत है कि इसके गवा है हर काम सोच समझ कर करना जाओ इतिहास कई बार बहुत कड़वे सबक में सिखाता है आप अनुभव की बात करते हैं मगर मुझे पूरा यकीन है जस तरह आप बासिंग से में नाकाम हुए थे उस तरह मैं नाकाम नहीं होने वाला हूँ मुझे उमीद है कि ऐसा ही होगा सैनिकों से कह दीजिए कि पहले हमले के लिए तयार रहे अम उत्तरी दुरू पहुँचने वाले हैं तुमने कोई योजना बनाई हाँ मस बनाई ही लिए चाचा क्या हुआ अब हमें जाना होगा नहीं सौका रुको इसके बाद मैं तुमसे कभी नहीं मिल पाऊंगी कभी नहीं क्या लेकिन हम तो सिर्फ दोस्त हैं काश मैं बस दोस्ती रह पाती मगर मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ तुम्हारे पास आकर मन कमजोर होने लगता है मेरी शादी किसी और से होने वाली है तुम उससे प्यार नहीं करती है ना तुम्हें तो वो लड़का पसंद भी नहीं है पर मुझे अपने परिवार से प्यार है पर तुम उनसे शादी नहीं कर रही हो समझने की कोशिश करो मैं अपने पिता और अपने कभीले के खिलाफ नहीं जा सकती अब हम कभी नहीं मिलेंगे अलविदा जिस दिन का हमें डर था आखरकार वो आ ही गया अपनी देश के लोग हम पर हमला करने वाले हैं आज बहुत अफसोस के साथ मैंने आप सब को एक साथ यहां जमा किया है मुझे पता है कि आप मेंसे कुछ लोग आइंदा हमसे कभी नहीं मिल सकेंगे शहीद हो जाएंगे मगर हम आपकी शहादत को हमेशा याद रखेंगे अब हमें अपने आपको बचाय रखने की जंग लड़नी है इसलिए मैं महान आत्माओं का आभवान कर रहा हूँ हे सबुत्र की आत्मा हे चंद्रवा की आत्मा हमारा साथ दो मुझे इस खतरनाक अभियान के लिए सिपाहियों की जरूरत है मैं उनसे लड़ूंगा सौका याद रहे हो सकता है कि आप मेंसे बहुत सारे लोग वापस ना आए इसलिए खत्रों से खेलने की हिम्मत है तभी सामने आना वर्ना नहीं जंग के पहले की खामोशी बहुत दिल दुखाती है यह मौट का सन्नाटा है जब अगनी देश ने हमारे गाउं पर हमला किया तो मैं नहीं था इस बार मैं मज़ा चखा के रहूंगा झाओ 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 य। और य। प्रिजब दिजन प्रोड़ कि प्रिजन रफ करु़ को पुर जो आए! एप एप कचारा अब मैं सिन नपट पाओ कर दो एप कर दो एप ुई ये अए़ एग आपकार दो भराव एट मैं का एपकार आपकार मैं सुक्रिया वो देखो इतनी बड़ी सेना साथियो तुम लोग अग्निदेश की नौ सेना की बीच जा कर रहोगी इसलिए तुम लोगों को इन पहुशाकों की जरूरत पड़ेगी क्यों हस रहे हो अग्निदेश के नौ सेनिक इस तरह की पोशाक नहीं पहनते वो ऐसे ही कपड़े पहनते हैं ये अग्निदेश के पकड़े गए नौ सेनिकों की असनी पोशाक है कब की? ये शायद सौ साल पहले की बात है 85 साल पहले की आजका लगनी देश के सिपाई इस तारा के पोशाक नहीं पेंदे उनकी नई पोशाक काफी अच्छी है तुम्हारी बात पर हम भरुसा कैसे करें तुम नए हो और इतनी बाते कर रहे हो सौका हमारे दक्षिनी कबिले से आया एक महमान है ये एक अच्छा सैनिक है और हमें इसकी बात पर गौर करना चाहिए और अब हमारे लिए उनके सेना पदी को पहचानना बहुत ही जरूरी हो गया है उसका नाम है जाओ बेकार आदमी है बड़े कल्ले और गुसे वाला सौका जो कुछ तुम्हें पता है सब हान को विस्तार से बता दो ये हमारे इस अभियान का मुख्या है हान सौका की बात ध्यान से सुनो तुम हमारे होने वाले दामात हो तुम्हारा जिन्दा रहना बहुत जरूरी है राजकुमारी तुमसे शादी करने वाली है हाँ, क्यों पोछ रहे हो कुछ नहीं, तुम्हें मुबारक हो उनाग के गोलों को रोको राद काफी बीच चुकी है जाओ मैं तुम्हारा सलाकार हूँ बात मान लो, हमला रोक दो क्योंकि वाटर बेंडर्स को चंद्रमा से ताकत मिलती है आज की राद पूरा चान निकला है कल सुबा तक इंतिसार कर लोगे तो ठीक रहेगा हाँ, मैं इसके बारे में जानता हूँ और मैं इसका तोड भी निकालने वाला हूँ तो चलिए हमला सुबह किया जाएगा उन्होंने हमला बंद कर दिया है मैं उन्हें नहीं रोक सका उनसे नहीं लड़ पाया क्या हुआ मैंने करीब 12 जहाजों को तबाह कर दिया मगर अगनीदेश की सेना इतनी बड़ी है के उनसे लड़ना बहुत मुश्किल है लेकिन तुम तो अवतार हो तुम सब कर सकते हो मैं तो बस एक बच्चा हूँ तुम एक खतरनाक खेल खेल रहे हो भतीजे बहुत समस्दारी से काम लेना होगा कोई भी खलती भारी पड़ सकती है चाचा इस वक्त मुझे सलाह मत दीजे मुझे माफ करना मैंने जब से अपना बेटक होया है मुझे तुमारी चिंता रहती है बातीजे चाचा मैं समझता हूँ आपकी बातों को तुम मुझे अपने बेटे लगते हो मैं जानता हूँ चाचा हम फिर मिलेंगे इस बार मैं आफतार को लेकर ही लोटूँगा याद रखना अपनी सांसों से आग छोड़ते रहना इसी से तुम्हारी जान बच पाएगी जी हाँ और हाँ अपने कानों में सर्दी नहीं खुशने देना ठीक है आप चिंता मत कीजिए देखो सौका मेरी कई लड़कियों से दोस्ती हुई है मगर यूई का कोई जवाब नहीं है फिर उसके साथ शादी के कितने सारे फाइदे है फाइदे? क्या मतलब है तुम्हारा? मेरा मतलब है यूई सुन्दर है, वो अमीर है फिर राजा के नमाद बनने का फाइदा तो मुझे हो गई न राजकुमारी ने तुम जैसे बेकार इंसान को चुनकर बहुत बड़ी गल्ती की है ओहो, क्या कहा तुमने अभी मजा चकाता हूँ तुम दक्षणी कभीले से आये गरीब से लड़के हो और वैसे भी तुमें क्या पता यहां की राजनिती के बारे में ना समझ लड़के तुम तो गंदी नाली के किडे जैसे हो अब तो तुम गए बस भावत गुआ चौका, तुम इस अभियान पर नहीं जाओगे हाँ, तो सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनो हम उस एड्मिरल चो को दो मिनिट में मज़ा चका देंगे उसका नाम है एड्मिरल जराओ ये कहां जा रहा है हम अमें इस सांस लेने के लिए कहीं से तो बाहर आएंगे कहते हैं कि चंद्रमा पहला वाटर बेंडर है हमारे पुर्खों ने देखा है कि किस तरह से वो समुद्र में जवार भाटा पैदा करता है इसलिए मुझे लगता है कि रात को मेरी वाटर बेंडिंग की ताकत बढ़ जाती है चंद्रमा की आत्मा हमारी ताकत को बढ़ाती है हमारी जिन्दगी समुद्र की आत्मा पर निर्भर है ये दोनों हमारी जिन्दगी का संतुलन बनाए रखते हैं आत्माए शायद वो मुझे मिल जाए और मेरी मदद करें ऐसा कैसे करोगे अफ्तार हमारी दुनिया और आध्यात्मिक दुनिया की बीच की कड़ी होता है एंग उनसे बाते कर सकता है हो सकता है कि तुम्हें उनसे जंग जीतने की तर्कीब पता चले हो सकता कोई ताकतवर आत क्या यह आत्माओं के दुनिया है नहीं तुम्हें वहाँ अपने आप जाना होगा यह पूरे उत्तरी दुरुप की सबसे आध्यात में चका है मुझे नहीं पता था घास पराकर इतना अच्छा लगेगा यहां कितनी गर्मी है ऐसा कैसे हो सकता है हमारी धर्ती की सारी आध्यात में कर्मी यही पराती है तुमने ठीक कहा मुझे कुछ मैसूस हो रहा है अजीब सी शान्ती का एसास क्या कुछ गर्बर हो गई सौका बिल्कुल नहीं हैन अपने गुपत अभ्यान पर गया है और मैं अपने बूमराइं की धार तेज कर रहा हूं सब ठीक है मेरी बात गौत से सुनो मैंने अपने स्वार्थ के लिए तुम्हें अभियान से बाहर किया है मैं चाहता हूं कि तुम मेरा एक खास काम करो क्या आप मुझसे बेकार की सफाई करवाएंगे मैं चाहता हूं कि तुम राजकुमारी यानि मेरी बेटी की हिफा अब जरूर यह तो बहुत आसान काम है यह इस तरह क्यों बैठा है कटारा यह ध्यान लगा रहा है आध्यात्मिक संसार में जाने का यही तरीका है यह बहुत ही मुश्किल काम है क्या हम उसकी मदद कर सकते हैं तुम दोनों शांत रहो ना मुझे तुम्हारी सारी बाते सुनाई दे रही है यह ठीक तो है ना वो आत्माओं के संसार में है उसकी शरीर को नहीं हिलाने तक सब ठीक है तब ही वो हमारी दुन्या में वापस आ सकता है हमें किसी की मदद लेनी चाहिए नहीं यह मेरा दोस्त है और मैं इसकी हिफाज़द अच्छी तरह कर सकती हूँ अब तो तुम बहुत बड़ी हो चुकी हो नहीं अफ्तार को मेरे हवाले कर दो और तुम्हे नुकसान नहीं पहुचेगा अच्छा तो तुमने नई कला बाजिया सिख ली है मगर मैं एक दूर तुमसे हारने नहीं आया हूँ अच्छा तो मैं अब समझा तो तुमको कोई गुरू मिल गया है कि अच्छा तो अच्छा आखरकार सूरजू रहा है चलो है दिहास बना डाले तो मैं चांद से ताकत मिलती है और मुझे ताकत मिलती है सूरज से चल कभीले के लोगों ने अपनी पूरी ताकत लगा दी मगर ये लोग अपने शहर को नहीं बचा पाएंगे क्या हुआ कहा है जुको वो चला गया वो एंग को मेरे सामने से लेकर चला गया वो लोग कहां गये क्या है जुको प्रवास दोप टाकत मिलती है एंगे एंगे प्रुब एंगा प्रवास को रादा एंगजार भास्वास झाल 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 बूम, अगनी, वायो बहुत साल पहले चारो राष्ट्र आपस में शांती से रहते थे फिर सब कुछ बदल गया जब अगनी देश ने युट छेड़ दी केवल अफ़तार चारो तद्वों का ग्याता ही उन्हें रोक सकता था लेकिन जब दुनिया को उसकी जरूरत थी तभी वो कुण हो गया सौ साल बाद मैंने और मेरे भाई ने एक नया अफ़तार ढून निकाला अग नामका एक एरबेंडर पर मुझे विश्वास है कि एंग दुनिया को बचा सकता है इससे पहले अफ़तार में आपने देखा उत्तरी जल कबीला आखरम बहुंची गए यही वज़े है कि वो सैक्णों सालों से परफीले इलागे में रहते आ रहे है हमें बहुत बड़ी सेना लेकर जाना होगा आत्माएं? शार्गो मुझे मिले और मेरी मदद करें? वाटर वेर्डर्स को चंद्रमा से दागत पिलती है मुझे इसके बारे में पता है और मैं इसका तोड भी नकाल रहा हूँ जाओ को अंदाजा तक नहीं है जब तक हम उत्तरी ध्रू नहीं पहुंचाते तुम इसी तरह चिपे रहो अवतार तुभारा होगा वो आत्माओं के संसार में है उसके शरीर को नहीं हिलाने तक सब ठीक है यकी नहीं होता कि वो आइंग को लेकर चला गया तुमने पूरी कोशिश की कटा रहा और अब हमें पूरी ताकत लगा कर आइंग को वापस लाना होगा जू को दूर नहीं गया होगा चलो उसे ढूंडें आइंग को कुछ नहीं होगा ठीक है कोई बात नहीं तुम यहीं रुको मोमो शायद आइंग वापस आजाए येप येप सुनिए माफ किजी मैंने आपको तंग किया दरसर मुझे समद्र और चांग के आत्मा को खोजना है यहां से चले जाओ तुम अभी तक यही हो जी हां मैं यही हूँ शायद यह तुमारी मदद कर सके जाओ इसका पीचा करो पीचा छोड़ा पापस आप कैसे हुएंग रोकू महारुक ना होगा रोकू जल कबीले पर हम्रा हो गया है मुझे समुद्र और चंद्रमा के आत्मा से मिलना है समुद्र और चंद्रमा प्राचीन आत्मा हैं यह आत्माओं के संसार से निकलकर अमर संसार की शुरुआत में जाप कहुंची है अब सिर्फ एक पाचीन आत्मा है जिसे उसका अतापता याद होगा कौन उसका नाम है कोह मगर वो बहुत ही खतरनाक है लोग उससे चेहरा चुराने वाली आत्मा कहते हैं जब उससे बाते करो तो तुम जरा सावधान रहना जरा सावी पाओ चेहरे पर मत ताने देना एंग वरना वो तुम्हारा चेहरा चुरानेगी आखिरकार मैंने तुम्हें पकड़े लिया लेकिन बरफीली आंधी की वज़ा से मैं तुम्हें घर नी लेके जा सका कोई ना कोई रासा तो मैं ठोड़नी लूँगा तुम नहीं समझोगे तुम मेरी बेहन की तरह हो उसे सब कुछ आसानी से मिल जाता है वो फायर बेंडिंग में बहुत ही माहिर है उसे सब लोग प्यार करते है मेरे पिदा कहते हैं कि वो पैदाईशी किस्मत वाली है और मैं किस्मत से पैदा हुआ हूँ मुझे किस्मत की कोई जरूरत नहीं मुझे हर चीज़ के लिए जद्दों जहेद करनी पड़ी मगर मैंने उसे हासिल किया इसी से मैं मजबूत बना हूँ यही है मेरी बुनियाद तुम्हें याद दिलाने की जरूरत नहीं है हमारे पास वक्त कम है अगर चल कबीले को चांद निकलने से पहले तुमने नहीं हराया तो उनको हराना ना मुम्किन हो जाएगा मेरी बात मानिये मैंने इसका भी सारा इंतजाम कर लिया है मैं चांद को ही अपनी जगे से हटाने वाला हूँ चांद को हटाने वाले हो? मगर कैसे? आर्बिरल चो मैं तुम्हें नहीं चोड़ूँगा तुम्हें कह रहा था बहुत पहले मुझे एक महान रहस्से के बारे में अचानक पता चल गया था मैंने चांद की आत्मा के आधार के बारे में जान लिया था क्या? तब मैं भूमी देश के जनर्शू की सेना में एक युवा अफसर था वहां मुझे तहकाने में बना एक गुप्त पुस्तकाले दिखा मैंने वहां की सारी सामगरी को पढ़ डाला ऐसे ही एक चित्र में चांद और समुद्र शब्दों का पूरा ब्यावरा दिया गया था तब मुझे ये पता था कि इनकी आत्माओं को खोजा जा सकता है और मारा भी जा सकता है दरसली काम मेरे ही हाथों होने वाला था जाओ, ये आत्माएं इतनी आसानी से काबू में नहीं आती है हाँ हाँ, पता है आपको उनसे डर लगता है ये भी पता है मैंने आपके आत्माओं के संसार में जाने की अवाही सुनी है मगर समुद्रोड चंद्रमा ने अपनी अमर्ता को छोड़कर हमारी दुनिया में आने का रास्ता चुना है और अब इनको उसके नतीजे भी भुगत ने होगे तुम तो मुड़ी हुई पूछवाले बंदरो बिल्कुल डरो मत किसी तरह का भाव चहरे पर मत लाना सुनिये मुझे अब को नामक आत्मा की तलाश है सुनिये मेरे पुराने दोस्तोतार कितने दिनों बाद मिले हैं आप मुझे जानते हैं मैं तुम को कैसे भूल सकता हूँ पुराने किसी चन्द में तुमने मुझे मादने की कोशिश की थी ये करीबाद नो साल पहले की बात है मुझे तो ये बात याद नहीं है अच्छा तो उसने या मैंने ऐसा क्यों किया ओ दरसर मुझे अपने मन पसंद चेहरे चुरा लेने की आदत है चलो ये तो बस पुरानी बाते हैं उस बात को लेकर मैं कोई बदला नहीं निकाल सकता ठीक कह रहा हो ना अब तो तुम्हें एक अलग इंसान बन गए हो तुम्हारे पास अब दो एक निया जेहरा भी लगता है यहां कुछ ते रुखना पड़ेगा घबराओ माती प्रिंच जूको ऐसे मौसम में दूर तक नहीं गया होगा मैं इसलिए नहीं घबरा रही हूं कि वो तूफान में फस गए है मैं सोच रही हूं कि वो आखिर है कहां देखो बरफीली आंधी में उनकी मौत तो नहीं हुई होगी जूको आसानी से हार मानने वाला नहीं है वो जिंदा है और हम उन्हें ठूंड लेंगे बहुत दुन से मेरे पास किसी बच्चे का कोई चहरा नहीं आया है बता हो तुमारे लिए क्या कर सकता हूं मुझे समुद्र और चद्रमा के आत्माओं से मिलना है उनकी आत्माओं के नाम है वी और लाम यानि धक्कादो और खीचो और कुछ इसी तरह का रहा है उनका से मदद लेने आया हो पर हो सकता है यहां तुमको मदद करने पड़ जाए कोई उनकी हत्या करने वाला है यह आप क्या कह रहे हैं मैं उन्ने ढूलकर किसी तरह उने बचा सकता हूं तुम उनसे पहले ही मिल चुके हो दरसल ट्वी और लाहा यानि तुमारे चंद्रमा और सम अच्छी और बुरी उर्चा कोई फिश मुझे अब निकलना चाहिए हम फिर मिलेंगे वह आत्मय मुसीबत में है मुझे जल्दी अपनी दुनिया में लोटना है मेरा ये दोस्त तुमारी बदत करेगा ही बाई आपाług कलो करेगा है आपक रहाँ है इस नक्षे के सहारे कि हम एक खास जगे पर जाएंगे और जब हम वहां पहुंचेंगे तो हम शिकार करेंगे मैं यही से आया था पर अब मैं वापस कैसे जाओं पीछा छुटा मॉमो मॉमो यह क्या मेरा शरीर कहा है देखो लगता है वह आएंगी है यह प्याद्ट कैसा लग रहे तुम्हें वापसा कर अच्छा लगा बहुत भाग ले मुझसे पर अब नहीं अब तो फेर मुकाबला हो जाए यखीन करो जू को तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते एंग आसानी से चूट गए हमें ओएस तक जाना होगा आत्माई मुसीबत में है रुको हम इसे यहां नहीं छोड़ सकते क्यों नहीं छोड़ सकते छोड़ो और चलो नहीं अगर छोड़ दिया तो यहीं मर जाएगा मुझे तो कुछ समझ में यहां रहा है अब उस आद्मी को साथ ले जा रहे हैं जो हमारा दुश्मन है हुआ कि अ हुआ अ अब ठीक तो है ना सारी ताकत खत्म हो गई है मेरा भी यही हाल है चंद्रमा की आत्मा मुसीबत में है मैं तो आज चांद की वज़े से ही जिन्दा हूँ मैं कुछ समझा नहीं जब मैं पैदा हुई तो बहुत ही बीमार और कमजोर थी पैदा होते ही बच्चे रूते हैं पर मैं तो पैदा होते ही गहरी नीद में सो रही थी हमारे वैद दिन रात लगे रहे, उन्होंने मेरे प्रिताजी से कहा कि अब मैं नहीं बच्चूंगी, मेरे प्रिताजी ने आत्मा उसे प्रात्ना की कि मेरी जान बच्चा है, उस रात पूरे चांद के नीचे, वो मुझे वेसल में ले आए और उस हौज में रख दिया, मेरे काले बाल सफेध हो गए, मैं अपने आखें खोल कर रोने लगी, सब समझ गए कि मैं बच जाओंगी, इसलिए मेरा नाम रखा गया यूए, जिसका मतलब है चांद, आज मैं दिहास बे अमर हो जाओंगा, अगनी देश के लोग मेरी कहानिया सुनाया करेंगे, किस तरह हम हान जनल साओ ने चांद को छिपा दिया था, वो मुझे विजेता जाओ कहके पुकारेंगे जाओ जिसने चांद को भी हरा दिया था अगनी देश का सबसे वीर पुरुश हटो, हट जाओ जल्दी घबराओ मत जाओ, रुख जाओ बिलकिस्मत में चंद्रमा को तबाह करना लिखा है जिससे जल्कबीले का नामो निशान मिट जाए चंद्रमा को खत्म करने से सिर्फ जल्कबीला तबाह नहीं होगा इससे सब तबाह हो जाएंगे, तुम भी जंद्रमा के बिना दुन्या का संतुलन गरबर हो जाएगा तुम्हें अंदाजा नहीं है किस तरह की भगगर मठ जाएगा और क्या हाल हो जाएगा ये सही कह रहा है जाओ चन्रल आयरो, आज मुझे पता चला है कि आप भी धोके बास है मैं धोके बास नहीं हूँ, अपनी देश को भी चंद्रमा की जरूरत है हम सब उसी संतुलन के साहरे टिके हुए है अगर तुमने चंद्रमा की आत्मा को कुछ किया तो मैं उससे दस गुना हमला तुम पर करूँगा अब जो होगा देखा जाएगा अब कोई उमीद नहीं है, सब खत्म हो चुका है नहीं, अभिखद नहीं हो है कत्सक्रीश जाएद सब तुमने जहीं हो चुशै कर दो Turn प्रतारिय कि लेका वाणि का इन। लाट, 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 लड़ो उता। तुम जिन्दा हूँ तुमने मुझे मारना चाहा था ना हाँ मैंने चाहा था तुम ही नीले राक्षस हो अगनी देश के दुश्मन तुमने अवतार को छुड़वा दिया था और कोई रास्ता नहीं था तुमको अपनी हार माल लेनी चाहिए तुम तबाह हो चुके हो माल लेते तो जिन्दा बच जाते बहात तेर हो गई वो मर चुका है तुमको तो चंद्रमा की आत्मा ने चुआ था उसके जीवन का कुछ अंच तुम में भी है हाँ आपने सही कहा उन्होंने ही मेरी जिन्दे की बचाई थी अब उस हैसान को लोटाने का समय है नहीं आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है यह मेरा फर्स है जॉका मैं ऐसा नहीं करने दूँगा आपके पिताजी ने आपकी हिफाज़त की जिम्मेदारी मुझे दी है मुझे यह करना ही होगा नहीं वो चली गई वो चली गई जयुन की गई करना हो अश्छान की है झाल झाल तुटबाई सौका, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी यह नही होसकता मेरा हाथ पकड़ो मैंने दक्षणी धरूपर जाने का फैसला किया है कुछ अन्य योद्धा और बेंडर भी मेरे साथ जाना चाते है अब दक्षण के साथियों की मदद का वक्त आ गया है और एंक का क्या? वो अभी भी वाटर बेंडिंग सीखना चाता है अच्छा तब तो उसे चाहिए कि वो तुम्हें अपना गुरू बना ले जब ये पैदा हुई थी तो आत्मा उन्हें मुझे एक अंतर द्रिष्ट दी थी मुझे दिखाई दिया था के एक साहसी युवती चंद्रमा की आत्मा बन गई है जानता था ये दिन आएगा आपको गर्व होना चाहिए बहुत गर्व है मुझे पर अफसोस भी मुझे हैरानी हो रही है राजकुमार जुको हैरानी इस बात की कि तुम अवतार को पकड़ने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हो मैं ठक चुका हूँ तब तो तुम्हें आराम करना चाहिए इनसान को आराम करना पड़ता है तुम भी अच्छे हो मोमो आओ मेरे पास आयरो विश्वास खाती है और तुम्हारा भाईजू को आर चुका है अब तुमको मेरा एक काम करना पड़ेगा तुम तो को बाईज तुमकान अब तुमकान रहे हो आराम को आराम करना आराम करनाओ मैं भी तुमक्न करनाñ तुमकव अड़ू रहे हो चिया हो टुमकान भी दुमकान एक कर घ कर दो यह दोग